Good morning everyone. I think हम सभी लाइव है अभी, और मुझे फटाफट से एक बार बता दीजिए कि आपका ऑडियो भी परफेक्ट है एंड वीडियो भी परफेक्ट अगर हो तो मुझे फटाफट से बता दीजिए। एंड फिर हाँ जी, दीपशिखा जी क्लास स्टार्ट हो गई है अभी एंड अभी हम बस फोड़ेंगे। FR का जो आपका डर है ना वो निकालना होगा एंड हम अच्छे नंबर लेके आएंगे यहाँ पर। तो क्या हम स्टार्ट कर सकते हैं अभी हम? एंड स्टार्ट करने से पहले कुछ कुछ बात मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे FinancialReporting अच्छी तरीके से। Good morning everyone, good morning everyone. चलो तो हम स्टार्ट कर सकते हैं आई थिंक। बोलिए, परफेक्ट है? परफेक्ट एकदम अच्छे से बता दो। वीडियो भी परफेक्ट है, ऑडियो भी परफेक्ट है, हम एकदम अच्छे से भी स्टार्ट कर सकते हैं। चलो जी, तो एकदम अच्छे से भी हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं FinancialReporting का आपका एक डर है वो निकालना चाहता हूँ। मेरी बात सुनो आप, अगर कोई भी बच्चा ये सोचता है ना कि FinancialReporting टफ है तो वो गलत फहमी का शिकार है। FinancialReporting बिल्कुल भी टफ नहीं है और हम जिस तरीके से हम करेंगे आप डेफिनेटली आप स्कोर भी अच्छा करोगे और आपका माइंडसेट भी अभी ऐसा ही रहना चाहिए कि हाँ मुझे अच्छा स्कोर करना। अच्छा स्कोर का मतलब क्या है? पासिंग मार्क्स नहीं, 50 नहीं, 60 नहीं, हमें 70 प्लस टारगेट करना है। हम पढ़ाई भी उसी तरीके से करेंगे, हमें 70 प्लस टारगेट करना है कम से कम, उसी तरीके से हमारी पढ़ाई होगी। तो पढ़ाई हम किस अंदाज में करेंगे, जबकि ये फास्टर बैच है। तो मैं आपको सबसे पहले ये क्लियर कर देना चाहता हूँ, कोई भी बच्चा अगर एकदम टोटली न्यू आके बैठा है यहाँ पर तो भाई आप चले जाओ यहाँ से। टोटली न्यू जो फर्स्ट टाइम अगर रीडिंग करने वाला है तो उसके लिए बैच बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये फास्टर बैच है, नाम ही ये फास्टर बैच। और यहाँ पर मैंने स्पेशली ये बैच उनके लिए बनाया है जिनका क्लियर नहीं हुआ या फिर जिनका एक बार पढ़ा हुआ है, है ना, तो उनके लिए बैच बना है। ऐसा नहीं कि मैं कुछ पढ़ाऊंगा नहीं, पर सब कुछ पढ़ाऊंगा, बस थोड़ा फास्ट में पढ़ाऊंगा। तो अगर आप फर्स्ट टाइम रीडिंग करो तो बहुत सारी चीज़ों में आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो उसके लिए हमारे अलग बैच है, FR FASTRACK 230 hours वाला बैच है, उसमें आपको सब कुछ समझ में आएगा अगर आप नवंबर 23 में अपेयर करने वाले हो। और बाद में अगर अपेयर करने वाले हो तो रेगुलर बैच आप ले सकते हो यहाँ पर। तो ये फास्टर बैच स्पेशली किसके लिए होगा? रिपीटर्स वालों के लिए, और उनको ध्यान में रखते हुए हम शॉर्ट विद इन 130 आवर्स पूरा अच्छे से FR को कंप्लीट कर लेंगे। अब इसके लिए मैं चाहता क्यों, मैं ये चाहता हूँ कि एक छोटी सी डायरी, ये एक छोटा सा नोटबुक जो कि आपका मेन मटेरियल का पार्ट ना हो, वो एक छोटी सी डायरी आप लेके साथ बैठिएगा, क्योंकि बहुत सारी चीजें मैं आपको बता दूंगा कि ये की पॉइंट है, ये आप मार्क करके लिख लो, ये लिख लो आप यहाँ पर साइड में। कुछ कुछ चीजें ऐसी होती है जो हम भूल जाते हैं बार बार, कुछ कुछ चीजें ऐसी होती है जो कंसेप्ट हमें दिमाग में क्लिक नहीं करता, तो कुछ कुछ बातें रहेगी वो मैं आपको बता दूंगा, मैं उसमें ज़्यादा समय नहीं दूंगा अभी, इसलिए क्लियर कर देता हूँ। मैं बता दूंगा, ये लिख लीजिए, नोट डाउन कर लो, इसको आप साइड में कहीं पर नोट डाउन कर लोगे तो वो सारा जो भी हमने नोट डाउन किया वो छोटी सी डायरी एग्जाम से पहले आपको एक बार रिकॉल कर लोगे तो आपका काम बन जाए।
एंड दूसरी चीज, यहाँ पर क्या सारे क्वेश्चंस कवर होंगे? जी नहीं, सारे क्वेश्चंस कवर नहीं होंगे। जैसे मैंने पहले ही बताया था, हम 80% क्वेश्चंस के आसपास हम कवर करेंगे, है ना, अराउंड 80% क्वेश्चंस हम कवर करेंगे, जहां पर हाँ सारे जो प्रैक्टिकल टफ क्वेश्चन है, सारे प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, वो सारे हम कवर करने की पूरी अच्छे से कोशिश करेंगे यहाँ पर। इसके अलावा आपको मेरे साथ पार्टिसिपेट करना होगा। मैं आपको रेगुलरली, है ना, होमवर्क दूंगा डेली बेसिस में, और मैं कहूंगा कि ये ये क्वेश्चन आपको करके आना है, और साथ के साथ मैं आपको मार्क भी करवा दूंगा क्लास के दौरान ही कि ये ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट मतलब क्या, इंपॉर्टेंट तो वैसे सभी होता है, इंपॉर्टेंट का मतलब ये थोड़ा सा टफ हो सकता है, इसको आपको सेल्फ प्रैक्टिस करनी चाहिए, फिर वापस से ओवरव्यू करना होगा। ऐसे तो हमारे क्वेश्चन बैंक के अंदर ऑलरेडी सब कुछ मार्क्ड है। हमारे क्वेश्चन बैंक में अगर आप देखोगे तो वहां पर हमने दो बुलेट या वन बुलेट दिया हुआ है जो सिग्निफाई करता है कि वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बट उसके बावजूद भी मैं आपको ये कहूंगा कि अगर मैं कोई क्वेश्चन आपको क्लास में बता रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट है, तो उसको साथ साथ मार्क करना, यानी लास्ट डे रिवीजन के लिए भी जो क्वेश्चंस रहेंगे वो भी हम साथ के साथ मार्क करते हुए चलेंगे और अभी से उसको रिवाइज करते हुए चलेंगे। और दूसरी चीज, टेस्ट सीरीज जो है, हम क्या करेंगे चैप्टर्स के एंड में, जब भी चैप्टर एंड होगा उसके नेक्स्ट डे हम उस चैप्टर का हम टेस्ट सीरीज, टेस्ट सीरीज दे देंगे, आपको एक पेपर दे देंगे सॉल्व करने के लिए, पीडीएफ दे देंगे, वो आप सॉल्व करोगे खुद से, चेकिंग भी आप खुद से करोगे, क्योंकि मेरे बस की बात नहीं होगी इतने सारे पेपर चेक करने के लिए। हम बाद में क्या करेंगे, एक पेड टेस्ट सीरीज जरूर लाएंगे ताकि जो जेन्युइन बच्चे हैं, जो रियल में टेस्ट देना चाहते हैं पूरे सिलेबस का, वो पेड टेस्ट सीरीज लेके आएंगे, उसको मैं चेक भी करूंगा खुद से, तो वो हम लेके आएंगे। लेकिन क्लास के साथ साथ भी हम क्या करेंगे, टेस्ट सीरीज रखेंगे, जहां पर आपको टेस्ट रेगुलरली देने से आपका ही फायदा है, आपका उस चैप्टर में कमांड अच्छा आ जाएगा, अच्छा कमांड आ जाएगा आपका। तो आई थिंक आपको एकदम अच्छी तरीके से समझ में आ गया मैं क्या कहना चाहता हूं। अब मैं आपको समझाना चाहता हूं कि FinancialReporting के पॉइंट में आते हैं, मुद्दे में आते हैं। किसी को कोई अभी भी कीज वगैरह की प्रॉब्लम है, आज तो यूट्यूब में देख लीजिए, कल से सॉफ्टवेयर में चलेगी क्लासेस, तो उसके लिए नंबर है seven double zero two six three zero double one zero या nine eight six four zero four seven zero nine five पे कॉल कर लीजिएगा। चलो जी, आई थिंक क्लियर हो चुका है। अब हम बात करते हैं FinancialReporting की। तो FinancialReporting में हम क्या पढ़ने वाले हैं, मैं आपको थोड़ा सा ओवरव्यू देना चाहता हूँ, थोड़ा सा ओवरव्यू दूंगा मैं आपको, ज्यादा नहीं, 15-20 मिनट का, उसके बाद हम मुद्दे में आ जाएंगे, क्योंकि ये ओवरव्यू देना भी बहुत जरूरी है ताकि आपको लगे कि fr टफ नहीं, fr बहुत ईजी है। और कितने सारे बच्चों के मन में ये आ रखा है ना कि fr बहुत प्रॉब्लमेटिक है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं, मजेदार है fr। तो FinancialReporting में हम बेसिकली करते क्या, हम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं किसको, यूजर्स को। बहुत सारे यूजर्स होते हैं, क्रेडिटर्स होते हैं, शेयर होल्डर्स होते हैं, डिबेंचर होल्डर्स होते हैं, है ना, अलग-अलग बहुत सारे स्टेक होल्डर्स होते हैं। तो उन सभी के लिए जनरल पर्पस के लिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनते हैं। जैसे मैं भी जनरल पर्पस के लिए पढ़ाता हूं, मैं कोई स्पेसिफिक पर्पस के लिए नहीं पढ़ाता, किसी एक स्टूडेंट को नहीं पढ़ा रहा, किसी कम्युनिटी को नहीं पढ़ा रहा, जो सारे सीए कर रहे हैं उन सभी को पढ़ा रहा हूं मैं। तो जनरल पर्पस जैसे मैं पढ़ाता हूँ, ऐसे ही फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स भी जो हम बनाते हैं वो जनरल पर्पस के लिए बनाते हैं। अब क्यों बनाते हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट? तो जो अगर हमारा FinancialReporting होता ही नहीं तो फिर क्या होता? अब मान लीजिए रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड अपने कानून लगा के अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करती, इधर टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज अपने कानून लगा के अपना फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करती अपने हिसाब से।
अब आप बेचारे बच्चे हो, एक आपको मन किया कि इन्वेस्टमेंट करो, अब आप रिलायंस में भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो या फिर टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, आप कंफ्यूज हो कि आप किसमें इन्वेस्टमेंट करो। तो उसके लिए आप क्या करोगे, दोनों का रिपोर्ट देखोगे। तो दोनों का रिपोर्ट देख के कंपेयर करोगे ना कि किसके बेटर रिजल्ट्स है, किसने अच्छा परफॉर्म किया है, उस हिसाब से तो दोनों में से किसी एक में पैसे लगाओगे। अब प्रॉब्लम ये है कि दोनों ने अपने अपने कानून के हिसाब से फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाए, तो फिर कैसे कंपैरिजन होगा। तो उसके लिए जरूरी है कि दोनों के अकाउंटिंग पॉलिसी सेम हो, यूनिफॉर्म अकाउंटिंग पॉलिसीज हो, दोनों के कानून सेम हो, तभी तो आप कंपैरिजन कर पाओगे अच्छी तरीके से। और इसी वजह से FinancialReporting हम पढ़ रहे ताकि जितनी कंपनीज है, जो जितने कंपनीज है, जो लिस्टेड कंपनीज है, वो हम पढ़ेंगे कौन कौन सी कंपनीज पे इंडेक्स लगता है, जितने कंपनीज है वो सारी company uniform accounting policies follow करे, है ना, अलग अलग अकाउंटिंग पॉलिसीज उन लोगों का ना हो। फिर ये कार्विन कार्व आउट अभी बताने की जरूरत नहीं मुझे। अब इसके अलावा अब हम यहाँ पर ये समझते हैं कि चलो ठीक है, हमने ये तो समझ लिया कि हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स क्यों प्रिपेयर करते हैं, ताकि सब कंपनी का अकाउंटिंग पॉलिसी सेम हो, अलग अलग ना हो। तो इसलिए सबसे पहले हमें लिस्टेड कंपनी जितनी सेबी ने कह दिया कि देखो सबको इंडेक्स लगाना पड़ेगा, जितने लिस्टेड कंपनी सबको क्या करना पड़ेगा, इंडेक्स लगाना पड़ेगा। उससे क्या होगा कि इंडेक्स एक कानून बना हुआ है, ये खुद में एक अकाउंट, इंडेक्स लगाना खुद में एक अकाउंटिंग पॉलिसी है, ये कानून बना हुआ है। ये जब सब लगाएंगे तो उनके बीच में यूनिफॉर्मिटी रहेगी और बाद में कंपैरिजन करने में हमें आसानी होगी। ऐसे तो ये हमने क्लियर कर लिया। अब मुद्दा ये है कि इतने सारे इंडेक्स की दरकार क्या पड़ी, इतने सारे इंडेक्स, तो सोचो Ind AS 16, Ind AS 38, 40, 105, Ind AS 2, Ind AS 115, 116, financial instruments, कितने सारे इंडेक्स है। तो सभी इंडेक्स की जरूरत है तभी आप पढ़ रहे हो, अदरवाइज आप नहीं पढ़ते। सभी इंडेक्स की जरूरत है, मैं कैसे बता रहा हूँ, मैं आपको समझा रहा हूँ। समझो इंडेक्स की क्यों जरूरत है। मान लो फॉर एग्जाम्पल मैं प्रतीक जगाती हूँ, मैंने एक प्रॉपर्टी भी खरीदा, मैं फटाफट बता रहा हूँ, ज्यादा समय नहीं लगाएंगे, फिर हम मुद्दे में आएंगे, थोड़ा सा सुन लो मेरी बात ताकि आगे पढ़ाई ईजी लगे आपको। आप प्रॉपर्टी आप एक खरीद रहे हो, आप एक सॉफ्टवेयर खरीद रहे हो, आप एक स्टेशनरी खरीद रहे हो, आप कुछ इन्वेंट्री खरीद रहे हो, तो क्या सब में हम सेम इंडेक्स लगा दें? कैसे लगा देंगे? एक बात समझो मेरी, मान लो मैंने एक कार खरीदी है, मैंने अगर एक कार खरीदी है तो वो मेरा कार मेरा बिजनेस पर्पस के लिए यूज होगा, वो कार मेरे लिए प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है। बट सोचो जो डीलर्स होते हैं, जो दुकानदार होते हैं, वो कार खरीदते क्यों? बेचने के लिए। तो उनके लिए तो वो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट नहीं, उनके लिए तो वो गुड्स से देखा जाए तो, तो वो इन्वेंट्री के कैटेगरी में आता है। तो इसलिए डिपेंड करता है, आपको चेक करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे आइटम ऐसा हो सकता है कि एक के लिए प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट हो तो दूसरे के लिए वो इन्वेंट्री हो। इसलिए अलग-अलग जगह। और आप सोचो कोई टेंजिबल आइटम है और कोई इंटेंजिबल आइटम है, दोनों का भी तरीका अलग होना चाहिए, दोनों का भी प्रेजेंटेशन अलग होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आप देखना टेंजिबल आइटम्स जो रहते हैं उसकी वैल्यू, रीसेल वैल्यू जो है वो हमें ज्यादा मिलती है, उसकी सेल्वेज वैल्यू कुछ होती है टेंजिबल आइटम की। पर अगर आप इंटेंजिबल आइटम देखोगे तो इंटेंजिबल आइटम की रीसेल वैल्यू एज सच इतनी होती नहीं है, तो वो तो इंटेंजिबल आइटम है, उसकी वैल्यू ज्यादातर केसेस में रीसेल वैल्यू उसकी नहीं मिलती हमें, है ना। तो इसलिए बहुत सारी जगह में फर्क है।
इसके अलावा सोचो आपने शेयर्स खरीदा है, डिबेंचर्स खरीदा है किसी कंपनी का, तो क्या उस पर हम उसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे करें? उस पर भी सेम अकाउंटिंग लगा दे जो PPE में लगा रहे हो या इंटेंजिबल एसेट्स में लगा रहे हो, ऐसा तो नहीं चलेगा। तो इसके लिए अलग स्टैंडर्ड दिया गया है। इसके अलावा फॉरेन करेंसी ट्रांजेक्शन करोगे, अब मान लो मैं इंडिया में रहता हूँ, मैं अपना पूरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाता हूँ रुपया में, किसमें बनाता हूँ? पूरा का पूरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स रुपया में बनाता हूँ। अब मैंने मान लो डॉलर में कुछ परचेज कर लिया, डॉलर में कुछ लोन ले लिया मैंने, तो उससे रिलेटेड भी मैं क्या करूँ? अब वो तो डॉलर में, तो मैं क्या अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर डॉलर में वैल्यू दिखाऊं, कैसे होगा? आप रुपया और डॉलर दोनों को प्लस माइनस कैसे कर सकते हो? तो उसके लिए भी एक स्टैंडर्ड है इंड एस 21। और वैसे आपका कुछ रिसीवेबल्स होता है, पेबल्स होता है, उसमें भी हमें चेक करना होता है कि वो रिसीवेबल अगर मेरा है तो मुझे कितना लेट के बाद मिलेगा। कुछ कुछ ऐसे रिसीवेबल होते हैं जो मुझे 5 साल के बाद मिलेंगे, कुछ कुछ ऐसे रिसीवेबल होते हैं जो मुझे 6 महीने के बाद मिलेंगे, तो उसमें भी करंट या नॉन करंट का क्लासिफिकेशन होता है। तो बहुत सारा मुद्दा है। इवन आगे भी हम पढ़ेंगे इंड एस 16 में, हम कहीं कहीं पे फेयर वैल्यू में भी मेजर करते हैं, तो फेयर वैल्यू कैसे निकालना है, तो उसके लिए भी अलग से स्टैंडर्ड है। यानी कहने का मतलब अब मैं आपको ये समझाने वाला हूं कि हर स्टैंडर्ड का अपना महत्व है, और इसीलिए वो सारे स्टैंडर्ड जब हम समझ जाएंगे ना, तो हम किसी भी कंपनी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर कर सकते हैं, चाहे वो रिलायंस हो चाहे वो कोई भी क्यों ना हो। तो उसी के लिए आप देखो, जबकि आपका बैलेंस शीट जो बनता है, जिसे I F R में, I F R S में कहते हैं स्टेटमेंट ऑफ फाइनेंशियल पोजीशन, जो आपका बैलेंस शीट बनता है वो बैलेंस शीट डिवीजन 2 ऑफ शेड्यूल 3 के हिसाब से बनता है। बट ये मैंने शेड्यूल 3 के हिसाब से नहीं बनाया, वो मैं बाद में बताऊंगा आपको मैं, ठीक है। ये मैंने नॉर्मल टी शेप में बनाया ताकि बस मैं आपको समझा सकूं कि हर इंडेक्स का रूल है। आप देखो यहाँ पर प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट अलग है, इंटेंजिबल एसेट्स अलग है। अगर किसी इंटेंजिबल एसेट्स को प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट दिखा दोगे तो दिक्कत है, है ना, आप ट्रू एंड फेयर व्यू नहीं दिखा रहे। इसलिए PPE के लिए अलग से स्टैंडर्ड है इंड एस 16 और इंटेंजिबल एसेट्स हुआ तो उसके लिए अलग से स्टैंडर्ड है इंड एस 38। इसके अलावा हम देखना कितने सारे लैंड एंड बिल्डिंग, सिर्फ लैंड एंड बिल्डिंग की बात करता हूँ जिसे हम प्रॉपर्टी कहते हैं, वो लैंड एंड बिल्डिंग को हम अगर अपने बिजनेस यूज में लेते हैं तब तो हम उसे प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट मान लेंगे। पर सोचो अगर लैंड एंड बिल्डिंग को आपने अपने बिजनेस यूज में नहीं लिया है, आप उसे रेंट पे दे रहे हो या आपने इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए छोड़ दिया है, तो ऐसा सिचुएशन में उसका अकाउंटिंग अलग होना पड़ेगा और वो जाता है इंड एस 40 इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी के क्लासिफिकेशन। उससे अच्छा भी क्या होता है फायदा पता है, यूजर जो होता है ना वो यूजर्स क्लियर रहता है। अब अगर मान लो मेरे पास दो प्रॉपर्टी है, एक प्रॉपर्टी मैं बिजनेस पे यूज करूं, एक प्रॉपर्टी मैंने इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए छोड़ दिया, तो दोनों को सेपरेट क्लासीफाई करूं ना ताकि यूजर क्लियर रहे। अब PPE में दिखाया मतलब यूजर समझ जाएगा ये बिजनेस पे यूज हो रहा है, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी में दिखाया मतलब यूजर समझ जाएगा ये आपका इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए छोड़ा हुआ है। तो इसलिए इसका भी अलग से मेजरमेंट होता है। तो इन सभी के लिए अलग अलग स्टैंडर्ड है। इसके अलावा कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस आगे इंड एस 115 में सीखोगे। सिक्योरिटीज जैसे शेयर्स, डिबेंचर्स वगैरह में इन्वेस्टमेंट करना है तो उसका मेजरमेंट कैसे करें, इनिशियल रिकॉग्निशन एंड मेजरमेंट कैसे करें, सबसेक्वेंट रिकॉग्निशन मेजरमेंट कैसे करें, वो हम फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में सीखते हैं।
अब कोई भी आइटम मेरे लिए इन्वेंट्री हो सकता है अगर मैं उसे ऐसे ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ सेल्स में बेचता हूं, अगर मैं जैसे गुड्स होते हैं ना, गुड्स एंड सर्विसेज, वो इन्वेंट्री होते हैं, तो उसके लिए अलग से स्टैंडर्ड इंड एस 2। सिक्योरिटीज में इन्वेस्टमेंट मैंने कहा था ये फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स होता है, मेरा ट्रेड रिसीवेबल्स भी फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर आ जाएगा, ये सारा चीज आ जाएगा। फिर आपका जो लोन है, अब देखो कुछ कुछ हम प्रोविजंस भी बनाते हैं, तो प्रोविजंस को हम एस्टिमेट कैसे करेंगे? देखो प्रोविजन क्या होता है, वो एक्यूरेट नहीं होता है। जैसे लाइबिलिटी जो एक्यूरेट है वो प्रोविजन नहीं है, लाइबिलिटी जो आपने एस्टिमेट की जो बाद में बदल सकता है वो प्रोविजन होता है। प्रोविजन के लिए भी अलग से स्टैंडर्ड है इंड एस 37। फिर इंड एस 12 का भी अपना रोल है। अब हमें पता है कि इंड एस के हिसाब से हम डेप्रिसिएशन अलग तरीके से लगाते हैं, सारे आइटम्स को हम एक्रूअल बेसिस में फॉलो करते हैं। बट अगर आप देखोगे गवर्नमेंट इनकम टैक्स एक्ट के हिसाब से इंटरेस्ट वगैरह पे कैश बेसिस पे आपको मिलता है डिडक्शन वगैरह, एंड वहां पर डेप्रिसिएशन का रेट्स वगैरह अलग है। तो कहने का मतलब तो ये साफ हो गया कि हमारे हिसाब से जो टैक्स निकल के आएगा और सरकार के हिसाब से जो टैक्स निकल के आएगा उसमें डिफरेंस होगा, और उसी डिफरेंस की वजह से इंड एस 12 रोल प्ले करता है कि उस डिफरेंस को आपको क्या करना है, उसी का नाम हम दे देते हैं डेफर्ड टैक्स एसेट या डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी, हम उसका नाम दे देते हैं। मैं बस एक बार आपको गो थ्रू करा रहा हूँ फटाफट से, है ना, ज्यादा लंबा नहीं खींचूंगा, फटाफट से गो थ्रू करा रहा हूँ, तो इसलिए सभी स्टैंडर्ड का रोल है। अब statement of profit and loss भी बनता है। अब बताओ मेरी जितनी कमाई है क्या सबको मैं रेवेन्यू में दिखा दूं? जी नहीं, हम ऐसा नहीं करते, हम सिर्फ वही कमाई को रेवेन्यू में दिखाते हैं जो ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस पे हम हमारे रेगुलर कस्टमर्स को बेचते हैं, वही सिर्फ रेवेन्यू होता है। मान लीजिए फॉर एग्जांपल मैं डील करता हूं कार्स पे डील करता हूं, तो जो भी कार का खरीदना बेचना, जो कार्स में बेच रहा हूं वो मेरा क्या आएगा, रेवेन्यू में आएगा। इसके अलावा मैंने मान लो अपना पुराना कैमरा पड़ा हुआ था उसको मैंने बेच दिया, तो वो थोड़ी ना ऑर्डिनरी कोर्स में, वो तो मेरा पुराना कैमरा पड़ा हुआ था बेच दिया, वो अदर इनकम में आएगा। मैंने कोई इन्वेस्टमेंट किया जिससे मैंने इंटरेस्ट इनकम कमाया या डिविडेंड इनकम कमाया, वो सारे अदर इनकम में आते हैं। तो अब इन दोनों का डिफरेंस समझो, है ना। रेवेन्यू में वही आता है जो ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में जो गुड्स एंड सर्विसेज पे आप डील करते हो। हाँ, एक इन्वेस्टमेंट कंपनी जिसका काम ही इन्वेस्टमेंट करना, तो उसके लिए इंटरेस्ट और डिविडेंड रेवेन्यू में आ जाएंगे। पर मान लो मेरा काम है आपको पढ़ाना, तो पढ़ाई से रिलेटेड जो मुझे आप पैसे दे रहे हो फीस, सिर्फ वही रेवेन्यू में आएगा। इसके अलावा मैंने कहीं शेयर्स डिबेंचर्स में इन्वेस्टमेंट किया है, या मैंने अपना पुराना कैमरा बेच दिया है, या फिर मुझे कहीं से कोई इंटरेस्ट वगैरह मिल रहा है, तो बाकी सारी कमाई अदर इनकम में आएगी। अब आप बोलोगे सर ऐसा क्यों, अलग अलग क्यों दिखा रहे, ताकि यूजर्स को बता सके कि जिस चीजों में हम डील कर रहे हैं उससे क्या रेवेन्यू आया और अदर इनकम हमारा क्या है जो हम फालतू का टाइम पास करें, इधर उधर कुछ कुछ बेच के कमा रहे, तब वो पता कर पाएंगे, क्योंकि रेवेन्यू हर साल होगा, अदर इनकम तो क्या पता हर साल ना हो, ये टेम्परेरी नेचर है। हमने कार पार्किंग पे दे दिया अपनी जमीन को, उससे हम कुछ कमाई कर रहे हैं, टेम्परेरी इनकम है, अदर इनकम में आ जाएगा। तो ये फर्क है। रेवेन्यू में इंड एस 115 लगता है, अदर इनकम जो होता है उसके लिए हम इंड एस 109 या इंड एस 20 लगाते हैं। जैसे गवर्नमेंट ग्रांट हमें मिला, अब आप मुझे बताओ गवर्नमेंट ग्रांट जो मुझे मिला वो हर साल मिलेगा क्या? वो मेरा ऑर्डिनरी कोर्स है क्या? वो मैं कैसे रेवेन्यू में दिखा दूं? मैं कैसे यूजर को बोलूं कि मैंने कमाया है, वो मैंने नहीं कमाया? तो वो गवर्नमेंट ग्रांट वगैरह हम अदर इनकम में दिखाते हैं। फिर इसके अलावा हम एम्प्लॉय से काम करवाते हैं, तो एम्प्लॉय को सैलरी, ग्रेचुटी वगैरह जो भी देता है उसके लिए इंड एस 19 में आपको ज्ञान दिया गया है। जो भी डेप्रीशिएशन या एमोर्टाइजेशन करना उसके रेस्पेक्टिव में इंड एस 16, 38, 40 में बताया गया है। इंपेयरमेंट हम करते हैं, इंपेयरमेंट अचानक से होता है, वो भी सारी चीजें हम सीखेंगे, उसके लिए अलग से स्टैंडर्ड है। प्रोविजंस के लिए अलग से स्टैंडर्ड है, फाइनेंस कॉस्ट के लिए अलग से स्टैंडर्ड है। इस तरीके से आपका स्टेटमेंट ऑफ पीएल और बैलेंस शीट जो आपको बनाना और एक कैश फ्लो स्टेटमेंट बनाना, उन सभी के लिए अलग अलग स्टैंडर्ड। तो वही सारी स्टैंडर्ड के बारे में मैं बात करना चाहता हूँ, वही सभी स्टैंडर्ड हम पढ़ेंगे। एक इंड एस 33 भी हम पढ़ेंगे, क्योंकि हमें डिस्क्लोज करना होता है कि आपने पर शेयर में कितना बेसिक अर्निंग किया और डाइल्यूटेड अर्निंग किया, वो भी डिस्क्लोज करना होता है। उसके लिए हम इंड एस 33 पढ़ते हैं। स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो भी एक हम बनाते हैं जो इंड एस 7 में फॉल करता है। तो चलिए मैंने एक आइडिया दिया आपको कि जो भी आप बैलेंस शीट के आइटम्स हो गए, जो भी प्रॉफिट एंड लॉस के आइटम्स हो गए, जो भी कैश फ्लो स्टेटमेंट्स हो गया, इन सबको प्रिपेयर करने के लिए आपको उनके अंदर के आइटम्स का मेजरमेंट करना होगा और उसके लिए अलग-अलग इंडेक्स है जो आपको गाइड करेगा। अलग-अलग बहुत सारे इंडेक्स है। अब सारे इंडेक्स को हम वन बाय वन करके तोड़ेंगे। और मैं आपको एक और सच्चाई बता देता हूँ, जब आप देखना बड़ी बड़ी टैक्स फर्म में आप, सॉरी सॉरी बड़ी बड़ी जब आप ऑडिट फर्म में जाओगे ना, तो वहां पर आप देखोगे जब वो बड़ी बड़ी कंपनीज के ऑडिट करते हैं तो एक सीए को एक डिपार्टमेंट में छोड़ देते हैं। एक सीए को बोलते हैं तू सिर्फ प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट ही देख, तू और किसी चीज का मेजरमेंट मत कर, तू सिर्फ प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट का मेजरमेंट कर, क्योंकि उनकी जिस कंपनी का वो ऑडिट करें क्या पता उन कंपनी में सौ से ज्यादा प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट हो। एक जन को इंटेंजिबल पे छोड़ छोड़ देते हैं, एक जन को बोलते हैं तू सिर्फ रेवेन्यू का मेजरमेंट कर, रेवेन्यू में चेकिंग कर कि रेवेन्यू प्रॉपर हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो सोचो बड़ी बड़ी कंपनी ऐसे भी होती है जो क्या पता सौ सौ दो सौ दो सौ सीए हायर करती है, क्योंकि उनको अलग अलग आइटम के लिए अलग अलग सीए चाहिए होता है। तो आपको अगर एक एक इंडेक्स में प्रॉपरली नॉलेज होगा तभी तो आप आगे कर पाओगे। पर खैर वो अलग बात है, अभी तो हमारा फास्टर बैच है तो मैं फटाफट से भी करना है, पर मेरा फर्ज है मैं आपको जस्ट एक बार गो थ्रू जरूर से करवा दूं। अब इंडेक्स क्या सब पे लगेगा? जी नहीं, इंडेक्स सब पे नहीं लगता है। इंडेक्स उन पे लगता है जो लिस्टेड कंपनीज है, जो एनएसई बीएसई में लिस्टेड है या फिर फॉरेन स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड है, उन्हीं पे ही इंडेक्स लगता है। और जो in the process of listing है उनमें इंडेक्स लगता है। यानी आप ये समझो जो लिस्टेड एंटिटी है यानी पब्लिक कंपनी और जो in the process of listing है उन पे ही क्या लगता है, इंडेक्स लगता है। हाँ, जो अनलिस्टेड कंपनी है उनका अगर नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे ज्यादा है, सिर्फ नेटवर्थ, टर्नओवर वगैरह कुछ नहीं देखना, उनका अगर नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे ज्यादा है तो उनको भी इंडेक्स लगाना पड़ेगा। और एक बार आपने इंडेक्स लगा लिया तो आपको हमेशा लगाना पड़ेगा, चाहे बाद में नेटवर्थ गिर भी जाए तो भी आपको इंडेक्स लगाना पड़ेगा। अब आप बोलोगे सर ऐसी कंपनी जिनका नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे कम है वो क्या करेंगे? वो एएस लगाएंगे, जो इंटर में पढ़ रहे बच्चे लोग वो एएस लगाएंगे और क्या लगाएंगे, है ना। तो ध्यान रहेगा, हाँ सारी लिस्टेड कंपनी इंडेक्स लगाएंगे, जिनका नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे ज्यादा वो इंडेक्स लगाएंगे, जिसका कम है वो एएस लगाएंगे। और जिस कंपनी पे इंडेक्स लगता है उसकी holding, subsidiary, associate, joint venture पे भी इंडेक्स लगेगा।
यानी एक कंपनी जिस पे इंड एस लगता है तो उसकी जो भी पेरेंट कंपनी है, जो भी सब्सिडरी कंपनी, जो भी एसोसिएट कंपनी, जो भी जॉइंट वेंचर है, उन सभी पे इंड एस लगता है। और जो एसएमई एक्सचेंज में लिस्टेड है उन पे मैंडेटरी नहीं है इंड एस लगाना। जो small and medium size company जो रहती है, जो एसएमई एक्सचेंज पे लिस्टेड है, उनको जरूरत की, उनको जरूरत नहीं इंड एस लगाने की, मैंडेटरी नहीं है वहां पर। फिर मैंने बता दिया, एक बार इंड एस फॉलो करोगे तो सब्सिक्वेंटली हमेशा आपको फॉलो करना ही पड़ेगा। फिर आगे मैं यहां पर तो बात कर रहा था कंपनीज की, अब मैं बात करूंगा जो एनबीएफसी हो गए, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज हो गए, या फिर जो बैंक्स वगैरह हो गए, उनका क्या करना है। तो बैंक्स के लिए तो अभी तक डेफर ही चल रहा है। बैंक्स या कमर्शियल बैंक्स हो, इंश्योरेंस कंपनीज हो, इनको अभी लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनीज पे आईआरडीए का गाइडलाइंस लगता है और इस पे रीजनल रूरल बैंक्स वगैरह इनका गाइडलाइंस या चाहिए तो अलग है, एक्सक्लूडिंग रीजनल रूरल बैंक्स ये अलग है, इन पे आरबीआई का गाइडलाइंस लगता है, तो इन पे नहीं लगता है इंड एस, इनको इंड एस लगाने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन एनबीएफसी को जरूरत है इंड एस लगाने की। इसमें भी सेम कानून है, जो लिस्टेड एंटिटी है, in the process of listing है, या फिर इनका नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे ज्यादा है, तो उनको लगाना पड़ेगा क्या, इंड एस लगाना पड़ेगा उनको। तो आई थिंक आपको क्लियर है, आपको समझ में आ गया। कंपनीज और एनबीएफसी अगर वो लिस्टेड है, in the process of listing है, इंड एस लगाना पड़ेगा। अगर उनका नेटवर्थ, अगर वो अनलिस्टेड है लेकिन उनका नेटवर्थ 250 करोड़ से ज्यादा है या 250 करोड़ है, तो भी उनको इंड एस लगाना पड़ेगा। कम वाले क्या लगाएंगे, एएस लगाएंगे, ये हमने समझ लिया। अब शेड्यूल 3 में भी अलग-अलग डिवीजन है। डिवीजन 1 ऑफ शेड्यूल 3 एएस वालों पे लगता है, जो एएस के हिसाब से अकाउंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रिपेयर करते हैं वो बैलेंस शीट पीएल वगैरह बनाते हैं as per division 1 of schedule 3। जिसपे इंड एस एप्लीकेबल होते हैं वो बैलेंस शीट पीएल वगैरह बनाते हैं as per division 2 of schedule 3। और जो एनबीएफसी है, एनबीएफसी जिस पे इंड एस लगता है वो क्या करेंगे, डिवीजन 3 ऑफ शेड्यूल 3 के हिसाब से बनाएंगे। मैंने जस्ट एक ओवरव्यू दे दिया आपको, आई थिंक यहाँ पर ही बात खत्म करते हैं। अभी कार्व इन कार्व आउट की एक बार मैं बात नहीं करता हूं मैं, तो आई थिंक ये सारी चीजें एक बार आपको क्लियर हो गई है। अब हम करेंगे क्या, अब मैं आपको बस बता देता हूं कि किस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे। इंड एस 16 हम सबसे पहले करेंगे, क्योंकि इंड एस 16 पढ़ाना बहुत जरूरी है। पहले इंड एस 16 और इंड एस 38 कंप्लीट करने के बाद हम इंड एस 40 भी कर लेंगे। ये तीन इंड एस हम पहले कर लेंगे, ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे हम इस पर। 16, 38, 40 ये तीनों करने के बाद फिर हम बड़े-बड़े इंड एस में आ जाएंगे। सर किसमें, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में आ जाएंगे, इंड एस 115 में आ जाएंगे, इंड एस 103, 110 कर लेंगे, फिर इंड एस 102 कर लेंगे, फिर इंड एस 116 कर लेंगे। ये एक कैटेगरी वाले सारे क्वेश्चन, सारे इंड एस हम कर लेंगे। फिर उसके बाद जो मिड साइज वाले हो गए, जैसे इंड एस 33, 12, 21, इंड एस 19, ये सारे इंड एस हम कर लेंगे। फिर उसके बाद बच्चे कुछ इस तरीके से हम सीक्वेंस में हम जाएंगे यहाँ पर। और आपका क्या फर्ज बनता है, आप एक्टिव रहो, जो जो चीजें मैं कहता हूं मार्क करना वो मार्क करो आप, और रेगुलर जो जो क्वेश्चंस मैं आपको सॉल्व करने को देता हूं वो क्वेश्चंस आप सॉल्व करोगे साथ के साथ। तो अगर आप मेरे साथ पार्टिसिपेट करोगे तो 70 प्लस आपका कहीं नहीं जाएगा, है ना, 70 प्लस कहीं नहीं जाने वाला। तो आई थिंक अब हम तैयार है। बता दो एक बार मुझे कमेंट करके बता दो, क्या अब आप तैयार हो इंड एस 16 करने के लिए?
सचिन जी बोल रहे सर सिर्फ Ind As 16 पढ़ के नौकरी मिल जाएगी क्या? अल-, अजीब बात करते हो वैसी वाली कंपनी में। अरे भाई वो तो पढ़ना तो सब कुछ, सीए नहीं बनोगे तो नौकरी कहाँ से मिलेगी, पहले सीए तो बन जाओ, है ना। और Ind As 16 में ऐसा नहीं कि सिर्फ Ind As 16 का रोल है, Ind As 16 में फेयर वैल्यू मेजरमेंट करना होता है, उसके लिए Ind As 113 लगाना पड़ेगा, है ना। Ind As 16 में PPE भी होता है, PPE में इंपायरमेंट होता है, उस इंपायरमेंट के लिए Ind As 36 लगाना होता है। Ind As 16 PPE को अगर आप हेल्ड फॉर सेल करोगे तो उसके लिए Ind As 105 का सहारा लेना पड़ेगा आपको। अगर वही PPE को आपने बाद में क्या कर दिया, रेंटल पर्पस के लिए दे दिया, तो उस पर Ind As 40 लग जाएगा। तो कनेक्शन से सिर्फ Ind As 16 पढ़ने से होगा ही नहीं, उस, उसके अंदर जो आइटम है उसके भी कनेक्शन से बहुत सारे, बहुत सारे अलग-अलग कनेक्शन है। तो अल-, अपने आप ही, अपने आप ही क्या हो जाएगा, बहुत सारे इंडेक्स उस पर एप्लीकेबल हो जाएंगे, उस पर लागू हो जाएंगे बहुत सारे, है ना। तो ये चीज आप नहीं कह सकते कि सिर्फ Ind As 16 पढ़ लोगे तो काम बन जाएगा। डन। तो सबको समझ में आ गया एकदम अच्छी तरीके से। अब मैं आपको ले चलता हूँ, ये मैंने सारे नोट्स वगैरह सब मैंने आप लोग को Telegram में भी लिंक इसका शेयर कर दिया है ना। तो ये नोट्स वगैरह Telegram में आपको मिल जाएगा, सारी चीजों का Ind As 16 वगैरह सबका मैंने नोट्स दे दिया, क्वेश्चन बैंक भी मैंने आपको शेयर कर दिया। अभी एज ऑफ नाउ आप क्या करो, आप स्क्रीन पे देखो, बस अच्छे से स्क्रीन पे देखो। हाँ, चैप्टर खत्म होने के साथ साथ हैंड रिटन समरी नोट्स भी मिल जाएगी आपको उस पर्टिकुलर चैप्टर की, और ऑडियो क्लिप भी मिल जाएगा। हम ऑडियो क्लिप भी आपको प्रोवाइड कर देंगे, तो टेंशन की कोई बात नहीं। अब आप मेरा, मेरे साथ दो और आप मुझे बताओ कि हम Ind As 16 अब हम स्टार्ट कर सकते हैं। मजा आएगा, बहुत ही सिंपल टॉपिक है, मजा आएगा आपको। एंड इसका क्वेश्चंस वगैरह सब कुछ करके हम कोशिश करेंगे। Ind As 16 बहुत बड़ा चैप्टर है, ऐसे तो रेगुलर क्लास में 5-6 क्लास लग जाते हैं, पर हम फास्टर बैच में 2 क्लास में करने की खत्म को खत्म करने की कोशिश करेंगे, ताकि हमारा 130 आवर्स का जो हमारा डेडलाइन है वो भी हमारा अचीव हो और अच्छे से हमारी तैयारी भी हो जाए, है ना। अगर किसी को लगता है नोट्स का एक्सेस नहीं मिला अभी तक, कोई बात नहीं, आप स्क्रीन पे देख लो, स्क्रीन बड़ा सारा दिख रहा है, स्क्रीन में सभी चीजें आपको दिखेगी। फिर लास्ट में वंस एक बार हम कर लेते हैं आज की क्लास थोड़ी सी, उसके बाद लास्ट में हम बात कर लेंगे, है ना। जो भी आपकी क्वेरी वो सारी बात कर लेंगे। जूम लाइव आ जाएंगे हम क्लास वाले बच्चों के साथ में, जूम लाइव में हम डिस्कशन कर लेंगे क्या आपकी क्वेरी है। मैं आपका साथ देने वाला हूँ एग्जाम तक, आप बस ये समझ लो, एग्जाम के एंड तक मैं आपके साथ रहूंगा। मैं पूरी कोशिश करूंगा नवंबर 23 में मैक्सिमम बच्चे सीए बन जाए, पास हो जाए, एटलीस्ट फर्स्ट ग्रुप तो कम से कम निकाल ही दे। ये मेरी पूरी कोशिश रहेगी, मैं एंड तक आप लोग का साथ देने वाला हूँ, है ना। अभी fr चल रहा है, शाम को हमारा SFM चलेगा, और शाम को SFM चलेगा शाम के 5 बजे। चलो ठीक है, तो I think अभी हम Ind As 16 स्टार्ट कर सकते हैं, बोलो ठीक है। तो अभी आप स्क्रीन पे देखो, Telegram में आपको मिल जाएगा, Telegram चैनल में मैंने लिंक डाल दिया, गूगल ड्राइव लिंक, उसके अंदर नोट्स मिल जाएगा आपको। डन। और लास्ट में बाकी हम बात कर लेंगे। चलो अभी हम स्टार्ट कर सकते हैं Ind As 16 property plant and equipment. तो बताओ इसके अंदर क्या आएगा? Ind As 16 property plant and equipment के अंदर मैं बता दूं सारे प्रॉपर्टी नहीं आते। वो प्रॉपर्टी जो आपने रेंटल पर्पस के लिए दिया हुआ है या कैपिटल एप्रिसिएशन पर्पस के लिए दिया हुआ है, प्रॉपर्टी में आता है लैंड एंड बिल्डिंग, अगर वो आपने रेंटल या कैपिटल एप्रिसिएशन पर्पस के लिए दिया हुआ है, मतलब बिजनेस पे यूज नहीं कर रहे आप, तो ऐसे सिचुएशन में उस पर इंड एस 40 लगेगा, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी कहलाएगा। लेकिन प्लांट सारे, सारे के सारे प्लांट और सारे के सारे इक्विपमेंट, भले आप उसे अपने बिजनेस पे यूज करो, भले आप उसे अपने ऑफिस में यूज करो, भले आप उसे रेंटल दो, इंड एस 16 लगेगा। यानी मैं फिर से रिपीट करूं, बार बार मैं रिपीट नहीं करूंगा यहां पर फर्स्ट बैच में, आप फिर भी सुन लो एक बार। मैंने कहा प्रॉपर्टी जो है इस पे दो इंडेक्स लग सकता है, आपको चेक करना पड़ेगा क्या प्रॉपर्टी आप अपने फैक्ट्री में यूज कर रहे हो, क्या प्रॉपर्टी आप अपने ऑफिस में यूज करो। फैक्ट्री या ऑफिस में यूज करने का मतलब बिजनेस पे यूज हो रहा है। अगर प्रॉपर्टी बिजनेस पे यूज होगा इंड एस 16 लगेगा, और अगर प्रॉपर्टी आपका बिजनेस पे यूज नहीं हो रहा है, जस्ट आपने खरीद के कैपिटल एप्रिसिएशन पर्पस के लिए छोड़ दिया, और या फिर आपने क्या किया है उसे रेंटल पे दे दिया किसी को, और रेंटल पे भी कौन सा ऑपरेटिंग लीज, इंड एस 116 में पढ़ाऊंगा, रेंटल में भी कौन सा ऑपरेटिंग लीज, क्योंकि फाइनेंस लीज में दोगे तो वो तो ऐसे भी डी रिकॉग्नाइज हो जाएगा आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट से, तो फिर तो उसका रिकॉग्निशन का कोई काम ही नहीं है। अगर आप ऑपरेटिंग लीज पे दे रहे हो तो उस पे लगेगा इंड एस 40, इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी लगेगा। लेकिन बाकी सारी प्रॉपर्टी जो भी बिजनेस पे यूज हो रही है ऑफिस या फैक्ट्री में, वो उस पर इंड एस 16 ही लगेगा। पर मैं ये कहना चाहता हूं जो प्लांट है, जो इक्विपमेंट है, प्लांट एंड इक्विपमेंट है, वो सारे प्लांट मतलब क्या बड़ी बड़ी जो मशीनरीज होती है फैक्ट्री वगैरह में रहती है। इक्विपमेंट क्या हो गया, मेरे लिए क्या इक्विपमेंट है, जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं उसके लिए मैं कैमरा यूज कर रहा हूं, माइक यूज कर रहा हूं, कंप्यूटर यूज कर रहा हूं, चेयर यूज कर रहा हूं, ये सारे मेरे लिए क्या इक्विपमेंट है। इक्विपमेंट में फर्नीचर वगैरह सब कुछ आ जाता है, ये सारे इक्विपमेंट्स हो गए, है ना। तो ये जो प्लांट और इक्विपमेंट है, इसे आप भले ऑफिस में यूज करो बिजनेस पे, भले आप फैक्ट्री में यूज करो, या फिर भले आप रेंट पे दे दो, इस पे क्या लगेगा, इंड एस 16 ही लगेगा आपका। डन। तो मैंने आपको एक बार समझा दिया इसका मतलब। अब देखो क्या इस पे इंटेंजिबल आइटम आएगा? नहीं, इंटेंजिबल आइटम के लिए इंड एस 38 अलग है, तो इस पे सिर्फ और सिर्फ आता है क्या, टेंजिबल आइटम, टेंजिबल आइटम्स। अब टेंजिबल आइटम्स को क्या करो, अब यूज करो अपने फैक्ट्री में, गुड्स या सर्विसेज को प्रोड्यूस करने के लिए अब यूज करो। अब एक और मुद्दा है, अब टेंजिबल आइटम्स कितनी बार हम यूज नहीं कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, हेल्ड फॉर सेल कर रहे हैं। कहां पर मान लो मेरा, मेरा बिजनेस है कि मैं गाड़ियां खरीद के बेचता हूं, तो जो कार्स मैं खरीद के बेचता हूं वो तो मैं बिजनेस पे यूज कहां कर रहा हूं, वो तो मेरे लिए गुड्स की तरह है, क्योंकि मैं कार्स को खरीदता हूं फिर उसे बेचता हूं, वो हेल्ड फॉर सेल है। और अगर वो हेल्ड फॉर सेल हुआ तो उस पर इंड एस 2 लगेगा, वो गुड्स कहलाएगा, उस पर लगेगा इन्वेंट्री, है ना। समझ में आ रहा तो लाइक कर देना अच्छे से, इतने सारे बच्चे लाइव हो, अगर समझ में आ रहा तो लाइक कर देना, तब मुझे पता चल जाएगा कि आपको समझ में आ रहा है मैं क्या कहना चाहता हूँ। मैं पूरा लॉजिक दे दूंगा हर जगह पे, जितना नेसेसरी होगा पूरा दे दूंगा मैं। तो इसलिए हेल्ड फॉर सेल नहीं होगा यहाँ पर, यहाँ पर हेल्ड फॉर यूज होगा।
हेल्ड फॉर सेल नहीं होगा, क्या होगा, हेल्ड फॉर यूज होगा, क्योंकि held for sale Ind AS to inventory में चला जाएगा। आप यूज कहाँ कर रहे हो, अपने फैक्ट्री में कर लो या ऑफिस में कर लो, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट होगा। जैसे production of goods and services, मतलब ये फैक्ट्री में यूज हो रहा है आपका, है ना, और या फिर आप रेंटल पे दे रहे हो। ध्यान रहे, प्रॉपर्टी अगर रेंटल पे दे रहे हो, प्रॉपर्टी अगर रेंटल पे दे रहे हो तो उस पर इंड एस 40 लगेगा। लेकिन प्लांट एंड इक्विपमेंट अगर आप रेंटल पे दे रहे हो तो ठीक है, मैंने पता है क्या किया, कैमरा खरीद लिया और मैं उसे रेंटल पे देके पैसे कमा रहा हूँ, तो कैमरा को यूज करके मैं पैसे तो कमा रहा हूँ, रेंट पे देके भाड़े से इनकम जनरेट कर रहा हूँ मैं। मेरे कैमरा को खुद यूज करके इनकम जनरेट करूँ या रेंट में देके इनकम जनरेट करूँ या अपने ऑफिस में लगा दिया मॉनिटरिंग, मॉनिटर करने के लिए, तो मुझे बेनिफिट तो मिल रहा है, तो वो मेरे लिए क्या है, PPE है। तो इसलिए आप यूज कर रहे हो अपने फैक्ट्री में, आप रेंट पे दे रहे हो या फिर आप अपने ऑफिस में यूज करो एडमिनिस्ट्रेशन पर्पस के लिए, वो आपका क्या होगा, PPE होगा। अब सारे प्रॉप-, सारे आइटम्स, सारे टेंजिबल आइटम्स PPE नहीं होते। मान लो मैंने क्या किया पता है, मैंने सितंबर में खरीदा एक कैमरा और मैंने क्या किया, फरवरी में उसका यूज खत्म हो गया, तो स-, वन पीरियड में कंज्यूम हो गया मेरा, तो उसको काहेगा PPE मानो, उसको तो आप सीधा स्टेटमेंट ऑफ पीएल में दिखा दो, खर्चे में बात खत्म, क्योंकि सेम पीरियड में आपने कंज्यूम कर लिया। लेकिन ऐसा हुआ कि आपने मान लो सितंबर में खरीदा है, लेकिन अगले साल के मई, मई तक चलेगा या जून तक चलेगा, तो दो पीरियड में आ गया ना। तो थर्टी फर्स्ट मार्च को जब आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर करोगे तब स्टिल उसकी कुछ वैल्यू बची हुई है, उसकी कुछ लाइफ बची हुई है, तो वो PPE कहलाएगा। यानी PPE होने के लिए वो यूज होना चाहिए, एक्सपेक्टेड टू बी यूज होना चाहिए मोर देन वन पीरियड। अब वो वन ईयर वाला कंसेप्ट नहीं रहा, पहले बारह महीने वाले कंसेप्ट हुआ करता था, आज भी कुछ सारे बच्चे कंफ्यूज है, वो बारह महीना पकड़ते हैं, वन ईयर वाला कंसेप्ट ही नहीं है। अब कंसेप्ट है क्या, पीरियड वाला। यानी मान लो फॉर एग्जाम्पल मैंने जनवरी में खरीदा है और मैं उसे जून तक यूज करने वाला हूँ, छह महीने यूज करने वाला हूं मैं, लेकिन वो दो पीरियड में आ रहा है ना, क्योंकि मार्च बीच में पड़ गया, तो मार्च तक एक फाइनेंशियल ईयर है, मार्च के बाद अलग फाइनेंशियल ईयर है, तो दो पीरियड में वो फॉल कर गया, वो PPE कहलाएगा। और या फिर आप बोलोगे सर मैंने, मैंने क्या किया, जून में खरीदा और मैं फेब तक चलाऊंगा, तो अप्रैल टू मार्च एक फाइनेंशियल ईयर होता है, जून से फेब तो एक सिंगल, अ, फाइनेंशियल ईयर में आ गया, वन पीरियड में आ गया, वो PPE नहीं होगा। यानी PPE होने के लिए दो पीरियड में फॉल करना पड़ेगा, वो जरूरी नहीं कि उसका लाइफ एक साल हो, एक साल से कम भी हो, पर वो दो पीरियड में फॉल करेगा। तो मतलब जब आप बैलेंस शीट बनाओगे उसके बाद भी उसकी लाइफ बची हुई रहेगी और एंड में हम उसको डेप्रिशिएट करके उसकी लाइफ कुछ बची हुई रहेगी, उतना कम PPE दिखाएंगे। समझ में आया? इसलिए मोर देन वन पीरियड ये ध्यान में रखना, ठीक है। PPE में आजकल मोर देन वन पीरियड होता है। अब PPE क्या है हमारे लिए? एसेट है। हमने तो ये देखा PPE क्या एसेट है हमारे लिए, और एसेट हम किसको कहते हैं? जो फ्यूचर में बेनिफिट दे उसी को तो एसेट कहते हैं। मान लो मैंने एक ऐसा PPE खरीदा हुआ है जिसको बेचने पर भी मुझे कुछ नहीं मिलने वाला है, जिसको यूज करने पर भी मुझे कुछ नहीं वा-, मिलने वाला, वो मेरे लिए कचरा है। अगर वो मेरे लिए कचरा है, अगर वो मुझे फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट ना दे तो मैं उसे PPE को रिकॉग्नाइज नहीं करूंगा।
मतलब हम हर आइटम को अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में रिकॉग्नाइज करते हैं उसकी वैल्यू के साथ। अगर वो कोई बेनिफिट ही नहीं देगा तो उसकी कोई वैल्यू ही नहीं है। इसीलिए PPE को रिकॉग्नाइज अगर आपको करना है तो दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होना पड़ेगा। एक तो वो फ्यूचर इकोनॉमिक बेनिफिट दे और दूसरा उसका कॉस्ट मेजर हो जाए रिलायबली, क्योंकि कॉस्ट ही मेजर नहीं होगा तो जो तो वैल्यू में थोड़े ना आप अपने बैलेंस शीट में दिखा दोगे PPE को, उसकी तो एक जेन्युइन वैल्यू होनी चाहिए ना, उसके लिए उसका कॉस्ट जो है वो रिलायबली मेजर होना चाहिए। ये हमने समझा। यानी कहने का मतलब मान लो मैंने एक बड़ा सारा मशीन खरीदा जो फ्रूटी बनाएगा, जिससे फ्रूटी बनेगी, तो मैं वो मैं मशीन खरीद रहा हूं, उसे मैं फ्रूटी बना के बेचूंगा, तो मशीन में यूज कर रहा हूं प्रोडक्शन पे, है ना, और उससे जो फ्रूटी निकलेगी वो फ्रूटी मेरे लिए इन्वेंट्री है, पर मशीन तो मेरे लिए क्या प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है। और उसका मेजरमेंट कैसे होगा इंड एस 16 के हिसाब से, कैसे क्या मेजरमेंट होगा वो सारी चीजें मैं आगे आपको समझाने वाला हूँ। इसके अलावा अब मैं एक और कंसेप्ट के बारे में बात करूंगा, बियरर प्लांट के बारे में। बियरर प्लांट भी आपका इंड एस 16 में फॉल करता है। इसके लिए मैं एक सिंपल सा एग्जांपल लेता हूँ। मान लो मैंने एक मैंगो का ट्री खरीदा, मैंगो का मैंने क्या किया, एक ट्री खरीदा। अब वो मैंगो का ट्री को मैं यूज करने वाला हूं कि उसमें मैं आम मैंगोस उगाऊंगा, मैंगोस को, अ, उगाऊंगा और फिर मैंगोस को मैं बेचूंगा मार्केट में। तो आप सोचो यहाँ पर एक फ्रूटी बनाने वाली मशीन और एक आम पैदा करने वाली मशीन, दोनों में तो कोई अंतर ही नहीं है। तो अगर मशीन PPE हो सकता है तो आम पैदे, पैदा करने वाला जो पे-, पेड़ है वो भी तो PPE हो सकता है। इसलिए बोला जो आम का पेड़ है अगर आप उसको यूज कर रहे हो आम उगा के बेचने के लिए और वो मोर देन वन पीरियड के लिए यूज होने वाला है, तब वो PPE होगा। लेकिन अगर आपने आम का पेड़ खरीदा है उसी को काट के उसकी लकड़ियां बेचने के लिए, तब तो वो इन्वेंट्री कहलाएगा, वो PPE कहां से कहलाएगा? इन्वेंट्री नहीं होगा, आम के पेड़ में वो बायोलॉजिकल एसेट माना जाता है। जो आगे हम पढ़ेंगे वो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस में आ जाता है। एग्रीकल्चर प्रोड्यूस और इन्वेंट्री दोनों लगभग सेम ही होता है, वो आगे हम सीख लेंगे, है ना, मतलब वो इन्वेंट्री जैसा हो जाएगा। यानी कहने का मतलब कोई भी ऐसा पेड़ है जिसको आप काट के बेचने वाले नहीं हो, उस पेड़ का भी यूज लोगे जिससे आप एग्रीकल्चर प्रोडक्शन करोगे और वो जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस होगा उसको आप आगे बेचने वाले हो। तो ऐसा सिचुएशन में जो पेड़ है वो तो आपकी मदद कर रहा है ना गुड्स प्रोड्यूस करने में, सर्विसेज प्रोड्यूस करने में, मेनली गुड्स ही होगा पर गुड्स प्रोड्यूस करने में, तो वो पेड़ जो है वो PPE बन जाएगा। यानी एग्री यानी बेयरर प्लांट भी क्या मा-, माना जाएगा, PPE माना जाएगा। पर कुछ कुछ ऐसी चीजें होती है जैसे शुगर केन आप देखोगे, शुगर केन में कोई पेड़ नहीं होता, उसको जड़ से काटा जाता है। तो शुगर केन हम उगाएंगे उसको तो जड़ से काटेंगे, वो इसलिए PPE नहीं कहलाता है। जैसे हम खेती करते हैं चावल वगैरह ये सब धान वगैरह की खेती करते हैं, तो उसमें भी जड़ से उखाड़ा जाता है और हर साल आपको खेती करनी पड़ती है, तो इसलिए वो PPE नहीं कहलाएगा। लेकिन अंगूर का पेड़ हो गया, आम का पेड़ हो गया, जामुन का पेड़ हो गया, है ना, बहुत सारे फ्रूट्स के पेड़ हम देखते हैं ना, ये सारे पेड़ होते हैं, उसमें फल उगते हैं, है ना। तो वो जो फल उग रहे हैं वो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस है, और वो जो पेड़ है उसे हम PPE मान सकते हैं। तो इसलिए इन्होंने बोला बियरर प्लांट क्या होगा, जिसको आप यूज कर रहे हो प्रोडक्शन करने के लिए एग्रीकल्चर प्रोड्यूस का, जैसे आम वगैरह का प्रोडक्शन करने के लिए आप यूज कर रहे हो, और ये एक पीरियड से ज्यादा के लिए यूज होगा। वो तो हमने लैंड बिल्डिंग वगैरह में भी देखा था, एक पीरियड से ज्यादा के लिए यूज होगा, और लाइकलीहुड वेरी रिमोट है कि आप उस पेड़ को काट के बेच दोगे, यानी पेड़ को खुद को एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बना दोगे तब नहीं चलेगा। पेड़ को आप यूज करके उससे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस जनरेट करके अगर आप बेचोगे वो आपका बियरर प्लांट है। और इसके लिए सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है एग्जाम में ध्यान रखने के लिए मैंगो ट्री। लेकिन आपको मैंने कहा ना शुगर केन वगैरह ये सब आपका बियरर प्लांट नहीं होगा, क्योंकि उसको जड़ से उखाड़ा जाता है। वो कोई शुगर केन का कोई पेड़ नहीं होता जिसमें फल उगता है, शुगर केन को जड़ से ही काट दिया जाता है। बोलो समझ में आया कि नहीं? बोलो समझ में आया कि नहीं? अरे लाइव क्लास है बुसरा जी, टेंशन क्यों लेते हो, लाइव क्लास में बैठा हूं मैं, ये समझ में आया। अब मेरी बात सुनो, अब यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज मुझे समझाना, मैंने आपको अभी ये तो समझा दिया कि PPE का मतलब क्या है, मैंने ये समझा दिया अच्छे से कि PPE का मतलब क्या है। अब मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि PPE मतलब तो समझ गया, मान लो मैंने कोई एक मशीन खरीदा और वो क्वालिफाई कर गया, वो डेफिनेशन मीट करता है PPE का, तो अब उस PPE को मैं कैसे दिखाऊं? इनिशियली भी मेजर करना है, सबसेक्वेंटली भी मेजर करना है। अब बोलोगे इनिशियली कब मेजर करना है? इनिशियली जिस दिन हम खरीदेंगे उस दिन उसको मेजर करेंगे, और subsequently at the end of each reporting period भी हम उसे रीमेजर करेंगे, सबसेक्वेंट मेजरमेंट। तो इनिशियल रिकॉग्निशन कैसे होगा और सबसेक्वेंट रिकॉग्निशन कैसे होगा, वो सारी चीजें मैं आपको पढ़ाऊंगा। देखो इनिशियली रिकॉग्निशन होगा कॉस्ट मॉडल में, और सबसेक्वेंटली रिकॉग्निशन होगा कॉस्ट या फिर रिवैल्यूएशन मॉडल, दो मॉडल होता है। यानी आप मुझसे अगर पूछोगे कि इनिशियली क्या रिवैल्यूएशन मॉडल लग सकता, नहीं लग सकता, यानी इनिशियली फेयर वैल्यू का कोई कंसेप्ट ही नहीं, लेकिन फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स में हम पढ़ेंगे वहां पर इनिशियली फेयर वैल्यू का कंसेप्ट है फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स आइटम्स में। लेकिन ये मैं पढ़ा रहा हूं प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट, जो कि टेंजिबल आइटम है, जो कि आपके प्रोडक्शन पे यूज होने वाला है, है ना, या रेंटल पे दोगे या ऑफिस में यूज होने वाला मोर देन वन पीरियड के लिए। तो वो जो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है उसका इनिशियल रिकॉग्निशन सिर्फ और सिर्फ कॉस्ट मॉडल होगा, रिवैल्यूएशन मॉडल नहीं हो सकता। यानी इनिशियली क्या मैं फेयर वैल्यू में मेजर कर सकता हूं? नहीं कर सकता। चलो समझ में आया। तो आप मुझे बताओ मैं इनिशियली कैसे मेजर करूं? मान लो मैंने मशीन खरीदा फाइव लाख रुपीज कैश देके, तो बताओ मैं मशीन को कितने में दिखाऊंगा? फाइव लाख रुपीज में। कैसे दिखाऊंगा? PP account debit to bank, है ना, फाइव लाख रुपीज में दिखा दिया। मान लो मैंने मशीन खरीदा है और मैं एक साल के बाद उसे पैसे दूंगा या दो साल के बाद उसे पैसे दूंगा सिक्स लाख रुपीज, दो साल के बाद अगर मैं उसे पैसे दे रहा हूं तो देखा जाए तो उस पर इंटरेस्ट कंपोनेंट भी होगा। मैंने आज आपसे एक मशीन खरीदा और मैं आपको पैसे दूंगा दो साल के बाद सिक्स लाख रुपीस, तो देखा जाए तो मैं आपको जो दो साल के बाद सिक्स लाख रुपीस दूंगा उसमें मैं मशीन का भी पैसा दे रहा हूं और दो साल पेमेंट जो डेफर कर रहा हूं उसका मैं इंटरेस्ट भी दे रहा हूं। तो मुझे उसमें से इंटरेस्ट कंपोनेंट निकालना पड़ेगा, अलग करना पड़ेगा उसको, उसका अकाउंटिंग मैं बाद में सिखाऊंगा। तो मान लो इंटरेस्ट मैंने हटाया और मैंने देखा कि इसका कैश प्राइस इक्विवेलेंट जो है वो फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड है, तो मैं PPE को दिखाऊंगा फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड में। तो मेरा अभी क्या दिखेगा, PPE account five lakh fifty thousand to payable five lakh fifty thousand दिखेगा। और वो जो पेएबल फाइव लाख फिफ्टी थाउजेंड है उस पर हर साल इंटरेस्ट चढ़ के वो पेएबल छह लाख हो जाएगा, दो साल में इंटरेस्ट चढ़ के, और फिर पेएबल टू बैंक करके हम सिक्स लाख रुपीज एंड में चुका देंगे। यानी कैश प्राइस इक्विवेलेंट में PPE दिखाया जाता है। अब एक और कंसेप्ट है इनिशियली एक्सचेंज ऑफ एसेट्स। मान लीजिए मैंने आपसे एक मशीन खरीदा है, मैंने आपको कैश दिया होता तो जितना कैश देता उतने का मैं रिकॉग्नाइज कर देता। मान लो मैं आपको फाइव लाख कैश दे रहा हूं तो फाइव लाख में मैं रिकॉग्नाइज कर दूंगा, बात खत्म। लेकिन मैं क्या कर रहा हूं पता है, मैं आपसे मशीन खरीद रहा हूं और बदले में मैं आपको कैश नहीं दे रहा, बदले में मैं आपको अपना कोई एक लैंड दे रहा हूं। एक्सचेंज ऑफ एसेट्स वाला कंसेप्ट आ गया। तो आप मेरी बात सुनो, मैं आपसे क्या कर रहा हूं, मशीन खरीद रहा हूं और बदले में मैं आपको कैश पांच लाख रुपए देता तो फाइव लाख रुपीस का मैं दिखा देता मशीन, पर मैं बदले में आपको दे रहा हूं लैंड। तो मैं ये देखूंगा कि जो लैंड मैं आपको दे रहा हूं उसकी कितनी वैल्यू हुई, तो कंसीडरेशन है। यानी अल्टीमेटली इनिशियली कॉस्ट मॉडल है। कॉस्ट मॉडल मतलब जितना आपने कंसीडरेशन दिया उतने में आप PPE दिखाओ। तो मैं अगर आपको लैंड दे रहा हूं तो मैं देखूंगा कि लैंड का कितना कंसीडरेशन मुझे मार्केट में मिलता। तो मुझे पता चला कि लैंड मुझे मार्केट में फेयर वैल्यू उसको बेचने पर फाइव लाख मिल जाता। तो सोचो मैं ऐसा भी तो कर सकता था, मार्केट में लैंड को बेच देता, फाइव लाख रुपीस मेरे पास आ जाता, आपको फाइव लाख देता, आपसे PPE ले लेता। मतलब अगर मैं आपसे कोई मशीन खरीद रहा हूं और बदले में मैं आपको लैंड दे रहा हूं तो मैं देखूंगा लैंड का फेयर वैल्यू कितना है, नहीं तो मेरा कॉस्ट लगा है। मुझे पता चला लैंड का फेयर वैल्यू फाइव लाख रुपीस है, तो मैं क्या करूंगा, PPE को फाइव लाख रुपीस में मेजर करूंगा। और इसी वजह से एक्सचेंज ऑफ एसेट्स में फर्स्ट प्रायोरिटी दिया जाता है fair value of the assets given up, ना कि fair value of the assets acquire. अगर मोर क्लियरली एविडेंट है तो अलग बात है, उसके बारे में अभी बात नहीं करेंगे। अदरवाइज आप ध्यान में रखो, एक्सचेंज ऑफ एसेट्स के मामले में हम क्या करते हैं, fair value of the assets given up को फर्स्ट प्रायोरिटी देते हैं। अगर उसका फेयर वैल्यू नहीं है डिटर्मिनेबल, तब हम fair value of the assets acquire को प्राथमिकता देते हैं, प्रायोरिटी देते हैं, बाद में देखेंगे। अब इसमें एक और कंसेप्ट भी है, कमर्शियल सब्सटेंस में अगर लैकिंग करे तो क्या करेंगे, तब हम carrying amount of the assets given up को प्रायोरिटी देते हैं, जिसके बारे में मैं बाद में समझाऊंगा। बस मैंने आपको ये समझाना था कि इनिशियल रिकॉग्निशन एक बार बस जस्ट मैं आपको एक बार गो थ्रू करके समझा दूं कि इनिशियल रिकॉग्निशन में होना क्या।
एक बार मैंने आपको समझा दिया यहाँ पर। अब सब्सिक्वेंट रिकॉग्निशन कैसे होगा आप खुद बताओ। तो सब्सिक्वेंट रिकॉग्निशन जो है वो थोड़ा सा हम रुक के पढ़ लेंगे। यहाँ पर सब्सिक्वेंटली क्या होगा, जो मैंने मशीन खरीदा है उस मशीन को हर साल मैं डेप्रिसिएशन करूंगा, उसकी यूजफुल लाइफ और सेल्वेज वैल्यू को ध्यान में रखते हुए। अगर अचानक से जरूरत पड़ी इंपेयरमेंट करने की, इंड एस 36 में पढ़ाऊंगा मैं, तो इंपेयरमेंट की जरूरत पड़ी तो हम इंपेयरमेंट भी करेंगे, वो भी करेंगे सब्सिक्वेंटली, चाहे कॉस्ट मॉडल हो चाहे रिवैल्यूएशन मॉडल हो। सब्सिक्वेंटली तो आपको क्या करना पड़ेगा, डेप्रिसिएशन करना ही पड़ेगा, इंपेयरमेंट करना ही पड़ेगा। और उसके बाद अगर आप रिवैल्यूएशन मॉडल फॉलो कर रहे हो तो फ्रीक्वेंसी ऑफ रिवैल्यूएशन चेक करेंगे, वो मैं बाद में पढ़ाऊंगा। उसके हिसाब से हम उसकी फेयर वैल्यू डिटरमाइन करेंगे, उसकी हम फेयर वैल्यू डिटरमाइन करेंगे और फेयर वैल्यू डिटरमाइन करके उतने में हम जितना फेयर वैल्यू गेन या लॉस हुआ है उस हिसाब से हम उसको एडजस्ट करेंगे। अब फेयर वैल्यू में और रिकवरेबल अमाउंट में भी फर्क है। अब ये समझ जाओ, रिवैल्यूएशन मॉडल में हम कैरिंग अमाउंट को फेयर वैल्यू से कंपेयर करते हैं, बट आगे जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तब पता चलेगा कि जब इंपेयरमेंट करते हो ना तो वहां पर कैरिंग अमाउंट को फेयर वैल्यू से कंपेयर नहीं करते, कैरिंग अमाउंट को रिकवरेबल अमाउंट से कंपेयर करते हैं। मैं छोटी छोटी चीजें, इन सब चीजें क्यों आपको बता दे रहा हूँ, क्योंकि मैं मान रहा हूँ आप रिपीटर्स हो, आपको थोड़ा बहुत आइडिया होगा, इसलिए मैं छोटी छोटी चीजें आपको बता दे रहा हूँ। चलो अब कोई दिक्कत नहीं है। अब हमने ये समझा इनिशियली तो कॉस्ट में होगा, सब्सिक्वेंट के बारे में मैं आपसे बाद में बात कर लूंगा। अब इनिशियली कॉस्ट मतलब कॉस्ट प्राइस क्या होगा, क्या होगा हमारा PPE का कॉस्ट प्राइस, क्या प्राइस में मेजर करेंगे, तो उसके लिए हमें ये देखना है कि अल्टीमेटली उसका कॉस्ट कितना लगा। मान लो मैं इसके लिए भी एग्जांपल ले रहा हूँ। मान लो मैंने क्या किया, मैंने चाइना से एक मशीन मंगवाया। आप बोलोगे सर चाइना से क्यों मंगा रहे हो, हटाओ उसे, चलो ठीक है। पाकिस्तान से मंगाया, आप बोलोगे वो तो और बेकार जगह, उसे भी हटाओ, ठीक है। हम मंगाएंगे अमेरिका से। मैंने अमेरिका से एक मशीन मंगाया जिसकी रुपी वैल्यू इक्विवेलेंट है मान लो टेन लाख रुपीस। तो परचेज प्राइस कितना हो गया मेरा, टेन लाख रुपीस मेरा। मान लो मैं एग्जांपल ऐसे करके समझा दे रहा हूं, मतलब कॉस्ट कितना होगा मेरा PPE का परचेज प्राइस लग गया अमेरिका से मंगवाने में टेन लाख रुपीस। अब इंपोर्ट करूंगा तो इंपोर्ट ड्यूटी लगेगा ना, अमेरिका से इंडिया पहुंचने पर इंपोर्ट ड्यूटी ले लिया सरकार ने। सरकार ने इस पे इंपोर्ट ड्यूटी बोला कि तूने बाहर से मंगाया, इंडिया से भी मंगा सकता था, तुझे तो मैं नहीं छोड़ूंगा, तीन लाख रुपए, थ्री लाख रुपए उन्होंने इंपोर्ट ड्यूटी ले लिया मेरे। तो बताओ मेरा टेन लाख रुपीस तो पहले लग गया अमेरिका में, इंपोर्ट ड्यूटी मैंने थ्री लाख रुपीस दे दिया, ये थर्टीन लाख रुपीस मेरा लग गया, ये मेरा कॉस्ट प्राइस है। इसके अलावा कुछ टैक्सेस भी लग गए, अगर वो टैक्सेस रिफंडेबल है तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो आप ऐड नहीं करोगे क्योंकि रिफंडेबल है, मिल जाएगा आपको। अगर वो नॉन रिफंडेबल है, मान लो पचास हजार रुपए लग गए, फिफ्टी थाउजेंड, अगर वो नॉन रिफंडेबल है तो वो भी ऐड हो जाएगा। और आपको कोई भी प्रकार का ट्रेड डिस्काउंट दिया गया, मान लो परचेज प्राइस में आपको ट्रेड डिस्काउंट मिल गया ten percent, ten percent on purchase price में आपको वन लाख रुपीस का डिस्काउंट दे दिया, तो नेट प्राइस आपका टेन लाख लगा ही नहीं अमेरिका में, वो अमेरिकन सप्लायर जो आप पे तरस खा के उसने टेन लाख की जगह आपसे नाइन लाख ही लिया, तो वन लाख का अगर वो आपको डिस्काउंट देगा तो वन लाख माइनस होगा, क्योंकि नेट प्राइस तो आपका टेन लाख लगा ही नहीं, वन लाख आपको डिस्काउंट मिल गया, नाइन लाख लगा लगा आपका, तो उतना ही आपका लिया जाएगा यहाँ पर। लेकिन ध्यान रहे कैश डिस्काउंट कभी भी इसमें एडजस्ट नहीं, क्योंकि कैश डिस्काउंट आपको कब मिलता है, जब आप जितना टाइम पीरियड दिया गया पेमेंट करने के लिए उससे बहुत पहले आप पेमेंट कर दे हो, या मशीन रेडी नहीं हुआ और आपने पहले पेमेंट कर दिया, तो कैश डिस्काउंट ध्यान रहे कभी भी आपका माइनस नहीं होगा। ट्रेड डिस्काउंट माइनस होगा, अभी मैं एग्जाम के लिए इतना याद दिला दे रहा हूं, ध्यान रहे ट्रेड डिस्काउंट माइनस होगा, कहीं पर लिख देना कॉपी में, मैंने कहा ना एक छोटी डायरी, छोटी डायरी में लिख देना ट्रेड डिस्काउंट माइनस होगा परचेज प्राइस निकालते समय, पर कैश डिस्काउंट माइनस नहीं होगा, ये ध्यान में रखना, ठीक है, डन, ये हमने समझ लिया। फिर जो भी डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट है, जैसे कैसे कॉस्ट है, अब अमेरिका से मैं अपने घर मंगाऊंगा, मान लो मैं रहता हूँ मुंबई में, तो मैं मुंबई में अपने घर मंगाऊंगा, इंडिया से भी ट्रांसपोर्ट होके वो मुंबई तक आएगा, और वहां पर भी कुछ कुछ, अ, एम्प्लॉय को भी मैंने लगाया, उनको भी पैसे दिए उसको मंगवाने का, कुछ हैंडलिंग वगैरह का चार्जेस वगैरह लग गया मेरा, है ना, तो वो सारे खर्चे भी तो एड ऑन हो गए। तो जो भी डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट है, कौन से कॉस्ट, जो एसेट को लोकेशन और कंडीशन में लाने के लिए लगा, यानी एसेट को अमेरिका से मुंबई तक लाने का जो भी खर्चा लगा लोकेशन में लाने का, ट्रक का भाड़ा हो गया होगा, रास्ते में आपका कुछ कुछ टैक्स हो गया होगा, कोई भी चीजें आपका लगा है उस एसेट को लोकेशन में लाने तक का, वो डायरेक्टली एक्सपेंसेस है। अगर आप उस एसेट को नहीं लाते तो वो खर्चा नहीं लगता, वो लगा क्यों, क्योंकि आप एसेट को लेके आ रहे हो अपने लोकेशन में, तो वो डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल एक्सपेंस है। हाँ, ऐसे खर्चे जो अवॉइडेबल है, जो हम चाहे तो अवॉइड कर सकते थे, वो इसमें इंक्लूड नहीं होता है। मतलब वो खर्चे वो तभी लग रहे क्योंकि आप एसेट को लोकेशन में लेके आ रहे हो, नहीं लाते तो नहीं लगते, तो वो खर्चे आपके ऐड होंगे, कि वो तभी लगे ना क्योंकि हम उसको लोकेशन में लेके आए, वो ऐड होंगे। इसके अलावा कंडीशन में भी लाना पड़ता है। कंडीशन में लाने के लिए पता है क्या करना होता है, मुझे एक साइट को पूरा प्रिपेयर करना था, क्योंकि वो बड़ा सारा प्लांट था, वो किस साइट में बैठता हमारे फैक्ट्री के अंदर, तो प्लांट को कंडीशन में लाने के लिए मैंने क्या किया, साइट प्रिपरेशन कराया, उसमें कुछ खोदा खोदी किया, बहुत कुछ किया, साइट प्रिपरेशन कराया, उसके बाद उसमें फिटिंग किया, और फिटिंग करने पर हमारा कुछ कुछ टेस्टिंग करवाया, तो टेस्टिंग करने का भी खर्चा लगा, क्योंकि जब तक टेस्टिंग नहीं करेंगे तब तक पता नहीं चलेगा वो रेडी फॉर यूज हुआ है कि नहीं हुआ। यानी कुल मिला के कहने का मतलब वो सारे खर्चे कैपिटलाइज होते हैं, ऐड होते हैं कॉस्ट में, जब तक आपका वो एसेट रेडी फॉर यूज ना हो जाए। वंस एसेट आपका रेडी फॉर यूज हो जाएगा, उसके बाद खर्चे ऐड होना बंद हो जाएंगे, उसके बाद खर्चे कैपिटलाइज होना बंद हो जाएंगे। यानी कंडीशन में लाने के लिए मैंने अगर साइट प्रिपरेशन वगैरह को कुछ कुछ खर्चा किया है, है ना, टेस्टिंग वगैरह का कुछ खर्चा किया, तो वो भी कैपिटलाइज होगा। इसके अलावा एक और चीज लिख लो आप अपने छोटी सी डायरी में, जो मैंने कहा है प्रोफेशनल फी जो है वो हमेशा कैपिटलाइज होगा, क्योंकि प्रोफेशनल फी हमें मदद करता है सही डिसीजन लेने में कौन सा मशीनरी हमें लेना चाहिए, वो भी मशीनरी से रिलेटेड ही खर्चा है। तो इसलिए कोई भी प्रकार का प्रोफेशनल फी अगर आपने पे किया है तो लिख लो कहीं पर, वो भी कैपिटलाइज होगा। मैंने दो बातें कही मेनली, कैश डिस्काउंट आपका एडजस्ट नहीं होगा, ट्रेड डिस्काउंट एडजस्ट होगा, और प्रोफेशनल फी भी कैपिटलाइज होगा। ये चीज आप ध्यान में रखना।
इसके अलावा लास्ट एक और चीज, जैसे कि मान लो फॉर एग्जांपल मैंने बड़ा सारा प्लांट बैठाया, ठीक है, बड़ा सारा प्लांट बैठाया, अब उसकी यूजफुल, यूजफुल लाइफ मुझे पता है पांच साल की है, और पांच साल के बाद उस प्लांट को जैसे मैंने बैठाया था ना, अंदर खर्चे लगे, कैपिटलाइज भी किया, उसे बाद में उखाड़ना भी पड़ेगा, और उखाड़ने के भी खर्चे, डिसमेंटल करने के भी खर्चे। जैसे आप देखो टावर वगैरह बड़ी बड़ी बिल्डिंग में बैठाया जाता है, तो टावर वगैरह बैठाने का भी खर्चा लगता है, तो उखाड़ने का भी खर्चा लगता है, डिसमेंटल करने का भी खर्चा लगता है। तो जो डिसमेंटल करने का खर्चा लगेगा, मान लो आज नहीं लगेगा डिसमेंटल करने का खर्चा, दस साल के बाद लगेगा, पता चला दस साल के बाद डिसमेंटल का खर्चा लगेगा वन लाख रुपीस। कितना लगेगा? वन लाख रुपीस डिसमेंटल का खर्चा लगेगा दस साल के बाद। तो क्या हम वन लाख रुपीस पूरा कैपिटलाइज कर दे? नहीं, वो तो दस साल के बाद लगेगा, तो उसको प्रेजेंट वैल्यू में हम कैपिटलाइज करते हैं। ये कंसेप्ट जब मैं प्रैक्टिकल एग्जांपल आपको कराऊंगा, है ना, क्वेश्चन कराऊंगा सीधा, तो उसमें आपको मैं समझा दूंगा ये कंसेप्ट कि कैसे प्रेजेंट वैल्यू में लाएंगे, फिर कैसे उस पर इंटरेस्ट चढ़ाएंगे, वो सारी चीजें मैं बाद में समझा दूंगा। बस अभी इतना समझो। और इसके पीछे करने का कारण भी ये कि आप सोचो, अगर मैं अभी कुछ भी ना करूं, जो डिसमेंटलिंग का खर्चा मेरा दस साल के बाद लगेगा वन लाख रुपीस, अगर मैं उसको कुछ भी ना करूं अभी, तो बाद में टेन ईयर्स के बाद जब वन लाख लगेगा तो सीधा उस पार्टिकुलर ईयर में वन लाख रुपीस पीएनएल में चार्ज करना पड़ेगा, जो कि कहीं ना कहीं सही नहीं है, क्योंकि उस मशीन को हम टेन ईयर्स यूज करेंगे तभी तो डिसमेंटल करना पड़ेगा। और इसी वजह से उस मशीनरी का जो भी डिसमेंटल का खर्चा वो स्प्रेड होना चाहिए दस सालों में। और इसी वजह से स्टैंडर्ड ने क्या कहा कि आप क्या करो, आप उसका प्रेजेंट वैल्यू जो है वो PPE के अंदर डाल दो, कैपिटलाइज कर दो। उससे क्या फायदा होगा, वो अमाउंट अपने PPE में डाला और ओवर द पीरियड डेप्रिसिएशन के थ्रू वो अमाउंट भी डेप्रिशिएट हो जाएगा, वो अमाउंट भी राइट ऑफ हो जाएगा पीएनएल में दस सालों में डेप्रिसिएशन के थ्रू। और इसलिए प्रेजेंट वैल्यू डिसमेंटलिंग का जो है वो भी हम क्या करते हैं, कैपिटलाइज कर देते हैं, ताकि वो ओवर द पीरियड डेप्रिशिएट हो जाए, दस सालों में उसका इफेक्ट जाए, ना कि एक सालों में उसका इफेक्ट जाए। ये मैंने आपको एकदम अच्छे से क्लियर करवा दिया। इस पे कुछ कुछ इंटरेस्ट चढ़ेगा वो बाद में मैं आपको सिखाऊंगा। तो बोलो आपको ये समझ में आया? हाँ सर, एकदम अच्छे से आपने क्लियर करवा दिया। Purchase price, import duty, non refundable taxes add होगा, ट्रेड डिस्काउंट आपका माइनस होगा, लेकिन कैश डिस्काउंट माइनस नहीं होगा, ठीक है। और डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल खर्चा, जो भी डायरेक्ट एक्सपेंसेस है एसेट को लोकेशन और कंडीशन में लाने के लिए, किस टाइप के, to be capable of operating in the manner intended by the management, यानी मैनेजमेंट जिस मैनर में उसे ऑपरेट करना चाहता है उस मैनर में आने के लिए जितने भी खर्चे कैपिटलाइज होगा। मान लो मैंने एक बस खरीदा है, पर वो बस में बुक्स की, उस बस में मैं बुक्स की शॉप बनवाऊंगा, तो मैंने बस खरीदा, उसका खर्चा कैपिटलाइज होगा। फिर उसके अंदर को मैं बदलूंगा ना उसका इंटीरियर, ताकि उसमें बुक्स का सेल्फ वगैरह बना सकूं। तो जब तक वो बुक्स रखने लायक बस ना बन जाए तब तक वो सारे खर्चे जो होंगे वो मेरे कैपिटलाइज होंगे, क्योंकि जिस पर्पस के लिए मैं उसे यूज करना चाहता हूं उस पर्पस के लिए रेडी करने के लिए जितने मेरे खर्चे वो कैपिटलाइज।
वो कैपिटलाइज होगा, ये ध्यान में रखना। और ध्यान है डिसमेंटलिंग करने का जो भी खर्चा फ्यूचर में लगेगा उसका प्रेजेंट वैल्यू हम क्या करेंगे, कैपिटलाइज करेंगे। बताओ यहाँ तक क्लियर है क्या? PPE का क्या क्या कॉस्ट आएगा समझ में आ गया? जी हाँ समझ में आ गया। अब यहाँ पर देखो वही डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल खर्चे की कुछ कुछ एग्जाम्पल दिए, मैंने कहा और भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ ये होंगे, पर यहाँ पर कुछ कुछ एग्जाम्पल दिया हुआ है, जैसे प्रोफेशनल फी, टेस्टिंग करने का खर्चा, अब इंस्टॉलेशन वगैरह या असेंबली करने का खर्चा लगेगा, डिलीवरी या हैंडलिंग कॉस्ट, कुरियर चार्ज वगैरह लग जाता है आपका, है ना, साइट प्रिपरेशन करने का खर्चा। अगर आप खुद से कंस्ट्रक्ट कर रहे हो PPE को, खुद से बना रहे हो PPE को, तो एम्प्लॉय वगैरह ने जो कारीगर वगैरह जो जिन्होंने बनाया है ना, तो उनका भी खर्चा, यानी मशीन को बनाने का कुछ भी खर्चा पड़ा, या आपने मशीन खरीदा ही है लेकिन अब उसको वापस से रेडी करना है आपको, तो आपने कुछ एम्प्लॉय को लगाया उस मशीन को रेडी करने के लिए, तो डायरेक्ट एक्सपेंसेस ही तो है। तो मशीन को रेडी फॉर यूज करने के लिए जो भी खर्चे लगे आपके, एम्प्लॉय के खर्चे लगे, जो भी खर्चे लगे, वो सारे के सारे आपके क्या होंगे, कैपिटलाइज होंगे। एक बार मुझे फटाफट से कमेंट करके बता दो सर, एक बार अच्छे से बता दो कि कॉस्ट ऑफ PPE समझ में आ गया क्या। और निश्चिंत रहो, मैं इसकी रिकॉर्डिंग भी आज ही दे दूंगा, Ind As 16 की मैं रिकॉर्डिंग भी दे दूंगा, ऑडियो क्लिप जिसमें मैं सारी चीजें आपको एक बार गो थ्रू करवा दूंगा, वो सुन लोगे चलते फिरते कभी भी, तो फिर आपका सब रिकॉल हो जाएगा जो जो आपको मैंने पढ़ाया है ना। बताओ एकदम अच्छे से, बताओ एकदम अच्छे से, समझ में अगर आ गया तो हम आगे बढ़ते फिर, अगर समझ में आ गया तो हम आगे बढ़ते फिर, बोलो अगर समझ में आया तो ये आगे बढ़ते, अदरवाइज नहीं बढ़ेंगे। मैं थोड़ा सा आपको अब समझाऊंगा, कुछ कुछ एग्जाम्पल्स करवा के समझा दूंगा मैं थोड़ा सा, थोड़ा सा कंसेप्ट समझाऊंगा, थ्योरी अभी नहीं, थोड़ा सा कंसेप्ट समझाऊंगा, मेरे क्लास नोट से समझा दूंगा। बोलो एकदम अच्छे से समझ में आ गया यहाँ तक जो पढ़ा है? अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, डेफिनेशन ऑफ PPE समझा अच्छे से, बेयरर प्लांट के बारे में हल्का सा बताया था, और PPE के कॉस्ट में क्या क्या चीजें इंक्लूड होगी वही बताया मैंने अभी, और कुछ भी ज्यादा नहीं बताया। समझ में आ रहा है ना, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? एक बार मुझे बता दो। मजा नहीं आ रहा तो फिर पढ़ाने का कोई मतलब ही नहीं है। आप लोगों को मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा, बस मुझे इतना बताओ, बस मुझे इतना बता दो, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। मक्खन लग रहा है ना अभी तक जो भी पढ़ा है, जो भी पढ़ा है अभी तक मक्खन लग रहा है कि नहीं लग रहा है, एक बार बता दो मुझे। चलो अब मैं कुछ कुछ कंसेप्ट, एक तो ये हमारा मेन नोट्स हो, मेन नोट्स हो गया, क्लास नोट्स भी आपको गूगल ड्राइव में मिल जाएगी। जैसे कि हमारा फास्टर बैच है, जहां जरूरत पड़ेगी वहां मैं लिख के समझाऊंगा, जहां जरूरत नहीं पड़ेगी वहां पर मैं लिख के नहीं समझाऊंगा, मैं सीधा आपको समझाऊंगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर मैं सबसे पहले ये बताना चाहता हूँ कि जैसे मैंने आपको बोला था PPE जो वो इनिशियली मेजर होगा कॉस्ट मॉडल में, सिर्फ कॉस्ट मॉडल में PPE इनिशियली मेजर होगा, कोई कंसेप्ट नहीं फेयर वैल्यू का, इनिशियली इनिशियली फेयर वैल्यू का कोई कंसेप्ट नहीं है। हाँ, सबसेक्वेंटली यानी at the end of each reporting period आप PPE को या तो कॉस्ट मॉडल में मेजर कर सकते हो या रिवैल्यूएशन मॉडल में मेजर कर सकते हो सबसेक्वेंटली, पर इनिशियली तो सिर्फ कॉस्ट मॉडल ही होगा। तो मैंने कॉस्ट मॉडल और रिवैल्यूएशन मॉडल दोनों का मैंने कंसेप्ट आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगा यहाँ पर। तो देखो आप मेरी बात सुनो, आपने मान लो फर्स्ट अप्रैल 2001 को आपने प्राइस पे किया टू एक्वायर PPE 5 लाख रुपीस का, ठीक है, और आपका फेयर वैल्यू जो है मान लो उस दिन या लेटर ऑन जो भी डेट है आपका फेयर वैल्यू जो है वो फोर लाख एटी थाउजेंड, नहीं फर्स्ट अप्रैल नहीं, इसको मैं फर्स्ट अक्टूबर बना देता हूँ, चलो फर्स्ट अप्रैल ही रहने देता हूँ, और यहाँ पर भी ये फर्स्ट अप्रैल का ही मैं रख देता हूँ। देखो आपने 5 लाख रुपीस में एक PPE खरीदा, इतना 5 लाख रुपीस आपने पे किया, लेकिन उस दिन उसकी फेयर वैल्यू 4,80,000 थी फर्स्ट अप्रैल को। क्या मुझे फेयर वैल्यू से कोई मतलब है? इनिशियली मुझे कोई मतलब नहीं है फेयर वैल्यू से। इनिशियली मैं क्या प्राइस दे रहा हूं उससे मुझे मतलब है। मैंने 5 लाख रुपीस प्राइस दिया तो मैं क्या दिखाऊंगा? PPE अकाउंट 5 लाख का दिखाऊंगा टू बैंक 5 लाख, यानी मशीनरी टू बैंक, या फिर आप PPE टू बैंक लिखो, PPE टू बैंक 5 लाख दिखा दूंगा, जितना मैंने कॉस्ट लगा मेरा 5 लाख दिखा दिया। अब मान लो इसकी यूजफुल लाइफ 5 साल की, देखो यूजफुल लाइफ अलग होता है, इकोनॉमिक लाइफ अलग होता है। मान लो PPE की इकोनॉमिक लाइफ 10 साल है, 10 ईयर्स है, मुझे उससे मतलब नहीं, मैं ये देखूंगा कि मैं उसे कितने साल यूज करूं। वो यूजफुल लाइफ के हिसाब से हम डेप्रिसिएशन करते हैं। हाँ, अगर हमारे इकोनॉमिक लाइफ से कम है यूजफुल लाइफ तो ऐसा सिचुएशन में कुछ सेल्वेज वैल्यू भी रहेगा, तो सेल्वेज वैल्यू को एडजस्ट करके बाकी का बचा हुआ हम डेप्रिसिएशन करते हैं। मान लो इसकी लाइफ भी 5 साल है, इकोनॉमिक लाइफ यूजफुल लाइफ भी 5 साल है, मान लो यहाँ पर तो 5 ईयर्स की यूजफुल लाइफ है। अगर 5 लाख का PPE है और straight line method of depreciation आप करोगे तो सबसेक्वेंटली आप क्या करोगे? सबसेक्वेंटली ऑब्वियसली बात है आप डेप्रिसिएशन करोगे, कितने का? 5 लाख 5 सालों में, यानी एक साल का डेप्रिसिएशन क्या होगा? डेप्रिसिएशन टू PPE 1 लाख होगा आपका, बस बात खत्म। डेप्रिसिएशन टू PPE 1 लाख होगा। अब ईयर एंड में 31 मार्च 2002 को फेयर वैल्यू 5,85,000 है, पर मेरा कैरिंग अमाउंट कितना है? मेरा कैरिंग अमाउंट 31 मार्च 2002 को कितना है? 4 लाख है। कैसे आया? 5 लाख मेरा PPE था और मैंने 1 लाख का डेप्रिसिएशन चार्ज किया तो 4 लाख मेरा, मेरा कैरिंग अमाउंट आया, लेकिन फेयर वैल्यू उस दिन 5,85,000। तो बताओ हम क्या 4 लाख की वैल्यू को 5,85,000 में पहुंचाएंगे? मैं कहूंगा नहीं पहुंचाएंगे। क्यों? क्योंकि हम कॉस्ट मॉडल फॉलो कर रहे हैं। अगर सबसेक्वेंटली भी आप कॉस्ट मॉडल फॉलो कर रहे हो, क्योंकि वो तो आपकी चॉइस है, अलग-अलग एंटिटी को अलग-अलग चॉइस मिलेगी, जो अपना जो चॉइस है ले सकता है। अगर सबसेक्वेंटली मेरी चॉइस है मैं कॉस्ट मॉडल लगाना चाहता हूं तो फेयर वैल्यू को मैं नजरअंदाज करूंगा। अगर सबसेक्वेंटली मेरी चॉइस है कि मैं रिवैल्यूएशन मॉडल लगाना चाहता हूं तब मैं फेयर वैल्यू को कंसिडर करूंगा। पर यह ध्यान में रखना, सबसेक्वेंटली सबसे पहले तो आप डेप्रिसिएशन चार्ज करोगे, इंपेयरमेंट कुछ होना है तो वो भी करोगे, उसके बाद अगर आप रिवैल्यूएशन मॉडल फॉलो करते हो तो आप फेयर वैल्यू से कंपेयर करोगे। तो यहां पर जबकि हम कॉस्ट मॉडल फॉलो कर रहे हैं तो हमने इग्नोर किया फेयर वैल्यू को, कोई इसका ट्रीटमेंट नहीं होगा। अब देखो दूसरा, मान लो दूसरी एंटिटी है जो रिवैल्यूएशन मॉडल लगा रही है, ये इसको अक्टूबर से हटा के अप्रैल बनाना, फर्स्ट अप्रैल, ये भी फर्स्ट अप्रैल। देखो फर्स्ट अप्रैल को मैंने फाइव लाख रुपीस पे किया, फेयर वैल्यू था फोर लाख एटी थाउजेंड। मैं रिवैल्यूएशन मॉडल फॉलो कर रहा हूँ तो क्या मैं फेयर वैल्यू में दिखा सकता हूँ? नहीं, इनिशियली तो अलाउड ही नहीं है। इनिशियली मैं कॉस्ट में दिखाऊंगा five lakh, PPE to bank five lakh मैं कॉस्ट में ही दिखाऊंगा इनिशियली। तो मैंने PPE to bank five lakh cost में ही दिखाया इनिशियली। अब सब्सिक्वेंटली तो मैं रिवैल्यूएशन मॉडल लगा सकता हूँ, जी हाँ, पर फिर भी पहले आप डेप्रिसिएशन करोगे। भले आप बोलोगे कि सर अभी तो हमारा फेयर वैल्यू ज़्यादा है, हम क्यों डेप्रिसिएशन लगाए? नहीं, करना ही पड़ेगा आपको। पहले आपको डेप्रिसिएशन चार्ज करना ही पड़ेगा। पहले डेप्रिसिएशन होगा, इंपायरमेंट होगा, फिर लास्ट में आप जो भी करोगे रिवैल्यूएशन वो कर सकते हो। तो यहाँ पर पहले हमने क्या किया, डेप्रिसिएशन चार्ज किया, कितने का, वन लाख रुपीस का। अब मेरा कैरिंग अमाउंट कितना है, फोर लाख का है। फाइव लाख में से वन लाख चार्ज हो गया, फोर लाख रुपीस का है। अब इस दिन फेयर वैल्यू आ गया five lakh eighty five thousand. मैं बढ़ा सकता हूँ, फोर लाख की कैरिंग अमाउंट को फेयर वैल्यू में मेजर करना है तो कितना बढ़ा, one lakh eighty five thousand बढ़ा। तो मैं पीपी को one lakh eighty five thousand से डेबिट कर दूंगा, बढ़ा दूंगा और बाकी का बचा हुआ रिवैल्यूएशन गेन दिखा दूंगा। अब मुद्दा ये है कि रिवैल्यूएशन गेन कहाँ जाता है, ओसीआई में जाएगा कि पीएनएल में जाएगा, ये मैं आपको समझा दूंगा, टेंशन की कोई बात नहीं। ये रिवैल्यूएशन गेन कहाँ जाएगा मैं समझा दूंगा। ये फायदा हुआ आपका, क्योंकि आपका एसेट फेयर वैल्यू में दिखाने की वजह से आपको गेन मिला है, रिवैल्यूएशन गेन one lakh eighty five thousand. तो बस मैं अभी इतना समझाना चाहता हूँ कि अगर आपका रिवैल्यूएशन लॉस आता है ना तो वो पीएनएल में चार्ज होगा। स्टैंडर्ड बोलता है रिवैल्यूएशन लॉस हुआ है पीएनएल में चार्ज कर। स्टैंडर्ड बोलता है अगर रिवैल्यूएशन गेन हुआ है तो तुझे हम पीएन, पीएनएल में क्रेडिट करने को नहीं देंगे। भेदभाव हो रहा है, हाँ भेदभाव हो रहा है, हम पीएनएल में क्रेडिट करने को नहीं देंगे। क्यों नहीं देंगे? क्योंकि वो अभी तक अनरियलाइज्ड है, वो प्रॉफिट रियलाइज नहीं हुआ। क्योंकि कहाँ रियल में मशीन को बेच रहे हो, बस अब रिवैल्यूएशन मॉडल ही तो लगा रहे हो, क्या पता मशीन को आप खुद ही पांच साल कंज्यूम करके खा के खत्म कर दोगे, आपको तो कभी फेयर वैल्यू का फायदा मिलेगा ही नहीं। फिर तो सोचो ना, एक मशीन है वो फाइव लाख की है, उसकी फेयर वैल्यू बीस लाख हो गई, मैंने पांच साल यूज करके खत्म कर दिया, तो मुझे कहाँ कुछ बेनिफिट मिला। तो इसलिए स्टैंडर्ड बोलता है कि आपका जब बेचने पर अगर प्रॉफिट होता है तो पीएनएल में दिखाने को अलाउ करते हैं, बट जबकि आप ये रिवैल्यूएशन मॉडल लगा रहे हो, ठीक है, आप वैल्यू दिखाओ पीपी का ज्यादा, पर इससे रिलेटेड जो भी गेन है वो अनरियलाइज गेन है, वो रियलाइज नहीं हुआ है, और इसलिए हम आपको इसे पीएनएल में दिखाने को नहीं देंगे। तो कहाँ दिखा सकते हो? अदर कंप्रहेंसिव इनकम में आप दिखा सकते हो। मतलब दोनों तरफ से मारा जा रहा है, अगर घाटा हुआ तो पीएनएल में चार्ज करना पड़ेगा और अगर फायदा हुआ तो ओसीआई में क्रेडिट करना पड़ेगा। तो इसलिए अब देखो मैं आपको एक्सट्रैक्ट दे रहा हूं स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल का भी और बैलेंस शीट का भी। तो आप मेरी बात सुनिए, यहाँ पर एक्सट्रैक्ट में थोड़ी सी कमी रह गई है मेरे ख्याल से, यस थोड़ी सी कमी रह गई। जो हमारा स्टेटमेंट ऑफ पीएल है, ठीक है, इसमें आपका डेप्रीशिएशन भी तो आएगा, ठीक है, डेप्रीशिएशन भी आएगा। चलो हम मान के चले ये profit for the year after depreciation, हम मान के चले स्टेटमेंट ऑफ पीएल देखो ये, क्योंकि प्रॉफिट आएगा डेप्रिसिएशन वगैरह चार्ज करने के बाद ही तो आएगा। ये मेरा पचास लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ है, डेप्रिसिएशन वगैरह तो सब पीएनएल में चार्ज होगा, वो डेप्रिसिएशन चार्ज करने के बाद मेरा पचास लाख रुपए होगा, फिफ्टी लाख रुपए। फिर मैं बाद में अदर कंप्रहेंसिव इनकम अलग से हेड बनाऊंगा, यानी स्टेटमेंट ऑफ पीएल मैं आपको दिखा देता हूँ, एक बार दिखा देता हूँ, एक सेकंड लगेगा। ये देखो स्टेटमेंट ऑफ पीएल कैसे बनेगा आपका, डिवीजन टू ऑफ शेड्यूल थ्री के हिसाब से। रेवेन्यू दिखाओगे, अदर इनकम दिखाओगे, एक्सपेंस सारा खर्चा दिखाओगे, फिर प्रॉफिट फॉर द ईयर आएगा आपका। प्रॉफिट फॉर द ईयर आने के बाद फिर आप अदर कंप्रहेंसिव इनकम उसी के नीचे अलग से दिखाओगे, अदर कंप्रहेंसिव इनकम और प्रॉफिट फॉर द ईयर और अदर कंप्रहेंसिव इनकम दोनों मिला के टोटल कंप्रहेंसिव इनकम होगा। ये दोनों मिला के अदर कंप्रहेंसिव इनकम और ये दोनों मिला के आपका टोटल कंप्रहेंसिव इनकम होगा, ध्यान रखना। यानी अच्छा ये टोटल अदर कंप्रहेंसिव इनकम ही लिखा है और ये प्रॉफिट और ये दोनों मिला के टोटल कंप्रहेंसिव इनकम, यानी पीएनएल में कितना प्रॉफिट कमाया और अदर कंप्रहेंसिव इनकम में कितना प्रॉफिट कमाया, दोनों मिला के टोटल कंप्रहेंसिव इनकम दिखाया जाता है। यानी यूजर को बताया जाता है कि जो भी अदर कंप्रहेंसिव इनकम के आइटम है उसे आप अभी प्रॉफिट मत मानो, ये कहीं ना कहीं अनरियलाइज है। हाँ आप इनको प्रॉफिट मान सकते हो, इसलिए सेग्रीगेशन किया जाता है। मतलब हम खुल के बताएंगे यूजर को, देख जो पीएनएल में आइटम्स दिख रहे हैं वो रियलाइज है कहीं ना कहीं, जो ओसीआई के आइटम्स है वो कहीं ना कहीं रियलाइज नहीं है, वो है तो प्रॉफिट पर उसके लिए तू ज्यादा खुश मत हो, क्या पता तेरा वो रियलाइज होगा भी या नहीं होगा, इसलिए अलग से ओसीआई में दिखाया जाता है। तो वही आप देखो यहाँ पर मैंने वही किया है, यहाँ पर हम स्टेटमेंट ऑफ पीएल के नीचे अदर कंप्रहेंसिव इनकम के हेड में हम दिखाएंगे रिवॉल्यूशन गेन कितने का, वन लाख एटी फाइव। बात खत्म। बैलेंस शीट में क्या आएगा, बैलेंस शीट में ऑब्वियस सी बात है आपका जो रिवैल्यूएशन सरप्लस है वो one lakh eighty five thousand आ जाएगा, मतलब जो पीएल का फायदा ये तो अल्टीमेटली बैलेंस शीट में रिटेन अर्निंग में जाएगा। बैलेंस शीट में ये जो नेट प्रॉफिट है ये कहाँ जाएगा, रिटेन अर्निंग में जाएगा। बाद में कोई डिविडेंड भी दोगे तो रिटेन अर्निंग से एडजस्ट होगा अदर इक्विटी में। और जो आपका रिवैल्यूएशन गेन है वो आप अलग से दिखाओगे, वो रिटेन अर्निंग में नहीं जाता है, ये रिवैल्यूएशन गेन अलग से रिवैल्यूएशन सरप्लस में जाता है। और ये दोनों अदर इक्विटी के ही आइटम, ये दो ही तो आइटम होते हैं इक्विटी में, share capital other equity. Other equity के अंदर रिटेन अर्निंग अलग होगा, रिटेन अर्निंग को आप कहीं ना कहीं फ्री रिजर्व मान सकते हो, ये आपका देखा जाए तो फ्री रिजर्व है, इसे आप डिविडेंड वगैरह जो देना है दो, ये आपका फ्री रिजर्व नहीं है, नॉट ए फ्री रिजर्व, ध्यान रहे ये आपका रिवैल्यूएशन सरप्लस फ्री रिजर्व नहीं है। तो बोलो एक बार ये समझ में आया? जी हाँ सर समझ में आ गया कि जो भी आपका पीएनएल होता है, प्रॉफिट होता है, वो आपका रिटेन अर्निंग में जाता है, और जो भी आपका रिवैल्यूएशन सरप्लस वगैरह होता है वो अदर इक्विटी में अलग हेड में जाता है, रिटेन अर्निंग में नहीं जाता, रिवैल्यूएशन सरप्लस करके या कोई दूसरा हेड करके वैसे आपका जाएगा। ये मैंने अलग से दिखा दिया। तो मैंने आपको यहाँ पर ये समझा दिया कि कॉस्ट मॉडल लगाओगे कैसे, रिवैल्यूएशन मॉडल कैसे लगाओगे। हाँ इसमें मैंने इंपेयरमेंट यूज नहीं किया अभी तक, इंपेयरमेंट भी अगर होता तो डेप्रिसिएशन के बाद आप इंपेयरमेंट करते हो, और इंपेयरमेंट हमेशा पीएनएल में जाता है। इंपेयरमेंट कैसे निकाला जाएगा वो इंडस थर्टी सिक्स में आप सीखोगे आप।
डन। अब मैं आपको एक्सचेंज ऑफ एसेट समझा देना चाहता हूँ। ये थोड़ा सा टफ तो कुछ नहीं है, सिंपल लगेगा, पर फिर भी मैं आपको समझाऊंगा एग्जाम्पल के साथ एक्सचेंज ऑफ एसेट्स। बोलो आप रेडी हो या नहीं हो? एक्सचेंज ऑफ एसेट्स, मैंने आपको एक्सचेंज ऑफ एसेट्स में क्या कहा, यहां पर भी मैं इनिशियल रिकॉग्निशन की बात कर रहा हूं कहीं ना कहीं। एक्सचेंज ऑफ एसेट्स कब होता है? इनिशियली तो होता है। मैं आपसे एसेट्स खरीद रहा हूं, बदले में अपना एसेट्स दे रहा हूं, ये मेरा इनिशियल रिकॉग्निशन है कि सबसेक्वेंट है? अरे पहली बार रिकॉग्निशन हो रहा है, देखा जाए तो एक एसेट बेच रहा हूं और एक एसेट खरीद रहा हूं, है ना। तो एक्सचेंज ऑफ एसेट समझ जाओ, ये कहीं ना कहीं इनिशियल रिकॉग्निशन ही है। तो मैं क्या अब स्टार्ट कर सकता हूं एक्सचेंज ऑफ एसेट्स, मुझे बता दो कमेंट करके। अभी तक सबको समझ में आया? बोलो ये समझ में आया? बाकी तो क्वेश्चन करके और क्लियर हो जाएगा। अभी खोपड़ी में गया है ना एकदम अच्छे से जो मैंने समझाया। अभी एक्सचेंज ऑफ एसेट्स अच्छे से समझ लो, बहुत सारे क्वेश्चंस इसके एक्सचेंज ऑफ एसेट्स वगैरह के भी क्वेश्चंस है, वो एग्जाम में पूछे भी जाते हैं, तो ये अच्छे से समझ लो। बोलो समझ में आया कि नहीं आया? नॉन स्टॉप हम एक घंटा से पढ़ रहे हैं अभी, एंड आई थिंक आपको समझ में आ रहा है सब कुछ, मजा आ रहा है। एंड मजा आ रहा है तो जरूर से लाइक कीजिएगा ताकि मुझे पता चले आपको पढ़ के मजा आ रहा है। चलो I think you are ready. हम ज्यादा समय नष्ट नहीं करते क्योंकि हमें वन थर्टी आवर्स में पूरा खत्म करना है। अच्छा तो देखो एक्सचेंज ऑफ एसेट्स की अब हम बात करते हैं। मान लो मेरे पास एक मशीनरी पड़ा हुआ है जिसकी carrying amount fifteen lakh rupees. Carrying amount मतलब ये बैलेंस शीट में दिख रहा है, ये बैलेंस शीट में फिफ्टीन लाख रुपीस का दिख रहा है। मैंने बिल्डिंग एक्वायर किया in exchange of machinery and paid additional rupees three lakh. मतलब मैंने मशीनरी को दे दिया जो मेरे पास था, उसके बदले में मैंने क्या किया, बिल्डिंग खरीदा और बदले में मैंने मशीनरी दे दिया और कैश भी थ्री लाख रुपीस दे दिया मैंने। मेरा मशीनरी का fair value twenty five lakh rupees है, मेरा लैंड एंड बिल्डिंग का fair value thirty lakh rupees है। मैं इसको मिटा रहा हूँ एक बार। सबसे पहले तो आप मुझे बताओ कि मेरे पास क्या आया, क्या आया मेरे पास, मैंने क्या खरीदा? मशीनरी तो मेरे ऑलरेडी बैलेंस शीट में है। मेरे पास आया क्या, मैंने बिल्डिंग एक्वायर किया, तो बिल्डिंग भी आपका PPE है। चलो मैं बिल्डिंग लिख देता हूँ, मैंने बिल्डिंग खरीदा तो बिल्डिंग मेरा डेबिट होगा, बिल्डिंग मेरा बैलेंस शीट में जाएगा। किस आइटम में, किस वैल्यू में जाएगा? मैंने आपको ये समझा, एक्सचेंज ऑफ एसेट्स में आप फर्स्ट प्रायोरिटी दोगे fair value of the assets given up, second priority जाएगा fair value of the assets, और कमर्शियल सब्सटेंस बाद में समझाऊंगा मैं आपको। तो आप यहां पर देखो, मैं बिल्डिंग जो मैंने एक्वायर किया है उसको मैं मेजर करूंगा at fair value of assets given up. मैंने क्या गिवन अप किया है? मैंने दिया है मशीनरी और तीन लाख रुपया कैश। तो मैंने क्या गिवन अप किया? मैंने मशीनरी दिया जिसका fair value twenty five lakh rupees, मैंने मशीनरी दिया जिसका fair value twenty five lakh rupees है और मैंने कैश दिया थ्री लाख रुपीस।
यानी डेबिट कितने का होगा, 28 लाख रुपीस डेबिट होगा। यानी मशीनरी जो है वो मैं कितने का दिखाऊंगा, 28 लाख रुपीस का दिखाऊंगा, मतलब fair value of the assets given up. Assets मैंने दो चीज दिया, मशीनरी दिया और कैश दिया। मशीनरी 25 लाख का फेयर वैल्यू है और कैश का तो फेयर वैल्यू वही होगा, तो 25 प्लस 3 28 लाख रुपीस का मैंने बिल्डिंग दिखा दिया। अब चलो डन। अब मैं क्या करूंगा, अब जो मेरा गया उसे डी रिकॉग्नाइज करूंगा। मेरा क्या गया, मेरा जो मशीनरी हुआ करता था वो चला गया, तो टू मशीनरी में दिखाऊंगा। मेरा जो मशीनरी हुआ करता था वो मेरा चला गया, है ना, तो मशीनरी गया मेरा और मेरा कैश गया, दो चीज गया मेरा। मशीनरी कितने का दिखाऊं मैं, फेयर वैल्यू गया क्या मेरा 25 लाख दिखाऊं क्या, रुको जरा। अरे भाई जो मेरे बुक्स में वैल्यू रिकॉर्डेड है वही तो मैं डी रिकॉग्नाइज करूंगा। मेरे बुक्स में वैल्यू रिकॉर्डेड है 15 लाख रुपीस, तो मैं 15 लाख ही तो डी रिकॉग्नाइज करूंगा, है ना। और मैंने कैश दे दिया 3 लाख का, बाकी का बचा हुआ मेरा प्रॉफिट है, बाकी का बचा हुआ मेरा प्रॉफिट है, पीएनएल में जाएगा कितना, 10 लाख रुपीस। ये भी मैं आपको समझा दूंगा हो क्या रहा है। आप ये समझो आपने क्या दिया, आपने मशीनरी जो है वो बेचा है, देखा जाए तो 15 लाख की मशीनरी कैरिंग अमाउंट थी, इसकी फेयर वैल्यू 25 लाख है। तो कहीं ना कहीं पहले ये समझ लो कि आपने मशीनरी को बेचा है और बेचने पर आपका प्रॉफिट कितना दिख रहा है, 10 लाख, वही तो 10 लाख यहाँ पर दिख रहा है। मैं चाहता तो इसकी दो एंट्री अलग-अलग से भी करके आपको समझाता। मैं पहले बोलता मैंने मशीनरी बेचा है, तो मैं क्या करूंगा, मशीनरी को क्रेडिट करूंगा, कितने का, 15 लाख की मशीनरी मैंने बेची है, ठीक है, और 15 लाख की मशीनरी मैंने बेची है कितने में, फेयर वैल्यू में 25 लाख रुपीस में मैंने बेची है, और मैं पीएनएल में दिखा दूंगा 10 लाख रुपीस। ये मैंने एक एंट्री पास की। उसके बाद में मैं बोलूँगा कि अब मैंने क्या किया, अब मैंने खरीद लिया अपना लैंड एंड बिल्डिंग। तो लैंड एंड बिल्डिंग मैंने कितने में खरीदा, मैं बोलूँगा 28 लाख में लैंड एंड बिल्डिंग खरीदा। पैसे एक तो मशीनरी से जो है 25 लाख वो दे दिए, और दूसरा और बैंक से 3 लाख रुपये और दे दिए। ये जरूरत नहीं, बस मैं आपको समझाना चाहता हूँ, आप तोड़ तोड़ के ऐसे कर सकते हो, पर एग्जाम में ऐसे मत करना। आप बस सिंपल सी बात ये समझो, जो आपके पास आया है उसे आप दिखाओगे fair value of assets given up में, इसे आप दिखाओगे fair value of assets given up, unless fair value of assets acquire clearly evident हो तो अलग बात है। आप fair value of assets given up, given up क्या है, मशीनरी दिया और कैश दिया, ये मशीनरी दे दिया और ये कैश दे दिया, फेयर वैल्यू ऑफ मशीनरी और कैश दिया, इतने का दिखा दिया। अब मैं मशीनरी जो डी रिकॉग्नाइज करूंगा, ये डी रिकॉग्नाइज करूंगा ना मैं, ये कैरिंग अमाउंट में तो डी रिकॉग्नाइज होगा। अरे जितने का रिकॉग्नाइज है उतना ही तो डी रिकॉग्नाइज करोगे, उससे ज्यादा कैसे करोगे? इतना ही बुक्स में रिकॉग्नाइज है तो इतना ही डी रिकॉग्नाइज करोगे। इतना मैंने डी रिकॉग्नाइज कर दिया, कैश मेरा 3 लाख गया, ये भी मैंने डी रिकॉग्नाइज कर दिया, बचा हुआ मेरा पीएनएल में चला गया। अब यहां पर मत बोलना कि अनरियलाइज प्रॉफिट, ये रियलाइज हो गया क्योंकि आपने मशीनरी को बेच डाला है, देखा जाए तो मशीनरी का प्रॉफिट रियलाइज हो गया, ये पीएनएल में जाएगा। आप बैलेंस शीट में अदर इनकम में दिखाओगे, रेवेन्यू में नहीं दिखाओगे, अदर इनकम में दिखाओगे profit on sale of machinery, है ना, टेन लाख रुपीज का आप दिखा दोगे। तो बोलो ये एंट्री क्या एकदम अच्छे से मक्खन की तरह क्लियर हो गया? बिल्डिंग की फेयर वैल्यू नहीं लेंगे, बिल्डिंग की फेयर वैल्यू क्यों लेंगे, कोई काम नहीं इसका, नहीं लेंगे इसकी फेयर वैल्यू, क्योंकि हम fair value of the assets acquire का कंसेप्ट नहीं लगा रहे। पहला प्रायोरिटी हम देते हैं fair value of the assets given up को, है ना। अगर fair value of the assets acquire होता तो इसका कोई काम होता, इसकी फेयर वैल्यू नहीं लेंगे। और याद है मैंने बताया था इनिशियली रिवैल्यूएशन मॉडल का कोई कंसेप्ट नहीं है, इससे प्रूफ होता है सबसेक्वेंटली तो रिवैल्यूएशन मॉडल का कंसेप्ट है, इनिशियली तो रिवैल्यूएशन मॉडल का कोई कंसेप्ट ही नहीं है, तो ये क्यों आएगा? अगर रिवैल्यूएशन मॉडल लगाते तब तो ये थर्टी लाख में मेजर कर सकते थे ना, पर इनिशियली रिवैल्यूएशन मॉडल का कोई कंसेप्ट ही नहीं है, वो तो सबसेक्वेंटली है। हाँ सबसेक्वेंटली इसकी फेयर वैल्यू थर्टी लाख हुई तो हम थर्टी लाख तक पहुंचा सकते हैं। डन। तो आप ये समझो फर्स्ट प्रेफरेंस क्या दोगे, fair value of assets given up. Done, ये हमने समझ लिया एकदम अच्छी तरीके से। क्लियर है आप लोगों को सभी को? नहीं ये रिवाइज नहीं चल रहा तनीषा जी, बैच चल रहा हमारा फास्टर बैच, आप pratik jagati डॉट कॉम से ले सकते हो। आज की क्लास यूट्यूब में, कल से सॉफ्टवेयर में चलेगी। चलो तो आई थिंक आपको ये पूरा क्लियर है, मैं बैलेंस शीट वगैरह भी समझाऊंगा नहीं, यही आपके लिए काम का है एग्जाम के लिए, इससे आपका काम बन जाएगा, क्योंकि मुझे थोड़ा सा टाइम भी बचाना है, क्वेश्चंस भी कराने हैं मुझे। चलो तो आई थिंक आपको ये मैंने समझा दिया, एंड ये इम्पेयरमेंट लॉस भी मैं आपको भी समझा सकता हूँ रिवैल्यूएशन का, पर अभी इसकी जरूरत नहीं, इम्पेयरमेंट पढ़ने पर ये समझ लेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। अब मुझे आपको एक कंसेप्ट समझाना, रिप्लेसमेंट पार्ट वाला, रिप्लेसमेंट पार्ट वाला मुझे कंसेप्ट समझाना। बोलो ये तो समझ में आ गया एकदम अच्छे से, एक्सचेंज ऑफ एसेट्स एकदम अच्छे से क्लियर हो गया, बस उसमें कमर्शियल सब्सटेंस है वो थ्योरी में मैं बाद में बता दूंगा, ठीक है। अब मुझे आपको समझाना है क्या पता है, छोटे छोटे एक रिप्लेसमेंट पार्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इसको स्टार देना। रिप्लेसमेंट पार्ट मैं आपको बहुत अच्छे से समझाऊँ, उससे पहले मैं आपको ये बता दूं, जैसे आपको पता है स्पेयर पार्ट्स होते हैं, बहुत सारे छोटे छोटे स्पेयर पार्ट्स भी होते हैं मशीनरी वगैरह में, इक्विपमेंट वगैरह में यूज होते हैं, स्टैंड बाय इक्विपमेंट भी होते हैं, सर्विसिंग इक्विपमेंट भी होता है। तो ये सारे जो आइटम होते हैं स्पेयर पार्ट्स वगैरह, ये भी अगर डेफिनेशन ऑफ PPE को मीट करें ना, आप उसे PPE मान सकते हो। मतलब आप मुझसे पूछोगे सर एक माचिस की तिल्ली है, क्या वो PPE हो सकती है? मेरे पास सामने एक छोटा सा एक बक्कल जैसा पिन पड़ा हुआ है, है ना, क्या ये PPE हो सकता है? जी हाँ, ये PPE कब हो सकता है? ये टेंजिबल आइटम है, हाँ, अगर ये हेल्ड फॉर यूज है इन द प्रोडक्शन और supply of goods and services, या फिर मान लो एक स्पेयर पार्ट्स ही है ये, है ना, और ये टेंजिबल आइटम है, ये मोर देन वन पीरियड के लिए यूज होगा, ये आपके बिजनेस पे, फैक्ट्री में या ऑफिस में यूज होने वाला है, तो ये अगर डेफिनेशन ऑफ PPE को मीट कर जाएगा तो ये भी PPE हो सकता है। हाँ जी, ये भी PPE हो सकता है। तो उसकी छोटा या बड़ा भेदभाव नहीं है यहाँ पर, है ना। आप उसकी साइज को देखते हुए ये मत कहना कि ये PPE होगा कि इन्वेंट्री होगा, जरूरी नहीं है। मतलब कोई भी आइटम PPE हो सकता है, कोई भी आइटम अगर वो डेफिनेशन ऑफ PPE को मीट करेगा वो PPE हो सकता है। आप बोलोगे नहीं सर ये more than one period use नहीं होगा, ये डेफिनेशन ऑफ PPE को मीट नहीं करेगा आपका, ये more than one period use नहीं होने वाला आपका, ठीक है। तो ठीक है, तब इसे क्या मानेंगे, इन्वेंट्री मानेंगे। मतलब आज के बाद जो भी स्पेयर पार्ट्स हैं, छोटे छोटे स्पेयर पार्ट्स वगैरह होते हैं, आप पहले ये देखना कि क्या वो डेफिनेशन ऑफ PPE को मीट कर रहा है। अगर हाँ वो मीट कर रहा है तब तो Ind AS 16 प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट ही मानोगे, अगर वो मीट नहीं कर रहा है तो आप उसे इन्वेंट्री मानोगे। डन, समझ में आ गया एकदम अच्छे से। ये कोई काम का नहीं है, मैं अभी कटवा दे रहा हूँ, कोई काम का नहीं है, ठीक है, क्योंकि अभी हमारी रेगुलर क्लास या डिटेल फास्ट ट्रैक क्लास चल नहीं रही है, तो जो एकदम काम का नहीं, जिसका एग्जाम से कोई रेलेवेंस नहीं, वो मैं पढ़ा के क्यों समय नष्ट करूँ। तो अभी कोई ये मत बोलना सर आपने ये टॉपिक तो क्यों काम का नहीं है, आपने क्यों नहीं पढ़ाया। भाई ये फास्ट ट्रैक फास्टर बैच चल रहा है 130 आवर्स वाला, अगर कोई बच्चा अभी कंफ्यूज है तो भी क्लियर करते हैं, तो ये फास्टर बैच चल रहा है। और यहाँ पर मैं बहुत सारी चीजें जो इरेलीवेंट है वो नहीं पढ़ाने वाला, पहली क्लास में बता देता हूँ आगे, ताकि बार बार बताना ना पड़े, आगे हमारा समय नष्ट ना हो, ठीक है। मैं कटवा दे रहा हूँ ये। अब रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस में बस आपको ये ध्यान में रखना है, ये जो day to day repairs and maintenance है, इससे एसेट की कोई वैल्यू, कोई लाइफ वगैरह एनहांस नहीं होती है। तो जो भी रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस होता है, डे टू डे सर्विसिंग वगैरह, जैसे आप बाइक, बाइक खरीदते हो, कभी मोबिल चेंज करवाते हो, कभी कुछ टाइट करवाते हो, ब्रेक शू चेंज करवाते हो, छोटी छोटी चीजें आप करवाते हो, हल्का फुल्का रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस कराते हो, ये कहाँ जाएगा, ये पीएनएल, ये रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस का खर्चा ऑब्वियसली बात है पीएनएल में जाएगा। इसके पीछे का एक और लॉजिक है, क्योंकि हम वो सारे खर्चे तब तक ही कैपिटलाइज करते हैं जब तक वो रेडी फॉर यूज ना हो जाए। Once assets gets ready for its intended use, उसके बाद के जो खर्चे हैं वो कैपिटलाइज तो ऐसे भी नहीं होंगे, वो कहाँ जाएंगे, पीएनएल में जाएंगे। सिंपल सी बात है, वो पीएनएल में जाएंगे, इसलिए रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस के खर्चे पीएनएल में जाते हैं। बट रुक जाओ जरा, रिप्लेसमेंट पार्ट का एक कंसेप्ट आने वाला है। ये रिप्लेसमेंट पार्ट का जो कंसेप्ट है ये अलग ही चीज है। ये जो कंसेप्ट आने वाला है ये कहेगा कि कुछ कुछ ऐसे मामले में आप कैपिटलाइज कर सकते हो। कैसे कर सकते हो, ये रिप्लेसमेंट पार्ट और मेजर इंस्पेक्शन, ये दोनों सेम ही कंसेप्ट है। इसमें से एक सिखा दूंगा तो आपका काम बन जाएगा। तो अभी मैं कुछ कुछ कंसेप्ट अभी फटाफट से साथों साथ आपको सिखा देता हूं, उसके बाद मैं क्वेश्चंस भी करवाऊंगा आप लोग। डन। तो चलो ठीक है, रिप्लेसमेंट पार्ट अभी हम अच्छे से समझते हैं, एकदम अच्छे से समझ में समझते हैं हम रिप्लेसमेंट पार्ट को। एक बार रुक जाओ, एक बार रुक जाओ, मैं कुछ कुछ चीजें मिटा देता हूँ। चलो जी, ध्यान देना एकदम अच्छे से। मैं बस एक कैलकुलेटर अपना कहाँ रख दिया, मैं मंगवा लेता हूँ, मुझे कैलकुलेटर की आवश्यकता पड़ेगी। एक सेकंड लगेगा, फिर मैं ये रिप्लेसमेंट वाला कंसेप्ट समझाता हूँ। रिप्लेसमेंट पार्ट, और ये जो भी फाइल है आपको एक सिंगल फाइल आपको गूगल ड्राइव में मिल जाएगी, तो उसके लिए आप निश्चिंत रहिए।
चलो जी छोड़ो, नहीं उठा रहे, कर लेंगे यहाँ से। देखिए रिप्लेसमेंट पार्ट अब मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ। मान लो फर्स्ट अप्रैल 2005 को आपने कार खरीदा है फाइव लाख रुपीस में और आपकी इसकी लाइफ है टेन ईयर्स की, ठीक है, लाइफ इसकी है टेन ईयर्स की। अब मेरी बात सुनो, मान लो क्या हुआ, चार साल बीत गए, आफ्टर फोर ईयर्स, क्या अब चार सालों में इसको डेप्रिसिएशन नहीं किया होगा आपने? किया होगा। अगर टेन ईयर्स की लाइफ है, फाइव लाख इसकी कार की वैल्यू है, मान लो आपने इसे इकट्ठा ही डेप्रिसिएशन किया, हर साल टेन परसेंट डेप्रिसिएशन किया, तो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज आप हर साल इसकी डेप्रिसिएशन करोगे, तो चार सालों में डेप्रिसिएशन कितना हो जाएगा, टू लाख रुपीज हो जाएगा। मतलब फाइव लाख रुपीज की कार है, उसमें आपने इसकी लाइफ को टेन ईयर्स पकड़ा और आपने फिफ्टी थाउजेंड फिफ्टी थाउजेंड करके चार सालों में टू लाख रुपीज डेप्रिसिएशन कर दिया। आज इसकी कैरिंग अमाउंट कितनी है, थ्री लाख रुपीज। डन। अब क्या हुआ पता है, चार साल के बाद आपने टायर आपका खराब हो गया, पूरा का पूरा, आपका पूरा का पूरा टायर आपका खराब हो गया। अब आप नया टायर लगाना चाहते हो और नया टायर रिप्लेस करने का खर्चा है नाइन्टी थाउजेंड रुपीज। तो पहली बात क्या, ये नया टायर रिपेयर एंड मेंटेनेंस है नहीं, रिपेयर एंड मेंटेनेंस तो नहीं है नया टायर, नया टायर लगाया आपका, ये नया टायर आपकी वैल्यू को, लाइफ को एनहांस करेगा। कोई पुराने कार के साथ चलाओगे तो कार बर्बाद हो जाएगी, नया टायर लगाओगे तो लाइफ बढ़ जाएगी इसकी, है ना, मतलब या मेंटेन होगी लाइफ आपकी जो भी है। तो आप ये समझो ये रिप्लेसमेंट का खर्चा है। स्टैंडर्ड यहाँ पर पहले तो अलाउ नहीं करता था, अब स्टैंडर्ड अलाउ करता है। स्टैंडर्ड कहता है जो भी आपका नया टायर का रिप्लेसमेंट का खर्चा है ये कैपिटलाइज कर लो। तो ठीक है, स्टैंडर्ड ये कहा कि आपका कैरिंग अमाउंट जो है ये थ्री लाख रुपीस का है, आप रिप्लेसमेंट कॉस्ट जो आपका नया टायर का लगा ये आप नाइन्टी थाउजेंड कैपिटलाइज कर दो। मतलब बैंक से आपने नाइन्टी थाउजेंड रुपीज दिए हैं, बैंक से नाइन्टी थाउजेंड गए, आप उसे पीपी के अंदर ऐड कर दो, पीपी टू बैंक नाइन्टी थाउजेंड दिखा सकते हो आप। ये थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड आपका बन गया। अब मुद्दा एक ही चीज है यहाँ पर, एक ही चीज, आप मुझे बताओ आपकी कार जो है वो कितनी परसेंट डेप्रिसिएशन हुई है? हंड्रेड परसेंट कार थी, फोर्टी परसेंट डेप्रिसिएशन हुई है, सिक्सटी परसेंट आज की डेट में इसकी कैरिंग अमाउंट है। मतलब कहने का मतलब हमने कार को फोर्टी परसेंट डेप्रिशिएट किया, इसका मतलब कार के सभी पार्ट्स को भी हमने फोर्टी परसेंट डेप्रिसिएशन किया। अगर प्रतीक जगाती को फोर्टी परसेंट डेप्रिशिएट करो, मतलब प्रतीक जगाती के दिमाग को भी आप फोर्टी परसेंट डेप्रिशिएट करो, प्रतीक जगाती की आंखों को भी फोर्टी परसेंट डेप्रिशिएट करो, प्रतीक जगाती की जुबान को भी फोर्टी परसेंट डेप्रिशिएट करो, प्रतीक जगाती के दिल को भी फोर्टी परसेंट डेप्रिशिएट करो। ये लॉजिक आप, क्योंकि मैंने पूरे कार को फोर्टी परसेंट डेप्रिशिएट किया है, मतलब कार के टायर को भी कहीं ना कहीं फोर्टी परसेंट ही डेप्रिशिएट किया गया है, क्योंकि कार के अंदर बहुत सारे पार्ट्स हैं।
का स्टेयरिंग है, व्हील है, अलग अलग चीज़ है, टायर है, इंजन है, तो आप तो सभी को देखा जाए तो अलग अलग से तो आपने डेप्रिशिएट किया नहीं है। आगे हम पढ़ेंगे जहां पर स्टैंडर्ड बोलता है कि आप कंपोनेंट वाइज डेप्रिसिएशन करो, अलग अलग पार्ट्स को अलग अलग से डेप्रिशिएट करो, पर कितनी बार वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता है। तो हमने तो पूरे कार को ही डेप्रिशिएट किया टेन परसेंट करके। तो कार को अगर आपने चार सालों में फोर्टी परसेंट डेप्रिशिएट किया है तो मतलब कार के टायर को भी आपने फोर्टी परसेंट डेप्रिशिएट किया। तो देखा जाए तो जो पुराना कार का टायर है उसका सिक्सटी परसेंट वैल्यू स्टिल एग्जिस्ट करता है। अब पुराना टायर तो आपने निकाल के फेंक दिया है, तो क्या उसका जो सिक्सटी परसेंट वैल्यू पुराना टायर का वैल्यू इस कैरिंग अमाउंट के अंदर छिपा हुआ है, क्या उसको निकाल के डी रिकॉग्नाइज नहीं करना चाहिए? तो स्टैंडर्ड वही बोलता है, देख तू नया टायर तो लगा रहा है, नया टायर का वैल्यू मैं तुझे कैपिटलाइज करने को दे रहा हूं, लेकिन जो तेरा पुराना टायर है वो तो अब निकल जाएगा गाड़ी से। पुराना टायर तो फोर्टी परसेंट ही डेप्रिशिएट हुआ क्योंकि कार पूरा फोर्टी परसेंट डेप्रिशिएट हुआ है, तो जो पुराना टायर का सिक्सटी परसेंट वैल्यू है, जो भी वैल्यू है, उसको तुझे डी रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा, उसको तुझे डी रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। वो कैसे करेंगे? अब मुद्दा ये है कि हम ये पता नहीं कर पा रहे कि इस जो फाइव लाख की कार की वैल्यू है उसमें टायर की वैल्यू क्या थी, ये हम पता नहीं कर पा रहे। तो स्टैंडर्ड बोलता है कोई बात नहीं, तेरा जो आज का रिप्लेसमेंट वैल्यू है ना उसी को तुम मान ले, ओरिजिनल कॉस्ट में भी इतना ही है मान ले, बट उतना नहीं मान, प्रेजेंट वैल्यू में लेके जा, प्रेजेंट वैल्यू में लेके जाके फिर उतना मान, क्योंकि ये तो तेरा आज का वैल्यू है, है ना, ये तो तेरा चार साल के बाद इतना वैल्यू है, तो तू उस फाइव लाख में से इसी वैल्यू को पकड़ ले कि पुराना टायर का वैल्यू है, लेकिन तुझे डायरेक्ट ही नहीं लेने देना, तुझे डिस्काउंटिंग करके प्रेजेंट वैल्यू में लेके जाना। मतलब जो ये वैल्यू है, यानी कार के अंदर जो कार फाइव लाख की है, इसके अंदर जो टायर है, मैं मान के चलता हूँ नाइन्टी थाउजेंड का है, पर नाइन्टी थाउजेंड नहीं ले सकता, मैं प्रेजेंट वैल्यू में लूंगा। इन्फ्लेशन वगैरह ये सब भी तो होता है, तो इसलिए आप इसको डिस्काउंटिंग करोगे। मान लो डिस्काउंट रेट हमेशा आपको एग्जाम में दिया हुआ रहेगा फाइव परसेंट, यहाँ पर हमने लिया एग्जाम में हमेशा दिया हुआ रहेगा, नहीं दिया हुआ रहेगा तो एज्यूम कर लेना फाइव परसेंट। तो मैं क्या करूंगा, ये जो नाइन्टी थाउजेंड टायर मैंने रिप्लेस किया, मैं इसी को डीम मान लूंगा कि पुरानी टायर में इतनी वैल्यू का टायर था, पर प्रेजेंट वैल्यू में डिस्काउंटिंग कर। तो ये तो टू थाउजेंड नाइन का है, मुझे तो टू थाउजेंड फाइव का टायर का वैल्यू पता करना है, तो मैं नाइन्टी थाउजेंड को क्या करूंगा, प्रेजेंट वैल्यू में लेके जाऊंगा चार साल back, divided one point zero five equal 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 seven four zero four three, मैं सेवन फोर जीरो फोर जीरो मान लेता हूँ। तो मैं ये समझूंगा कि ये जो कार है इसके अंदर सेवन फोर जीरो फोर जीरो वैल्यू का क्या है, टायर का वैल्यू। अब यही वैल्यू जो है ये तो आपका टू थाउजेंड फाइव में था, प्रेजेंट वैल्यू में पुल करने के बाद सेवन फोर जीरो फोर जीरो आपका टू थाउजेंड फाइव में था। हमने तो पूरे कार को फोर्टी परसेंट डेप्रिशिएट किया है, मतलब इस सेवन फोर जीरो फोर जीरो को भी फोर्टी परसेंट डेप्रिशिएट किया हमने, है ना। तो सेवन फोर जीरो फोर जीरो मानते इसको तो फोर्टी परसेंट डेप्रिशिएट हो चुका होगा इसका।
इसका बचा हुआ इसका इसका माइनस फोर्टी परसेंट कर देता हूँ। Double triple four two four हम मान के चलते वैल्यू अभी भी बचा हुआ है, यानी मान के चलेंगे इस कैरिंग अमाउंट के अंदर ट्रिपल फोर टू फोर का वैल्यू बचा हुआ है। मैं इसको थोड़ा सा रफ में एक बार आपको दिखा देता हूँ, थोड़ा सा रफ में दिखा देता हूँ। मतलब मैं ये मान रहा हूँ कि जो मेरे फाइव लाख की कार की वैल्यू है, मैं मानो इसमें से टायर की वैल्यू है सेवन फोर जीरो फोर जीरो और बाकी rest of the car item की value four two five nine six zero, ठीक है। अब फोर्टी परसेंट इसमें डेप्रिशिएट हुआ, फोर्टी परसेंट इसमें भी डेप्रिशिएट हुआ, तो ये बना ट्रिपल फोर टू फोर और four two five nine six zero into point six forty पर टू ट्रिपल फाइव सेवन सिक्स। और अब इन दोनों को वैल्यू को प्लस करके देख लो, ट्रिपल फोर टू फोर, ये देख लो तीन लाख आएगा आपका। यानी मैं कहना चाहता हूँ कि तीन लाख रुपए के अंदर रेस्ट ऑफ द कार की कैरिंग अमाउंट ये है और हमारे टायर की कैरिंग अमाउंट ट्रिपल फोर टू फोर है। तो हम वही करेंगे, हम नाइन्टी थाउजेंड तो कैपिटलाइज कर देंगे, लेकिन ओल्ड टायर को हमें हटाना पड़ेगा, ट्रिपल फोर टू फोर का डी रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। जो वैल्यू आएगा वही हमारा कैरिंग अमाउंट, जो वैल्यू आएगा वही हमारा कैरिंग अमाउंट होगा। ये मैं बस आपको कंसेप्ट एग्जांपल के साथ समझाने की कोशिश कर रहा था। तो ये देखिए फाइनल आंसर हमारा कैसा होगा। कैरिंग अमाउंट हमारा थ्री लाख का है, इसमें नया टायर तो आपने नाइन्टी थाउजेंड का कैपिटलाइज कर दिया, पुराना टायर आप डी रिकॉग्नाइज करोगे। कैसे करोगे? पहले नाइन्टी थाउजेंड जो आपका है इसको पहले आप प्रेजेंट वैल्यू में लेके जाओ, one point zero five to the power four present value में आप लेके गए। डिस्काउंटिंग करना पड़ेगा क्योंकि इन्फ्लेशन वगैरह कुछ होता है, तो आप इसको डिस्काउंटिंग करके प्रेजेंट वैल्यू में लेके जाओ। अब आप समझो ये पुराना टायर का वैल्यू था जिसमें से माइनस कर दो फोर्टी परसेंट तो डेप्रिसिएशन पूरा कार हुआ ही है, तो माइनस फोर्टी परसेंट डेप्रिसिएशन कर दो, आपका वैल्यू आ जाएगा। अब देखो अब यहाँ पर इससे भी करवा के दिखा देता हूँ। Ninety thousand divided one point zero five, एक दो तीन चार, ये जो है इसमें से इंटू पॉइंट सिक्स कर दो, ट्रिपल फोर टू फोर या ट्रिपल फोर टू फाइव मायने नहीं रखता, ये आपका माइनस हो जाएगा। इतना हो गया, बस बात खत्म। तो अगर ये समझ में आ गया तो अब मैं आपको एक क्वेश्चन करवा दूंगा यहाँ पर ही, आपको पूरा क्लियर हो जाएगा रिप्लेसमेंट पर। इसका एक क्वेश्चन है वो एग्जाम में पूछा भी जाता है कितने बार, मैं साथ के साथ वो क्वेश्चन करवा देता हूँ आपको। आ जाइए अब एक बार, थोड़ा सा तेज जा रहा हूँ मैं, अगर ज़्यादा तेज लगे तो मुझे बता देना, पर थोड़ा सा तो तेज जाना पड़ेगा ना, ये कोई रेगुलर क्लास तो है नहीं, या डिटेल FASTRACK भी नहीं है, तो थोड़ा सा तो तेज जाना ही पड़ेगा। मैं तेज ही जाऊंगा आगे क्योंकि मुझे वन थर्टी आवर्स में पूरा ख़त्म करवाना है।
उधर ही था, इलस्ट्रेशन में था, मुझे याद नहीं आया। थर्टीन नहीं है, ट्वेल्व नहीं है, ये रहा। एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है, आराम से हो जाएगा। आप बता देना मुझे पर, हाँ कहीं पर भी लगे तो बता देना, ज़्यादा तेज हो रहा है, है ना, बता देना मुझे। देखो एम एस लिमिटेड, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। देखो एम एस लिमिटेड एक मशीनरी खरीदा हंड्रेड लाख रुपीस में, और इसको कंपोनेंट वाइज डेप्रिसिएशन नहीं किया इन्होंने, with no breakdown of the component parts, यानी पार्ट वाइज डेप्रिसिएशन नहीं किया, पूरा मशीनरी को डेप्रिसिएशन कर रहे हैं। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं सीधा कॉस्ट ऑफ मशीनरी हंड्रेड लाख, है ना, ये लिखा। लाइफ इसकी कितनी, टेन ईयर्स है। At the end of six year one of the major components जो कि टर्बाइन है उसे रिप्लेस करना पड़ेगा, है ना, और as further maintenance is uneconomical, आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। The remainder of the machine perfect है और ये आने वाले नेक्स्ट चार साल तक चलने वाली है। नया टर्बाइन का कॉस्ट दिया हुआ forty five lakh rupees, discount rate बता दिया फाइव परसेंट। तो अब मेरी बात सुनो, सबसे पहले कॉस्ट ऑफ मशीनरी इतना है, आप डेप्रिसिएशन करोगे फॉर सिक्स ईयर्स, कितना सिक्सटी परसेंट डेप्रिसिएशन हो जाएगा, क्योंकि कोई सेल्वेज वैल्यू नहीं है, लाइफ है टेन ईयर्स की, सिक्स ईयर्स बीत चुका है, तो सिक्स ईयर्स का डेप्रिसिएशन कितना आएगा, सिक्सटी लाख रुपीस आएगा। तो carrying amount at six year end forty lakh rupees होगा। ये आ गया हमारा फोर्टी लाख रुपीस, डन, ये हमने समझ लिया। अब इसमें हम क्या करेंगे, न्यू टर्बाइन जो आपने लगाया है वो आप क्या करोगे, forty five lakh rupees capitalise कर दो, कर दिया हमने। और जो पुराना टायर है, सॉरी पुराना ओल्ड टर्बाइन है, उसको आपको डी रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। वो कैसे करोगे आप देखो, तो आप नया टर्बाइन को पुराना टर्बाइन समझ लो, पर इसको आपको डिस्काउंट करना पड़ेगा वन पॉइंट जीरो फाइव से। कितने साल बैक लेके जाओगे, छः साल बैक लेके जाओगे, क्योंकि छः साल बीत चुके हैं, तभी तो ओरिजिनल वैल्यू पता कर पाओगे। तो छः साल बैक लेके जाएंगे। अब छः साल बैक लेके गए, ओरिजिनल वैल्यू पता चल गया ओल्ड टर्बाइन का क्या होगा एस्टिमेटेड। अब छः सालों का सिक्सटी परसेंट डेप्रिसिएशन, तो आपका ओल्ड टर्बाइन का वैल्यू आ जाएगा forty five lakh divided one point zero five, एक दो तीन चार पाँच छः, ये आया आपका। अब इसमें क्या करोगे, इसका सिक्सटी परसेंट डेप्रिसिएशन कर दोगे, इसका फोर्टी परसेंट ही आपके लिए काम का है, यानी one three four three one eight seven.
इतना वैल्यू आपको डी रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा। जो आंसर आया आपका वही 85 लाख माइनस 1343187, 7156813। बोलो समझ में आया एकदम अच्छे से? तो आपका रिप्लेसमेंट का कोई भी कंसेप्ट क्वेश्चन आएगा आराम से संभाल लोगे, कुछ नहीं, पहले कैरिंग अमाउंट पता किया, नया टरबाइन का value as it is capitalise कर दो और ओल्ड टरबाइन को पहले प्रेजेंट वैल्यू में लेके जाओ, फिर जितना साल बीता उतना डेप्रिसिएशन करो, आपका वैल्यू आ जाएगा, आपका रिवाइज कैरिंग अमाउंट आ गया। अब देखो, अब इसकी लाइफ कितनी बची हुई है, इन्होंने बोला आगे नेक्स्ट 4 साल तक चलेगा, इसकी रिमेनिंग लाइफ जो है वो 4 ईयर्स है। तो बताओ डेप्रीशिएशन सेवेंथ ईयर में कितना होगा, एक साल के बाद कितना होगा, 7156813 आपका, चलो ऐसे नहीं लिखता हूँ, कैरिंग अमाउंट आपका revise carrying amount at six year end आपका होगा 7156813। डेप्रीशिएशन आप लगाओगे सेवेंथ ईयर पे, एक साल के बाद ईयर एंड पे डेप्रीशिएशन लगाओगे आप, कितना लगाओगे, 7156813 डिवाइड बाय 4 ईयर्स, 4 साल ही तो रिमेनिंग बचे हैं। तो आप ये समझ लो हम डेप्रीशिएशन यानी यूजफुल लाइफ हम हर साल रिव्यू करते हैं, यूजफुल लाइफ हम क्या करेंगे, हर साल रिव्यू करेंगे और जितना यूजफुल लाइफ रहेगा उस हिसाब से आने वाले रिमेनिंग सालों में डेप्रीशिएशन होगा। तो सिक्स्थ ईयर के एंड में हमने रिव्यू किया कि लाइफ अब 4 साल ही बचेगी, तो seventh year, eighth year, ninth year, tenth year, चार, अच्छा ऐसे भी 4 साल ही था क्या, ऐसे भी 4 साल था, अगर ये कुछ और होता तो भी अलग बात है, ऐसे भी 4 साल ही था। तो 7156813 डिवाइडेड बाय 4 ईयर्स, 1789203। अगर मान लो 3 साल होता तो 3 सालों में डेप्रीशिएशन 1789203 आपका डेप्रीशिएशन होगा। Carrying amount seventh year end पे जो होगा हम निकाल लेना और वैल्यू यहाँ पर बैठा देना, जो भी वैल्यू आएगा ये आपका अगले साल का डेप्रीशिएशन। तो यहाँ पर रिप्लेसमेंट पार्ट मैंने अच्छे से समझा दिया। हाँ वैशाली जी और स्पीड बढ़ेगी अभी तो, पहली क्लास है ना, थोड़ा सा ले रहा हूँ, आगे और स्पीड बढ़ा दूंगा मैं, पर एक तरीके से बढ़ेगा स्पीड, ऐसे ऐसे बढ़ाऊंगा तो आप उड़ोगे हवा में, फिर तो मतलब ही क्या है, मतलब जहाँ लगेगा जितना लगेगा उतना मैं चलाऊंगा। अच्छा सही है ना अभी तक तो स्पीड ऐसा सही है, सही जा रहा है अभी तक? बताओ क्वेश्चंस वगैरह सबको सही हो रहा है एकदम अच्छे से, बोलो। अब मैं एक और क्वेश्चन आपको करवा सकता हूँ, डेट इज इलस्ट्रेशन 1 भी मैं आपको करवा सकता हूँ, डेफर्ड पेमेंट क्रेडिट इलस्ट्रेशन 1 ये भी मैं करवा सकता हूँ। यस ये रहा, यस परफेक्ट एकदम अच्छे से। चलो जी आ जाओ, इलस्ट्रेशन वन पे आ जाओ, इलस्ट्रेशन वन पे आ जाओ, फटाफट करना है हमें सब कुछ एकदम अच्छे से। देखो फर्स्ट अप्रैल 2001 को एक प्रॉपर्टी है वो सेल के लिए ऑफर की गई है टेन मिलियन में, with payment terms being three equal installments over a two year period. Payments are made on first April 2001, thirty first March 2002, thirty first March 2003। मतलब कहने का मतलब क्या, वन अप्रैल 2001 को मैं एक प्रॉपर्टी मुझे खरीदने को मिल रही है, मान लो, ठीक है, खरीदने को मिल रही है मुझे, और मुझे तीन बार पेमेंट करना है, वो भी दो सालों में। इसका मतलब क्या पता है, एक तो डाउन पेमेंट की तरह आज दे दूंगा जीरो ईयर में, एक दे दूंगा फर्स्ट ईयर में और एक दे दूंगा सेकंड ईयर में। तो बताओ क्या मैं पूरा का पूरा टेन मिलियन को कैश प्राइस इक्विवेलेंट मान लूं? नहीं मानूंगा मैं। Yes Rishabh ji, in case of important concepts मैं स्लो डाउन होऊंगा, मुझे पता है, मुझे आप लोग कुछ ही बोलो मैं तो करूंगा अपने हिसाब से, और मैं सारे जनरल पर्पस को ध्यान में रखते हुए, सारे बच्चे को ध्यान में रखते हुए पढ़ाऊंगा मैं आपको, ठीक है। तो आप टेंशन ना लो बिल्कुल, मेरे ऊपर छोड़ दो, कोई कुछ भी कहे मैं तो करूंगा अपनी, मैं सुनूंगा सबकी, चलाऊंगा अपनी, बस ये समझ लो आप। और मैं किसी का भी बुरा होने नहीं दूंगा, मैं किसी के इन्फ्लुएंस में नहीं आने वाला, मैं हाँ में हाँ मिला लूंगा पर किसी के इन्फ्लुएंस में नहीं आऊंगा। मैं आप सभी का भला ही चाहूंगा और मेरा पर्पस ये है कि आप सभी पास हो जाओ, तभी तो मुझे खुशी होगी, है ना। तो इसलिए आप टेंशन फ्री रहो, जगाती सर किसी की बातों में नहीं आने वाले, वो अपना ही करेंगे, आपकी हाँ में हाँ मिला भी लेंगे ना तो वो जनरल पर्पस के हिसाब से चलेंगे, स्पेसिफिक पर्पस के हिसाब से नहीं चलने वाले, ठीक है। तो आप टेंशन फ्री रहो एकदम अच्छे से। तो आप ये समझो मैं टेन मिलियन दूंगा रुपीज, पर मैं कैसे दूंगा पता है, आज जीरो ईयर में thirty three lakh thirty three thousand three hundred thirty three दूंगा, फर्स्ट ईयर में भी थर्टी थ्री लाख दूंगा, सेकेंड ईयर में भी थर्टी थ्री लाख समथिंग दूंगा मैं। तो आप बताओ मैं पूरा टेन लाख तो आज दे ही नहीं रहा, इसमें तो इंटरेस्ट कंपोनेंट भी है, तो मैं मशीनरी को कैश प्राइस इक्विवेलेंट में दिखा सकता हूँ, मैं दिखा ही नहीं सकता मैं। अब आगे क्या दिया हुआ इन्होंने data, implicit rate of interest दे दिया five point six percent, five point three six percent implicit interest rate दे दिया आपको। तो अब यहाँ पर मेरी बात सुनो, देखो एक मैं दूंगा जीरो ईयर में, एक मैं दूंगा फर्स्ट ईयर पे, एक मैं दूंगा सेकंड ईयर पे। ये जो जीरो ईयर में मैं दे रहा हूँ ना, इसमें कोई इंटरेस्ट कंपोनेंट नहीं, क्योंकि आज ही दे रहा हूँ। प्रॉब्लम क्या है, ये पैसा एक साल के बाद दे रहा हूँ, ये पैसा दो साल के बाद दे रहा हूँ, इस पे इंटरेस्ट कंपोनेंट है जिसको मुझे निकालना पड़ेगा, इसमें जो इंटरेस्ट कंपोनेंट है जिसको मुझे निकालना पड़ेगा, और इंटरेस्ट रेट इंप्लिसिट दे दिया फाइव पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट। तो मैं ये जो double three double three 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 है, इस पे से मैं क्या करूंगा, एक साल का फाइव पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट निकाल दूंगा। कैसे करोगे, double three double three double three ये जो है divided by one point zero five three six करोगे आप। फाइव पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट को निकालना है तो मैं बोलूंगा ये जो है ये हंड्रेड फाइव पॉइंट थ्री सिक्स है, ये देखा जाए तो इसमें one point zero five three six मैं पुल करके निकालूंगा। प्रेजेंट वैल्यू आपको आता है क्योंकि आप में से कोई भी एकदम फ्रेशर बच्चा नहीं है, है ना, तो प्रेजेंट वैल्यू आपको आता है, तो मैं प्रेजेंट वैल्यू में पुल करके इंटरेस्ट निकाल दूंगा। इसमें भी मैं प्रेजेंट वैल्यू में पुल करके इंटरेस्ट निकाल दूंगा, लेकिन इसको मैं दो बार पुल करूंगा क्योंकि ये सेकंड ईयर में, इसको मैं एक बार पुल करूंगा। तो इसको पुल करने पर ये प्रेजेंट वैल्यू आया और अल्टीमेटली मेरा कैश प्राइस इक्विवेलेंट आया 95 लाख रुपीस। तो यानी कहने का मतलब शुरुआत में मैं दिखाऊंगा कितना मशीनरी, मैं एंट्री क्या पास करूंगा, मैं चलो एक बार लिख देता हूं, मैं एंट्री पास करूंगा पीपी 95 लाख की दिखाऊंगा, मैं पीपी 95 लाख की दिखाऊंगा मैं, पर पैसे कितने दे रहा हूं, पैसे तो आज जीरो ईयर में एक इंस्टॉलमेंट दे रहा हूं, तो टू बैंक मेरा आएगा कितना, double three double three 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 three, बाकी का रिमेनिंग मेरा पेबल रहेगा। तो बाकी का पेबल ये अमाउंट नहीं रहेगा, ये वाला रहेगा प्रेजेंट वैल्यू वाला। तो बाकी का पेबल जो रहेगा three one six three seven double five plus three double zero two eight zero five, six one double six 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 seven भी लिख सकते हैं मैं आप। तो इससे आपका हो जाएगा पूरा 95 लाख रुपीस। तो ये मेरा पहला एंट्री होगा, यानी आप देख लो यहाँ पर मैंने लिखा है जीरो ईयर में मेरा एंट्री क्या होगा, पीपी में 95 लाख का दिखाऊंगा, बैंक में मैंने पैसे इतने दे दिए जीरो ईयर में, एक डाउन पेमेंट, और बाकी का मेरा पेबल रहेगा। अब ये जो पेबल है देखा जाए तो ये फाइनेंशियल लाइबिलिटी जो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में पढ़ाऊंगा मैं आपको, पेबल रिसीबल क्या होता है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होता है, पेबल फाइनेंशियल लाइबिलिटी है और रिसीबल फाइनेंशियल एसेट है, और फाइनेंशियल लाइबिलिटी वगैरह में इंटरेस्ट चढ़ता है ओवर द पीरियड, है ना। तो ये पेबल में क्या होगा, इंटरेस्ट चढ़ेगा ओवर द पीरियड। कौन से रेट से चढ़ेगा, जिस रेट से पुल किया उसी रेट से इंटरेस्ट चढ़ेगा। तो ये जो हमारा पेबल है बना हुआ, ठीक है, इस पेबल में मैं क्या करूंगा, इंटरेस्ट चढ़ाऊंगा। कैसे चढ़ाऊंगा, अब देखो मेरी बात, six one double six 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 seven, इस पे इंटरेस्ट चढ़ेगा कितना, five point three six percent अगले साल, into five point three six percent इतना इंटरेस्ट चढ़ेगा three three zero five double three. ये कैसे चढ़ेगा, पीएनएल में चार्ज होगा इतना और इतना लाइबिलिटी को बढ़ा देगा, तो three three zero five double three ये लाइबिलिटी को बढ़ा देगा। इसकी एंट्री क्या होगी, इंटरेस्ट एक्सपेंस जो कि पीएन में चार्ज होगा, टू पेबल हम दिखा देंगे three three zero five double three, ये हमने दिखा दिया। और फिर हम पेमेंट भी तो करेंगे, तो पेमेंट हम करेंगे कितना, पेमेंट तो हम double three double three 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 करेंगे, तो यानी इतना पेबल से चला जाएगा। यानी पहले ये फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में भी सीखोगे, यहाँ पर भी सीख रहे हो, मतलब इंटरेस्ट का खर्चा लाइबिलिटी को बढ़ाता है और पेमेंट करोगे तो लाइबिलिटी कम हो जाएगी। इंटरेस्ट का खर्चा, मेरा कोई लोन है, मैंने मान लो आपसे फाइव लाख रुपीस का लोन लिया है, तो इंटरेस्ट लोन को बढ़ाएगा और जब पेमेंट कर दूंगा तो लोन कम हो जाएगा। तो वही देखो, इंटरेस्ट मेरा लाइबिलिटी को बढ़ा रहा है, लाइबिलिटी को क्रेडिट कर रहा है, इंटरेस्ट लाइबिलिटी को बढ़ा रहा है, इंटरेस्ट एक्सपेंस टू पेबल, और पेमेंट जब करूंगा तो लाइबिलिटी घट जाएगा। तो इंटरेस्ट लाइबिलिटी को कैसे बढ़ाएगा, जो रेट है लोन पे लगा दो, मेरा पेबल ये है, इस पे मेरा रेट लग जाएगा 5.36%, ये इंटरेस्ट अमाउंट आ जाएगा और पेबल टू बैंक हो जाएगा कितना, जितना मैं पे करूंगा, जितना पे करूंगा उतना ही तो लाइबिलिटी कम होगा, पे तो मैं इतना ही कर रहा हूं हर साल।
पेबल टू बैंक हो गया। फिर अब अगले साल आपका जो बैलेंस अमाउंट होगा मतलब है ना, उस बैलेंस अमाउंट पे इंटरेस्ट चढ़ेगा और फिर पेबल टू बैंक हो जाएगा। उसका भी मैंने स्टेटमेंट यहाँ पर बना रखा है आप लोगों के लिए। देखो मेरा ओपनिंग लोन इतने का PPE था, पर मैंने डाउन पेमेंट तो इतना दे ही दिया, तो मेरा जीरो ईयर में ही मेरा लोन इतने का है। अब फर्स्ट ईयर में क्या करूँगा, इस अमाउंट पे इतना इंटरेस्ट चढ़ेगा, पेमेंट में इतना कर दे रहा हूँ तो मेरा क्लोजिंग बैलेंस इतना होगा। तो सेकंड ईयर पे ये क्लोजिंग बैलेंस पे मेरा इंटरेस्ट चढ़ेगा 5.36% के हिसाब से, जो कि यहाँ पर आपको दिख रहा है। पर हमने यहाँ पर राउंड ऑफ कर दिया कि हमें राउंड थोड़ा सा डेसिमल प्लेसेस का फर्क की वजह से हम यहाँ पर राउंड ऑफ करके दिखा देते हैं और फिर पेबल टू बैंक हम दिखा देते हैं, बस बात खत्म। पर आईसीए क्या करते हैं, इसको सिंगल एंट्री में मर्ज कर देते हैं इन दोनों को। वो कहता है कि ये काम करो, देखो आप डबल थ्री कैलकुलेटर लेके आना, अब double three double three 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 जो आप पेमेंट कर रहे हो उसमें से इंटरेस्ट का पैसा आप इतना दे रहे हो, बाकी पेबल को कम करेगा। मतलब ये दो एंट्री पास करने की जगह एक सिंगल एंट्री आईसीए पास कर देता है। आपकी मन है तो आप सिंगल एंट्री पास करो, अदरवाइज ये दो एंट्री भी बहुत सारी जगह में आईसीए पास करता है। आप ये भी करोगे तो पूरा करेक्ट है, पूरा करेक्ट है, कोई टेंशन वाली बात नहीं। ये भी करोगे तो पूरा करेक्ट है, ठीक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। लेकिन आप सिंगल भी करोगे तो चलेगा। तो बोलो ये एकदम अच्छे से समझ में आ गया। तो इस क्वेश्चन में कुछ जान नहीं था, आपको क्या ध्यान में रखना है इस क्वेश्चन में कि आपको पहले जीरो ईयर को प्रेजेंट वैल्यू में पुल मत कीजिएगा, सिर्फ फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर को प्रेजेंट वैल्यू में पुल करोगे, आपका कैश प्राइस इक्विवेलेंट आ जाएगा, यही PPE आपका। और एक अमाउंट तो आप दे रहे हो तो बचा हुआ पेबल है, और इसी पेबल में इंटरेस्ट चढ़ाओगे आप, इस पेबल में इंटरेस्ट चढ़ाओगे, यानी कैलकुलेटर में कर सकते हो six one double six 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 seven, इस पे इंटरेस्ट चढ़ाओगे और पेमेंट ये वाला माइनस करोगे, फिर उस पे इंटरेस्ट चढ़ाओगे, पेमेंट ये वाला माइनस करोगे, और वही एंट्री पास करते जाना है, बात खत्म। तो बोलो ये क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करोगे खुद से, कर लोगे एकदम अच्छे से, कर लोगे एकदम अच्छे से? बोलो वैशाली जी वो आपका इरेलीवेंट डाउट है, नया टरबाइन की लाइफ अलग है तो आप कंपोनेंट वाइज आगे अलग अलग डेप्रिसिएशन करो, अगर आप कंपोनेंट वाइज नहीं करोगे तो ठीक है, जैसे चलता है वैसे चलेगा। बोलो एकदम अच्छे से समझ में आ रहा है? अच्छा शुभ शाह जी आप भी हो यहाँ पर, समझ में आ रहा है? शुभ जी का कहना था कि उनको कुछ भी पढ़ा हुआ नहीं है, तो मैंने तो उनको साफ कह दिया था कि अगर पढ़ा हुआ नहीं है एक बार भी जीरो एकदम है तो दिक्कत आएगी, क्योंकि मैं फास्ट जाऊंगा। पर बता देना शुभ जी आपको क्या फिर भी समझ में आ रहा है जो मैं पढ़ा रहा हूँ, एक बार बता देना मुझे। तो चलो ये क्वेश्चन भी मैंने करवा दिया। ये इलस्ट्रेशन टू आप सेल्फ करोगे, मैंने इतने अच्छे से कंसेप्ट आपको कराया, वैसे ही क्वेश्चन है, इलस्ट्रेशन टू मार्क कर लो, आपको सेल्फ करना है। मैं रोज आपको होमवर्क दूंगा। इलस्ट्रेशन वन मैंने देखो डबल बुलेट दिया है, मतलब ये इंपॉर्टेंट है, ये करना है ही करवा दिया। और बहुत सारे क्वेश्चन में आपको होमवर्क भी दूंगा, सिंगल बुलेट है मतलब आ सकता है, ये आपका होमवर्क है, सेल्फ करोगे। समझा तो दिया अच्छे से, एक्सचेंज ऑफ एसेट्स खुद से सेल्फ कर लोगे एकदम अच्छे से। और इसका तो मैंने एग्जाम्पल बना के कराया भी दिया था ऐसे भी, तो ये तो ऐसे भी हो गया होगा आपका, एग्जाम्पल में हो ही गया, आप सेल्फ कर लोगे आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये टेक्निक वाला मैं आपको समझाऊंगा, एक कंसेप्ट टेक्निक वाला कंसेप्ट मैं आपको समझाऊंगा एक।
एग्जाम्पल के साथ ही सीधा समझा दूंगा। इलस्ट्रेशन 4 जरूरत नहीं है, आप सेल्फ कुछ खुद गो थ्रू करोगे तो अलग बात है, इंपॉर्टेंट बिल्कुल भी नहीं है, कराने की जरूरत नहीं है। ये वाला चलो ठीक है, ये वाला मैं करवा दूंगा अभी एकदम अच्छे से, इग्नोर करना है डेफर टैक्स। इलस्ट्रेशन 5 भी करवा देता हूँ। इलस्ट्रेशन 6 इतना कुछ खास है नहीं, 8 करवा दिया, 8 इंपॉर्टेंट था, डबल बुलेट दिया हुआ है देखो, है ना, जो इंपॉर्टेंट है उसको मैंने ऑलरेडी डबल बुलेट दिया हुआ है, कोई टेंशन वाली बात नहीं। चलो पहले इलस्ट्रेशन 9 आपको करवा देता हूँ। अब जितने मैंने कंसेप्ट आपको पढ़ाए, देखो ज्यादा कंसेप्ट पढ़ाए नहीं, अब अपने आप ही क्वेश्चंस होंगे सारे अपने आप ही, टेंशन की कोई बात ही नहीं है। आ जाओ इलस्ट्रेशन 9 में आपको करवा देता हूँ, फटाफट से हो जाएगा एकदम, टाइम ही नहीं लगेगा एकदम। देखो फर्स्ट अप्रैल 2001 को एक्स वाई जेड लिमिटेड ने एक्वायर किया machine under the following terms, है ना, अंडर द फॉलोइंग टर्म्स। कैसे? Lease price of the machine है 80 लाख रुपीस। हमें बोला क्या गया, हमें बोला गया कि कॉस्ट ऑफ द एसेट कितना रिकॉग्नाइज होगा बताओ। तो आप मुझे बताओ क्या 80 lakh list price of the machine आएगा? जी हाँ आएगा। इंपोर्ट ड्यूटी ऐड होता है? हाँ होता है। डिलीवरी एंड हैंडलिंग चार्जेस भी ऐड होता है। इलेक्ट्रिक इंस्टॉलेशन का खर्चा भी ऐड होगा, ऑब्वियस सी बात है, इंस्टॉलेशन का खर्चा भी ऐड होगा। प्री प्रोडक्शन टेस्टिंग ये भी ऐड होगा, ऑब्वियस सी बात है, टेस्टिंग करो ये भी होगा आपका, टेस्टिंग का खर्चा भी होगा आपका कैपिटलाइज। आप टेस्टिंग कर रहे हो प्रोडक्शन करने से पहले, है ना, तो टेस्टिंग का खर्चा भी ध्यान रहे कैपिटलाइज होता है। मैंने बताया था कॉस्ट ऑफ टेस्टिंग भी कैपिटलाइज होगा। अब आपने क्या किया, परचेज किया 5 year maintenance contract with the vendor. बताओ इसका रेडी फॉर यूज होने से कोई लेना देना है? मैंने आपको ये समझाया था वो सारे डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल एक्सपेंस जो आपको एसेट को, जो आपके एसेट को रेडी फॉर यूज बनाए, जिस मैन, जिस मैनर में मैनेजमेंट को चाहिए उस मैनर में उसे रेडी फॉर यूज बनाए, यानी लोकेशन और कंडीशन में लाके दे दे। तो अब देखो इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लग-, खर्चा करेंगे तो हमारा रेडी फॉर यूज होगा नहीं, हमारे पास आएगी नहीं वो मशीन, सरकार रख लेगी अपने पास। डिलीवरी फी नहीं देंगे तो वो लोकेशन में कहां से आएगा, इंस्टॉलेशन नहीं करेंगे तो वो कंडीशन में कहां से आएगा, टेस्टिंग भी नहीं करेंगे तो कैसे कंडीशन में आएगा, टेस्टिंग करने के बाद ही तो प्रोडक्शन शुरू, शुरू होगा, तो टेस्टिंग करने का भी खर्चा इंपॉर्टेंट है, जरूरी है। तो ये सारा प्लस होगा। लेकिन मेंटेनेंस से क्या लेना देना रेडी फॉर यूज का। आप मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट नहीं भी करोगे तो भी आपका मशीन रेडी फॉर यूज हो जाएगा, इसलिए ये खर्चा जो है कैपिटलाइज नहीं होगा। ये आपका साल बाय साल आप एक्रूअल बेसिस में अलग से दिखाओ, अलग बात है, है ना, तो ये नहीं आएगा आपका, यानी ये सारे खर्चे कैपिटलाइज होंगे। अब देखो आगे क्या लिखा हुआ है, in addition to the above information X Y Z limited was granted a trade discount of, trade discount मैंने कहा था आएगा, कैश डिस्काउंट नहीं आएगा। Trade discount 10% on the initial lease price. अच्छा, ये जो इनिशियल लीज प्राइस है इसमें 10% डिस्काउंट मिलेगा। ये देखो लीज प्राइस में 10% डिस्काउंट मिलेगा, यानी ये 72 लाख लेना है।
चलो, और फिर क्या बोला, सेटलमेंट डिस्काउंट। सेटलमेंट डिस्काउंट यानी कैश डिस्काउंट होता है, इन्हें पहले पैसा दे दो सेटलमेंट डिस्काउंट, इसका कोई काम नहीं है, ये फाइनेंस रिलेटेड, इसका कोई काम नहीं है। If payment for the machine was receive within one month of purchase, अगर एक महीने में आप दे दोगे तो पाँच परसेंट का डिस्काउंट होगा, तो ये आपका फाइनेंशियल रिलेटेड है, फाइनेंस से रिलेटेड, इसका मशीन से कोई लेना देना नहीं है। एक्स वाई जेड लिमिटेड ने प्लांट का पेमेंट कर दिया बीस अप्रैल दो हज़ार एक को, ठीक है। और ये, ये बताना चाहता है कि देखो इसे कैश डिस्काउंट मिला है, ठीक है, कैश डिस्काउंट जो इसे मिला है ना वो इंटरेस्ट इनकम दिखाएगा। जो कैश डिस्काउंट का इसको फायदा मिला है ना वो एडवांस पेमेंट करने की वजह से उसको फायदा मिला है, अपना पैसा जबरदस्ती पहले फंसाने की वजह से उसको फायदा मिला है, वो फायदा इंटरेस्ट इनकम में दिखाएगा। इससे PPE से कोई लेना देना नहीं। What will be the cost of the asset, तो देखो ये कर दूं seventy two, seventy seven, seventy eight, eighty eight, ninety two, बात खत्म, नाइन्टी टू लाख का होगा, ये रहा नाइन्टी टू लाख। आप ये देखो बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जो सॉल्व नहीं होंगे, वो सीधा क्वेश्चन बैंक से आपको देख के पता चल जाएगा, तो क्वेश्चन बैंक से करवा दूंगा। हाँ आपका मेरा क्वेश्चन बैंक आपके पास होना चाहिए, सॉफ्ट कॉपी भी मिल गई होगी आप लोगों को, हार्ड कॉपी चाहो तो pratik jagati डॉट कॉम से ऑर्डर कर सकते हो। क्वेश्चन बैंक मेरा फॉलो कीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि हमने सब जगह पे मार्क किया हुआ रहेगा, तो मेरा क्वेश्चन बैंक ही रेफर करना वो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके। यस हितेश जी लास्ट में बता दूंगा। तो बोलिए इलस्ट्रेशन नाइन भी हमारा हो चुका अच्छे से, इलस्ट्रेशन टेन भी मैं फटाफट से बता देता हूँ, ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें, बस ये नीचे का आइटम ज़्यादा जरूरी है, मैं बता देता हूँ। देखो परचेज प्राइस, स्टाम्प ड्यूटी का खर्चा ऐड होगा, आर्किटेक्ट फी ऐड होगा, साइट प्रिपरेशन ऐड होगा, मटेरियल का खर्चा ऐड होगा, direct overhead, direct labour cost भी ऐड होगा। ध्यान रहे जनरल ओवरहेड का खर्चा कैपिटलाइज नहीं होगा, जो डायरेक्ट ओवरहेड होते हैं ना वो खर्चे कैपिटलाइज होते हैं। जनरल मतलब जनरल खर्चा है, यानी ये इस मशीन से रिलेटेड स्पेसिफिक खर्चा नहीं है, ये जो मशीन से रिलेटेड स्पेसिफिक खर्चा होता है वही कैपिटलाइज होता है, बाकी खर्चे कैपिटलाइज नहीं होते, ये तो जनरल खर्चा है। तो ये ध्यान रखना, नॉट टू बी कैपिटलाइज। अभी हाईलाइट करके रख देना, या फिर अपने डायरी में कहीं, या फिर अपने कॉपी में, डायरी में हर चीज़ लिखने की जरूरत नहीं, ये सब छोटी मोटी चीज़ें नहीं लिखनी है, आप कॉपी में लिख दो जनरल ओवरहेड कभी भी कैपिटलाइज नहीं हुआ। हाँ यहाँ पर स्पेसिफिक ओवरहेड वर्ड होता, डायरेक्ट ओवरहेड वर्ड यूज होता तो हम कैपिटलाइज जरूर करते, ये नहीं आएगा। अब देखो क्या हुआ, अदर रेलेवेंट इंफॉर्मेशन की बात करो, मटेरियल वन लाख रुपीस का जो है ना वो बर्बाद हो गया, वेस्टेड हो गया, और फर्दर वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का मटेरियल अपने फॉल्टी डिजाइन वर्क में बर्बाद किया, यानी वन लाख का और वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का मटेरियल तो आपका बर्बाद हुआ है। तो ये देखो आपका जो टेन लाख का मटेरियल है इसमें से तो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का मटेरियल तो आपने बर्बाद किया है, ये तो फॉल्टी डिजाइन और दूसरा वेस्ट किया आपने, तो ये क्यों कैपिटलाइज करने को दे। यानी आगे मैं कंसेप्ट में फटाफट से पढ़ा दूंगा, जो भी आपका एबनॉर्मल वेस्टेजेस होता है ना मटेरियल लेबर वगैरह का, वो कभी भी हम कैपिटलाइज नहीं करते। अगर आप सेल्फ कंस्ट्रक्ट वगैरह कुछ भी करो, जो भी एबनॉर्मल वेस्टेजेस है वो कभी भी कैपिटलाइज नहीं होता है। कि ऐसे अगर हर चीज कैपिटलाइज करने लगे तो फाइव लाख रुपीस का आइटम को फिफ्टी लाख बना दोगे फिर तो ऐसे थोड़े ना चलेगा। तो इसीलिए ये आपका अमाउंट जो है कितना लोगे आप, सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड हो गई। इसके अलावा बोला इस गलती के चक्कर में लेबर का भी ट्वेंटी टू लाख का लेबर कॉस्ट भी बर्बाद गया आपका, ठीक है। दो सप्ताह काम बंद रहा और आपको, आपने लेबरर को ट्वेंटी टू थाउजेंड बेकार का दिया, तो ये भी आपका डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट है नहीं। यहाँ पर तो उन्होंने फोकट में रोटी तोड़ा है ट्वेंटी टू थाउजेंड का, तो ये जो ट्वेंटी टू थाउजेंड का फोकट का मिला है लेबर को, ये भी इससे डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल कॉस्ट नहीं है, इससे रिलेटेड नहीं है, यानी ये भी कितना आएगा three lakh seventy eight thousand. General overhead तो आएगा ही नहीं, मैंने ये समझा दिया। फिर आगे क्या बोला इन्होंने, देखो आगे क्या लिखा हुआ, बिल्डिंग कंप्लीट हुआ फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड वन को। अच्छा, फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड को आपने कंस्ट्रक्शन शुरू किया, कंस्ट्रक्शन किया आपने, और फर्स्ट जनवरी टू थाउजेंड वन को ये कंप्लीट हो गया। यानी देखा जाए तो नाइन मंथ्स में ये बिल्डिंग कंप्लीट हो गया, नाइन मंथ्स में ये बिल्डिंग कंप्लीट हो गया। अब इन्होंने क्या बोला है कि एक्स लिमिटेड ने लोन लिया था फोर्टी लाख रुपीस का बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट करने के लिए, लोन का इंटरेस्ट आठ परसेंट लगा है। अब पूछा, अब यानी ये हिंट दे रहा है इंड एस ट्वेंटी थ्री आगे मैं पढ़ाऊंगा, आप लोग को हल्का सा आइडिया होगा। इंड एस ट्वेंटी थ्री में interest and other borrowing cost को हम कैपिटलाइज कर सकते हैं प्रोवाइडेड क्वालिफाइंग एसेट हो। क्वालिफाइंग एसेट हम तब मानते हैं जब वो सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम ले to get ready for its use, यानी उसे रेडी करने के लिए सब्सटेंशियल पीरियड ऑफ टाइम लगे तभी वो क्वालिफाइंग एसेट होता है। और यूजुअली ऐसा कहीं लिखा हुआ नहीं कि ट्वेल्व मंथ्स ही सब्सटेंशियल पीरियड है, हालांकि होना हो तो छह महीना भी सब्सटेंशियल पीरियड हो सकता है, वो जस्टिफाइबल होना पड़ेगा। तो यहाँ पर आई से कहीं कहीं पे गड़बड़ किया हुआ है, कहीं कहीं पे सात महीना को भी सब्सटेंशियल पीरियड माना गया है एजम्पशन में, वो मैं डिस्कस कर लूंगा आपके साथ। पर यहाँ पर आईसीए ने क्या कहा है कि जबकि नाइन मंथ्स ही लगा है, नाइन मंथ्स ही लगा है, तो ये सब्सटेंशियल पीरियड नहीं माना जाएगा, और इन्होंने इसलिए बोरिंग कॉस्ट को कैपिटलाइज नहीं किया। देखो लिखा हुआ है assume that period of construction is not a substantial period, क्योंकि सिर्फ नाइन मंथ्स लगा है, बोरिंग कॉस्ट माना जा रहा है, कैपिटलाइजेशन नहीं होगा। लेकिन अगर वही इंड एस ट्वेंटी थ्री के हिसाब से अगर क्वालिफाइंग एसेट होता, बोरिंग कॉस्ट भी हम कैपिटलाइज करते हैं, उसके बारे में ज़्यादा डिटेल में मैं अभी बात नहीं करूंगा, ठीक है। तो ये बस क्यों नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर नाइन मंथ्स ही लिया गया। आगे आपको आठ महीना में भी कैपिटलाइजेशन दिखेगा। डन। तो आप देखो बाकी आप कर लोगे यहाँ पर थर्टी फोर लाख, थर्टी फोर लाख और इधर forty two lakh, forty five lakh seventy eight thousand हो रहा है, फोर्टी फाइव लाख सेवेंटी एट अपने आप ही आप यहाँ से कर लोगे। एक ये क्वेश्चन भी एकदम अच्छे से मैंने आपको करवा दिया। इलस्ट्रेशन ट्वेल्व कराऊंगा बाद में, थर्टीन भी कराऊंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब मैं वापस से आपको कंसेप्ट में ले चलता हूँ। ये वाला क्वेश्चन खुद से कर लेना सेल्फ। इसमें बस मैं आपको एक दो चीज बता देता हूँ। इंटरेस्ट चार्जेस जो सप्लायर को दिया गया डेफर क्रेडिट की वजह से, ये आपका इंटरेस्ट एक्सपेंस में जाएगा, ये आपका कैपिटलाइज नहीं होगा, ठीक है। ऑपरेटिंग लॉसेस, टेस्टिंग का खर्चा कैपिटलाइज होता है। अब once asset ready for use हो गया, उसके बाद आप ऑपरेटिंग लॉसेस, ऑपरेट तो तभी करते हो जब रेडी फॉर यूज होता है, तो ऑपरेटिंग लॉसेस कभी भी कैपिटलाइज नहीं होते। Once asset ready for use हो गया ना, उसके बाद का कोई भी खर्चा कैपिटलाइज नहीं होगा। अब देखो यहां पर डिसमेंटलिंग का खर्चा का प्रेजेंट वैल्यू दिया हुआ इन्होंने, तो ये तो आएगा, मैंने कहा था ना present value of dismantling cost आपका कैपिटलाइज होता है। तो यहाँ पर भी एकदम सिंपल है, twenty five plus two twenty seven thirty three consultant या फिर प्रोफेशनल फी कैपिटलाइज होता है, थर्टी थ्री फोर्टी और इधर फोर्टी थ्री लाख आएगा। देख लो फोर्टी थ्री लाख आ रहा है आपका। तो ये क्वेश्चन फटाफट से मैंने गो थ्रू करवा दिया, सिंपल क्वेश्चन था, कोई प्रॉब्लम वाली बात यहाँ पर नहीं है। चलो अब मैं टेक्निक्स समझाऊंगा, रिवैल्यूएशन टेक्निक समझाऊंगा। तो बहुत कुछ कवर तो कर रहे हैं हम अच्छे से, मज़ा आ रहा है, कवर तो अच्छा खासा कर रहे हैं हम, कोई दिक्कत वाली बात, थोड़ा फास्ट है पर कवर अच्छा खासा कर रहे हैं। वही अगर रेगुलर क्लास होती तो ये दो क्लास में कवर होता है। अभी तक तो हमने कितना पढ़ा, डेढ़ घंटा पढ़ा है अभी तक हमने, है ना। चलो तो अभी मैं आपको एक कंसेप्ट और करवाऊंगा। आज की पहली क्लास में ज़्यादा बड़ी नहीं रखना चाहता, कल से तो थोड़ी ढाई घंटा की क्लास तो रहेगी हमारी कम से कम। आज की क्लास में ज़्यादा बड़ी रख, नहीं रखूँगा क्योंकि पहली क्लास है। बस मुझे एक बार बता देना आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा सब कुछ। देखो अगर आप खुद से सेल्फ कंस्ट्रक्ट करोगे एसेट को, मान लो मैं खुद से सेल्फ कंस्ट्रक्ट करना चाहता हूँ, सेम वही प्रिंसिपल है। जब आप एसेट एक्वायर करते हो तो purchase price, non refundable taxes, import duty वगैरह सब कुछ देते हो ना, टेस्टिंग वगैरह का भी खर्चा करते हो। जब तक वो एसेट रेडी फॉर यूज नहीं होता तब तक आप खर्चे को कैपिटलाइज करते हो, डायरेक्ट ओवरहेड वगैरह भी कैपिटलाइज करते हो। सेम कंसेप्ट वही है, अगर आप खुद से सेल्फ कंस्ट्रक्ट करना चाहते हो, आप बोलते हो नहीं मैं तो घर पे अपना मशीनरी खुद बनाऊंगा, ठीक है बनाओ, तो जो भी आपके रेलेवेंट खर्चे हैं, डायरेक्टली एट्रीब्यूटेबल खर्चे, वो कैपिटलाइज करो। लेकिन कुछ कुछ खर्चे हैं जो आपको नहीं अलाउ किया जाएगा। जैसे क्या करती है पता है, कोई कोई कंपनी अलग अलग दो चार डिपार्टमेंट बना देती है, अपनी कंपनी के अंदर ही डिपार्टमेंट बना दे रही है, पूरे हम मशीनरी को चार फेज में बनाएंगे, चार अलग अलग डिपार्टमेंट के थ्रू वो जाएगा। पहले डिपार्टमेंट में कुछ काम होगा, फिर दूसरे डिपार्टमेंट में कुछ काम होगा, फिर तीसरे डिपार्टमेंट में कुछ काम होगा, फिर चौथे डिपार्टमेंट में कुछ काम होगा। और हम क्या करेंगे, एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में या दूसरे डिपार्टमेंट से तीसरे डिपार्टमेंट में जब हम ट्रांसफर करेंगे तो हम क्या करेंगे पता है, तो हम प्रॉफिट उसमें ऐड कर देंगे। तो जो भी इंटरनल प्रॉफिट है वो तो जबरदस्ती का ऐड करो, ये आपका नहीं आना चाहिए। यानी कोई भी प्रकार का इंटरनल प्रॉफिट आप ऐड नहीं कर सकते हो, बेकार का आप ऐड करके बढ़ाने की कोशिश करो वैल्यू को, जो कि नहीं चलेगा। फिर इसके अलावा अभी तो मैंने क्वेश्चन में करवा भी दिया था, कोई भी abnormal amount of wasted material, labour या अदर रिसोर्सेस इंक्लूड नहीं कर सकते। हाँ, इंटरेस्ट या अदर बोरिंग कॉस्ट जो भी है, अगर इंड एस 23 का क्राइटेरिया सेटिस्फाई करता है, अगर वो क्वालिफाइंग एसेट है, तो ऐसा सिचुएशन में उससे रिलेटेड जो भी इंटरेस्ट या बोरिंग कॉस्ट है उसका खर्चा कैपिटलाइज होगा और उसका वैल्यू जो निकालेंगे वो एज पर इंड एस 23 निकालेंगे, जो इंड एस 23 में आपको समझ में आएगा। डन, एकदम अच्छे से।
सिद्धार्थ जी ने कहा कि सर ऑपरेटिंग लॉस एक्सप्लेन कर दीजिए। देखो क्या होता है ना, हम जब शुरू शुरू में हम ऑपरेट करते हैं तो शुरू शुरू में पता है जब मैं भी कोचिंग कराता था ना, नया नया में सब कुछ टेस्टिंग वगैरह कर लिया, मैं ऑपरेट करने लग गया, यार बच्चे नहीं आ रहे थे ज़्यादा, और शुरू शुरू में वो मशीन अगर है तो वो ढंग से काम नहीं कर रही है, तो उल्टा हमारा नुकसान हो रहा है। वो रेडी फॉर यूज हो गया, टेस्टिंग भी कर दिया था हमने, पर शुरू शुरू में हमारा फायदा नहीं हो रहा है, इनिशियल ऑपरेटिंग लॉसेस होता है। आप देख लेना, अब कोई सिनेमा हॉल भी यहाँ पर खुला था नया नया पे, मेरे यहाँ पर नहीं, मेरे गाँव में, मुझे पता है, तो इनिशियली वो ऑपरेट नहीं कर पा रहा था, लोग आ ही नहीं रहे थे, तो इनिशियली उसका ऑपरेटिंग लॉस आ रहा था, तो ऑपरेट करने लग गया था वो रेडी फॉर यूज होने के बाद, उसके बाद उसकी इनिशियल कुछ पीरियड तक लॉसेस हुए, तो वो लॉसेस कैपिटलाइज नहीं होंगे भाई, वो पीएनएल में जाएंगे, है ना। आपका एसेट रेडी फॉर यूज होने के बाद के खर्चे हो, वो कैपिटलाइज नहीं। हाँ, बउआ जी कह रहे कि टेस्टिंग का माल बेचा तो डिडक्ट होगा। जी हाँ, जितना अमाउंट निकला उतना पूरा का पूरा डिडक्ट हो जाएगा। टेस्टिंग से रिलेटेड अगर मैंने नहीं बताया तो ध्यान से सुन लेना। अच्छा हुआ एक जने मुझे पूछ लिया, आपने मान लो टेस्टिंग करके कुछ माल निकाला है ना, टेस्टिंग के समय कुछ माल निकला, तो जो भी टेस्टिंग के समय सामान निकला उसको बेचने पर जितना पैसा आपको मिलेगा वो आप माइनस कर दो। मान लो टेस्टिंग का खर्चा लगा फोर लाख रुपीज, कैपिटलाइज हो जाएगा, है ना, फोर लाख रुपीज। अब टेस्टिंग करने से जो प्रोडक्ट निकल गया उसको बेच के मैंने वन लाख रुपीज जनरेट कर लिया, तो वन लाख रुपीज माइनस भी करना पड़ेगा, ये आपको समझ, ठीक है, डन। चलो तो यहाँ, हाँ, यहाँ तक मुझे लगता है आपको एकदम अच्छे से समझ में आ गया। अब देखो कुछ कुछ खर्चे यहाँ पर बोला गया है जो कि PPE का हिस्सा नहीं होगा। अब मान लो आप नए लोकेशन में बिजनेस को ट्रांसफर करो या स्टाफ को ट्रेनिंग दे रहे हो। अब मुझे एक बात बताओ, स्टाफ ट्रेनिंग में बहुत बच्चे को कंफ्यूजन रहता है। आप बताओ स्टाफ ट्रेनिंग का मशीनरी के रेडी फॉर यूज होने से कोई लेना देना है? कोई लेना देना नहीं है। मशीनरी के रेडी फॉर यूज होने से स्टाफ ट्रेनिंग का कोई भी लेना देना नहीं है, इसलिए स्टाफ ट्रेनिंग का खर्चा कभी भी कैपिटलाइज नहीं होगा। आप अपनी डायरी में लिख लेना, जो छोटी डायरी मैंने कहा है वहां पर लिख लेना, staff sorry staff training will not form part of cost of PPE. Staff training कभी भी कॉस्ट ऑफ PPE का पार्ट नहीं बनेगा। अब कितनी बार हम मशीनरी को पता है एक जगह से लेकर दूसरी जगह में रीलोकेट करते हैं, तो उससे क्या मतलब, उससे मशीन थोड़े ना, वो तो पहले से रेडी फॉर यूज था। मैं एक जगह से दूसरी जगह में बिजनेस को शिफ्ट कर रहा हूं, रीलोकेशन वगैरह का खर्चा क्या मैं कैपिटलाइज करने को दूं? नहीं दूंगा। मैं नई फैसिलिटी खोल रहा हूं, है ना, तो उससे मशीन का क्या लेना देना, वो कैपिटलाइज नहीं होगा। हाँ, फैसिलिटी नया खोला, फैसिलिटी रेडी फॉर यूज हो गया मान लो, उसके बाद पता है मैं इनॉग्रेशन वगैरह कर रहा हूँ, पार्टी वगैरह दे रहा हूँ, क्या वो खर्चा कैपिटलाइज कर दूं? मैंने एक नई फैसिलिटी खोली है और बड़ा सारा एक यूनिट खोला है मैंने, और वो पूरा यूनिट मेरा रेडी फॉर यूज हो चुका है। अब मैं उसको ओपन कर रहा हूँ, रिबन वगैरह कटवा रहा हूँ, किसी को पीएम सीएम को बुला रहा हूँ, और ये सब फालतू के, अ, फलाना फलाना खर्चा कर रहा हूँ मैं, क्या ये कैपिटलाइज होगा? नहीं होगा। यानी एसेट रेडी फॉर यूज हो गया, उसके बाद के कोई भी खर्चे कैपिटलाइज नहीं होंगे। जनरल ओवरहेड एडमिनिस्ट्रेशन के खर्चे भी कैपिटलाइज नहीं होंगे क्योंकि वो डायरेक्ट खर्चे नहीं है।
हाँ फैक्ट्री ओवरहेड है वो कैपिटलाइज फिर भी हो जाए आपका डायरेक्टली अगर एलोकेबल है तो, है ना। लेकिन जनरल ओवरहेड, ऑफिस ओवरहेड, ये क-, ये तो आप जबरदस्ती का डालने की कोशिश करो तो ये सारे खर्चे कभी भी कैपिटलाइज नहीं, यानी बेकार के जो जेन्युइन खर्चे नहीं हैं वो कभी भी कैपिटलाइज नहीं हो सकते, वही स्टैंडर्ड कहना चाहते हैं यहाँ पर। आई होप आपको ये समझ में आ गया। अब मुझे बस एक चीज़ आपको समझाना है यहाँ पर, एक चीज़ आपको समझाना है, इंपॉर्टेंट चीज़, फिर अच्छा खासा कवर हो गया हमारा सीजेशन ऑफ कैपिटलाइजेशन। तो ये तो पढ़ा ही दिया मैंने आपको, मैंने कहा जब एसेट आपके लोकेशन और कंडीशन में आ जाए और जिस मैनर में मैनेजमेंट को ऑपरेट करना है उस मैनर में अगर वो रेडी फॉर यूज हो जाए, कैपिटलाइजेशन उस दिन से ही सीज हो जाएगा। और उस दिन से पता है किसकी शुरुआत होगी, डेप्रिसिएशन की शुरुआत हो जाएगी उस दिन से। उसके बाद आप भले यूज ना करो पर डेप्रिसिएशन की शुरुआत हो जाएगी। मैं इसका एक एग्जांपल लेता हूँ। मान लो मैंने थर्टी फर्स्ट जनवरी को मैंने एसेट को पूरा रेडी फॉर यूज बना दिया, तो अगर थर्टी फर्स्ट जनवरी को मैंने एसेट को पूरा रेडी फॉर यूज बना दिया तो उस दिन के बाद कोई भी खर्चा कैपिटलाइज नहीं होगा। अब मैंने उसको मान लो यूज करना चालू किया फर्स्ट अप्रैल से, तो क्या फरवरी और मार्च का महीने का डेप्रिसिएशन नहीं होगा? होगा, होगा। आप भले उसे यूज ना करो, वो आपका लुकआउट है। मान लो मैंने बाइक खरीद के रख दी अपने घर पे, चार साल तक उसे यूज ही नहीं करा, तो बाइक की वैल्यू गिर नहीं रही है क्या? गिर रही है ना, तो उसका डेप्रिसिएशन होगा, आप ये समझ लो। तो इसलिए आप समझो, अगर आपका एसेट रेडी फॉर यूज हो गया तो उसके बाद नेक्स्ट डे से ही कमेंसमेंट ऑफ डेप्रिसिएशन चालू हो जाएगा, भले आप उसे खुद यूज करो या ना करो, पर वो तो रेडी फॉर यूज हो चुका है ना, तो आपका उसी दिन से कमेंसमेंट शुरू हो जाएगा डेप्रिसिएशन का। यानी कैपिटलाइजेशन कब सीज होगा? जब आइटम जो है वो लोकेशन और कंडीशन में आ जाए जिस मैनर में मैनेजमेंट को चाहिए। ये हमने समझ लिया। फिर यहाँ पर देखो कुछ कुछ खर्चे जो वो PPE का हिस्सा नहीं बनेंगे, वहां पर लिखा हुआ भी मैंने पहले भी बताया था, इनिशियल ऑपरेटिंग का खर्चा, रीलोकेशन करने का खर्चा, एक, एक जगह से दूसरी जगह में रीलोकेट करने का खर्चा, ये सब आपका कैपिटलाइज नहीं हुआ। और दूसरा आपका खर्चा देखो, आपका asset already ready for use हो चुका है, उसके बाद आप कोई कॉस्ट इनकर कर रहे हो तो वो सब भी कैपिटलाइज नहीं होंगे, क्योंकि एसेट जब रेडी फॉर, आपको बस दिमाग में एक ही चीज रखना है, एसेट क्या रेडी फॉर यूज हो गया है, हाँ sir asset ready for use हो गया, उसके बाद कोई भी खर्चे करो भाव नहीं देगा स्टैंडर्ड, बोलेगा आप कैपिटलाइज नहीं कर सकते, आपको पीएनएल में दिखाना पड़ेगा, आप कैपिटलाइज नहीं कर सकते, सिंपल सी बात है, आप कैपिटलाइज नहीं कर सकते, सिंपल सी बात है। बताओ अब आपको ज्यादा कुछ है नहीं, फिर डेप्रिसिएशन ज्यादा कुछ कंसेप्ट यहाँ पर बचा हुआ नहीं है, ज्यादा कुछ कंसेप्ट बताओ बचा हुआ नहीं है। यहाँ तक मुझे बताओ क्या आपको समझ में आ गया एकदम अच्छे से, क्या आपको एकदम अच्छे से समझ में आ गया? बोलो, अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया तो मैं बस ये दो पॉइंट डिस्कशन करूंगा एंड उसके बाद हम आगे फर्दर ज्यादा कुछ कल नेक्स्ट क्लास के लिए बचेगा नहीं, हम फर्दर नेक्स्ट क्लास में इसको खत्म कर देंगे कंसेप्ट को, और बाकी क्वेश्चंस भी हम नेक्स्ट क्लास में पूरा करके इंड एस 16 को नेक्स्ट क्लास में हम खत्म कर देंगे। बहुत सही जा रहे हैं हम, मुझे जो स्पीड चाहिए वो स्पीड के हिसाब से बहुत सही जा रहे हैं हम, और इसी स्पीड के साथ अगर हम गए तो हम आराम से वन थर्टी आवर्स में पूरा खत्म भी कर देंगे बैच को।
रिप्लेसमेंट वाला एक बार रिवाइज करवा देना, मैं ऑडियो क्लिप दूंगा ना तो उस ऑडियो क्लिप में मैं गो थ्रू करवा दूंगा, टेंशन ना लो आप, ठीक है, ऑडियो क्लिप के थ्रू गो थ्रू हो जाएगा। आ जाओ, बाकियों को समझ में आ रहा है ना? रिवैल्यूएशन मॉडल नेक्स्ट क्लास में डिस्कस होगा पूरे अच्छे से कि फर्दर अगर रिवैल्यूएशन होता है तो क्या होगा, वो डिस्कस होगा। कुछ छोड़ थोड़े ना रहा हूं मैं, टेंशन क्यों ले, तो वो वाला भी होगा अच्छे से, ठीक है, डन एकदम अच्छे से। चलो अब आगे बढ़ते हैं। मेजरमेंट ऑफ कॉस्ट में देखो मैंने ये ऑलरेडी समझा दिया, अगर बियॉन्ड नॉर्मल क्रेडिट टर्म से ज्यादा डिले करके पेमेंट करो मतलब उसमें इंटरेस्ट कंपोनेंट है, वो इंटरेस्ट कंपोनेंट को हटा के कैश प्राइस इक्विवेलेंट डिटरमाइन करना पड़ेगा और वही कैश प्राइस इक्विवेलेंट PPE होगा। बाकी जो इंटरेस्ट कंपोनेंट है वो over the period interest expense दिखाया जाएगा, उसका PPE से कोई लेना देना नहीं है। वही चीज आपको हमने क्वेश्चन में भी देखा था, तो एकदम इलस्ट्रेशन वन था उसमें हमने ये देख लिया था। फिर एक्सचेंज ऑफ एसेट्स में मुझे आपको ये समझाना है, देखो मेरी बात सुनो, एक्सचेंज ऑफ एसेट्स में मैंने आपको पहले तो ये समझाया कि फर्स्ट प्रायोरिटी दोगे किसको, fair value of the assets given आपको। सेकंड प्रायोरिटी दिया जाता है fair value of the assets acquire को। थर्ड प्रायोरिटी दिया जाता है carrying amount of assets given आपको। फोर्थ प्रायोरिटी कुछ भी नहीं होता। तो तीन प्रायोरिटी होता है, लिख लो यहाँ पर। First fair value of assets given up, revaluation का और बात हम कल करेंगे, कल की क्लास में। Second fair value of assets acquired, third carrying amount of assets. अब मेरी बात सुनो, मान लो क्वेश्चन एग्जाम में ये कह दें कि fair value of assets acquired जो है ना वो मोर क्लियरली एविडेंट है। मोर क्लियरली एविडेंट का मतलब आपको Ind AS 113 fair value measurement में समझ में आएगा, जहां पर आपको फील हो रहा है कि जो एसेट्स एक्वायर है उसका फेयर वैल्यू ज्यादा जेन्युइन है एज कंपेयर टू जो एसेट्स गिवन है उसका फेयर वैल्यू ज्यादा रिलायबल अगर है, तो हम fair value of the assets acquire को फर्स्ट प्रायोरिटी दे सकते हैं। यानी अगर आपको पता ही नहीं कि कौन सा ज्यादा क्लियर है, तब तो आप हमेशा fair value assets given up को प्रायोरिटी दोगे और सेकंड प्रायोरिटी आप fair value assets acquire को दोगे। लेकिन अगर क्वेश्चन में लिख दे, बोले कि fair value assets acquire जो है ना वो ज्यादा क्लियर है, उसका वो ज्यादा रिलायबल है, वो ज्यादा क्लियरली एविडेंट है, यानी एविडेंस है हमारे पास कि वो ज्यादा जेन्युइन है, तो हम उसको फर्स्ट प्रायोरिटी देंगे। तो वही चीज यहां पर लिखा हुआ देखो, देखो cost of PPE is always measured at fair value of assets given up unless the fair value of asset acquired is more clearly evident, है ना। तो आपको यानी गिवन अप को ही फर्स्ट प्रायोरिटी दिया जाएगा। अब आप बोलोगे सर ऐसा मामला हो गया जहां पर fair value of assets given up हम डिटरमाइन ही नहीं कर सकते, ठीक है, तब आप एक्वायर में चले जाओ। अब बोलोगे सर ये दोनों ही डिटरमाइन नहीं किया जा सकता, यानी fair value assets given up भी डिटरमाइन नहीं किया जा सकता और fair value assets acquire भी डिटरमाइन नहीं किया जा सकता, दोनों ही डिटरमाइन नहीं किया जा सकता। तब हम क्या करेंगे, गिवन अप को प्रायोरिटी दे देंगे।
आसान सर को भी समझ में आ रहा है, चलो बहुत अच्छी बात है, आप भी इंडेक्स सारा पढ़ लो अभी, कोई बात नहीं, बहुत बढ़िया, वेलकम है आपको भी। आ जाओ, तो थर्ड वाले पार्ट में देखो carrying amount of assets given up हम थर्ड को देंगे। कब? जब ये दोनों का पॉसिबल नहीं है तब हम थर्ड प्रायोरिटी में carrying amount of assets given up देंगे। अब एक और मामला मैं बता देता हूँ, कभी कभी पता है क्या होता है, कमर्शियल सब्सटेंस लैक करते हैं। कैसे लैक करते हैं? मान लो मेरे पास एक आईफोन थर्टीन है, आपके पास एक आईफोन ट्वेल्व है, क्या दोनों की फीचर्स में कोई फर्क है? नहीं है। दोनों का कॉन्फ़िगरेशन में कोई फर्क है? नहीं है, नहीं है, दोनों में तो कुछ फर्क ही नहीं है। पर मैं क्या सोच रहा था, अब देखो मेरा यहाँ पर मैं क्या सोच रहा था, जानबूझ के है ना अपने एसेट्स को फेयर वैल्यू में मेजर करने के लिए हमने सोचा हम क्या करें, अदला बदली करें, है ना। हम सोच रहे थे कि हम अदला बदली कर लें, उससे क्या होगा, मैं भी अपना फेयर वैल्यू में दिखा दूंगा, आप भी फेयर वैल्यू में दिखा दोगे। तो हमने यहाँ पर क्या किया, आपस में मोबाइल फोन का एक्सचेंज किया। तो ये जो मोबाइल फोन का एक्सचेंज हुआ, ये एक्सचेंज ऑफ एसेट्स तो है, पर यहाँ पर कमर्शियल सब्सटेंस लैक कर रहा है। क्यों? कि इससे हमारे बिजनेस के ऑपरेशन में कोई इफेक्ट नहीं पड़ा। क्योंकि जो पहले मेरा मोबाइल फोन जो मेरा काम आता था, जो मेरा यूज होता था बिजनेस पे, अब मुझे आईफोन थर्टीन की जगह आईफोन ट्वेल्व भी मिल जाएगा, तो उसका यूज में कोई बदलाव नहीं होगा। मैं दूसरा एक और एग्जांपल ले लेता हूँ। मान लो मेरे पास एक ट्रक है, आपके पास भी एक ट्रक है, दोनों से जो रेवेन्यू जनरेट होने वाले हैं, जो ऑपरेशन दोनों का होगा वो लगभग सेम ही होगा, यानी दोनों का कॉन्फ़िगरेशन सेम है। तो अगर मैं आपको अपना ट्रक देके आपका ट्रक ले भी लूं तो उससे मेरे ऑपरेशन में कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला, क्योंकि दोनों का कॉन्फ़िगरेशन लगभग सेम है। तो ऐसे सिचुएशन में स्टैंडर्ड बोलता है ये जरूर आपकी धोखाधड़ी है, आप जानबूझ के आपस में अदला बदली कर रहे हो एसेट का, ताकि आप एसेट्स को fair value of assets given up में दिखा सको, क्योंकि अभी तो कैरिंग अमाउंट में पड़ा हुआ है, आप उसे fair value of assets given up में दिखाने की कोशिश कर रहे हो। तो ऐसा सिचुएशन में स्टैंडर्ड बोलता है हम आपको अलाउ नहीं करें, आप कर लो आप एक्सचेंज, कोई बात नहीं। आपको तब क्या करना पड़ेगा, carrying amount of asset given up में ही, यानी वैल्यू बदलने वाली नहीं है, वैल्यू बदलने वाले नहीं। इसके लिए मैं आपको समझाता हूँ। मान लो मेरे पास एक ट्रक है जिसकी कैरिंग अमाउंट मेरे यहाँ पर दिख रही है फाइव लाख की, और आपके पास एक ट्रक भी है जिसकी कैरिंग अमाउंट आपके यहाँ फोर लाख की दिख रही है। मैंने क्या किया, मैं प्रतीक हूँ, मैंने क्या किया, आपको ट्रक ए दे दिया तो ट्रक ए मेरा चला गया, और बदले में मैंने आपसे ट्रक बी ले लिया, मैंने बदले में आपसे ट्रक बी ले लिया। तो ये ट्रक बी को भी मैं carrying amount of asset given up, यानी ये जो ट्रक ए दिया ना, इसी का फेयर वैल्यू में, इसी का कैरिंग अमाउंट में दिखाऊंगा, फेयर वैल्यू नहीं, इसी का कैरिंग अमाउंट में दिखाऊंगा। और ये मान लो कौन है, ये ये पंकज है, मान लो इसका ट्रक भी था फोर लाख का, इसने ट्रक भी अपना दे दिया और बदले में इसको ट्रक ए मिल गया।
प्रतीक से, तो ये भी इसको फाइव लाख सॉरी फोर लाख में दिखाएगा जो एसेट गिवन अप है। तो अब देखो इन लोग के ट्रक्स की अदला बदली तो हुई है पर वैल्यू वही का वही है, यानी पीएनएल में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। यानी स्टैंडर्ड ये बोलता है कि अगर आपका ट्रांजेक्शन जो है वो लैक करता है कमर्शियल सब्सटेंस, कमर्शियल सब्सटेंस कब लैक करेगा? जब वहां पर कॉन्फ़िगरेशन दोनों के सेम है या फिर उससे हमारे एंटिटी के ऑपरेशन में कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है, तो मतलब वहां पर कमर्शियल सब्सटेंस नहीं है, लैक कर रहा है। और जब नहीं होंगे तो आप जो एसेट दोगे उसी का कैरिंग अमाउंट में जिस, जिसको आपने एक्वायर किया है उसी को carrying amount of asset given up में दिखा दोगे। तो उससे क्या रिजल्ट निकल के आता है कि आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। हाँ, अगर मान लो ट्रांजेक्शन में कमर्शियल सब्सटेंस है, कैसे? मैंने आपको ट्रक दिया बदले में आपसे लैंड ले लिया, मैंने आपको मशीन दिया बदले में आपसे कोई दूसरा ट्रक ले लिया, दोनों का कॉन्फ़िगरेशन अलग है, दोनों की फीचर्स अलग है, तो वहां पर ऐसे सिचुएशन में मैं क्या करूंगा, fair value of assets given up को प्रायोरिटी दूंगा, second priority fair value of assets acquire को, third priority carrying amount of assets given up को। तो ये वाला एक्सचेंज ऑफ एसेट्स वाला कंसेप्ट बताओ मुझे, आपको समझ में आया? इसमें दो बातें होगी, देखेंगे कि क्या ट्रांजेक्शन में कमर्शियल सब्सटेंस है या नहीं है। अगर ट्रांजेक्शन में कमर्शियल सब्सटेंस है अच्छी बात है, fair value of assets given up को first priority, fair value of assets acquire को second priority, carrying amount of assets given up को थर्ड प्रायोरिटी। अगर मान लो ट्रांजेक्शन में कमर्शियल सब्सटेंस नहीं है या ट्रांजेक्शन लैक करता है कमर्शियल सब्सटेंस, मतलब नहीं है उसमें, कब नहीं होता है? जब फीचर सेम है, कॉन्फ़िगरेशन सेम है, है ना, तो वहां पर हम एक ही काम करेंगे, that is what carrying amount of asset given up, मतलब उससे हमारी वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा। आपको जो खिलवाड़ करना है कर लो, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में कोई बदलाव नहीं आएगा, पीएनएल वगैरह में कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। आई होप आपको ये पूरा अच्छे से क्लियर हो गया। अब मुझे एक बार बता दो, एक बार मुझे बता दो कि क्या आपको एक्सचेंज ऑफ एसेट्स अच्छे से समझ में आ गया? उसके दो पॉइंट थे, दो तर्क थे, दो टाइप्स थे, वो समझ में आ गया एकदम अच्छे से। और ये ध्यान में रखना, exchange of assets initial recognition होता है, सबसेक्वेंट रिकॉग्निशन नहीं होता है, क्योंकि आप एक एसेट खरीद रहे हो बदले में एक एसेट बेच रहे हो, तो उसे कभी भी सबसेक्वेंट रिकॉग्निशन मत बोलना। इसलिए फेयर वैल्यू का कोई कंसेप्ट नहीं यहाँ पर, ठीक है, सिर्फ कॉस्ट मॉडल ही है। और कॉस्ट मॉडल मतलब जो आपने एसेट गिवन अप किया उसका फेयर वैल्यू आप लेते हो, फर्स्ट प्रायोरिटी उसको देते हो। सिद्धार्थ जी क्या लिख रहे हैं मैं समझ नहीं पाया। बउवा खतरा के सर एक ट्रक नया और एक ट्रक पुराना हो तो, तो भी मैटर नहीं करता, अगर दोनों के कॉन्फ़िगरेशन फीचर और इससे अगर आपके ऑपरेशन में कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्लियर? अगर ट्रक की लोडिंग कैपेसिटी डिफरेंट हो तब तो कमर्शियल सब्सटेंस मानेंगे। अरे दिवेश जी कितनी दूर जा रहे हो, ये रेगुलर क्लास नहीं है, मैं ये सब नहीं पढ़ाऊंगा, जो आपके एग्जाम के लिए रेलेवेंट है उतनी बात करूंगा। इस टाइप के कुछ क्वेश्चन आएंगे भी नहीं यहाँ पर, और इतने डीप स्टडी हम रेगुलर बैच में करेंगे, यहाँ पर पॉसिबल नहीं है, ये फास्टर बैच चल रहा है।
बता दिया बाबा जी। तो बताओ बाकी सबको क्लियर हो गया? तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये ध्यान में रखना है, पहले तो ये चेक कर लेना कि क्या ऐसा तो नहीं लिखा हुआ fair value of asset acquire more clearly evident है, तब तो आपका वो एक्सप्लेनेशन बदल जाएगा, तब आप fair value of assets given up को प्रायोरिटी मत देना। अगर एग्जाम में ऐसा लिख दे fair value of assets acquire more clearly evident या फिर रिलायबली मेजरेबल है, ज्यादा मोर रिलायबल है, मोर रिलायबल है लिख दिया, तब आप fair value of assets acquire को फर्स्ट प्रायोरिटी दोगे, मजबूर हो आप। कुछ भी ना लिखा हुआ रहे, गिवन अप पहले, एक्वायर्ड बाद में, फिर carrying amount of assets given up. और एक याद रखना, जहां पर भी ट्रांजेक्शन में कमर्शियल सब्सटेंस नहीं है या फिर लैक करता है, तब एक ही रास्ता है carrying amount of asset given up, जहां पर हमारी जो पुरानी वैल्यू है वही रह जाती है, वैल्यू बदलती नहीं। तो आई थिंक अब आपको ये एक्सचेंज ऑफ एसेट्स भी एकदम अच्छी तरीके से क्लियर हो चुका है एकदम अच्छे से। तो अब हम आगे फर्दर इसका डिस्कशन नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। अब किसी को कोई क्वेरी है, कुछ है, कोई सवाल है तो मुझे पूछ सकते हो। सचिन जी मैंने ऑलरेडी बुलेट यहाँ पर दिया हुआ है, वही आपके एलडीआर है, और मैं बाकी नेक्स्ट क्लास में मैं मार्क करवा दूंगा आप लोगों को, दे भी दूंगा या फिर एक लिस्ट बना के दे दूंगा, क्योंकि अभी तक सारे क्वेश्चन कराए नहीं ना, जो क्वेश्चन कराए उसमें तो मार्क करवा ही दिए मैंने आपको, बाकी जब क्वेश्चन जब जब कराऊंगा मार्क करवा दिया करूंगा। सर एलडीआर मार्क होंगे सचिन जी, टेंशन बिल्कुल भी ना लो। सबसे पहले मुझे ये बता दो, अगर समझ में आया तो लाइक ठोको आप, अगर समझ में आया तो लाइक ठोको, समझ में नहीं आया तो लाइक मत ठोको। लाइक से ही मैं आइडेंटिफाई करूंगा कितने बच्चों को समझ में आया, मैं उसी से लाइक, लाइक से पता करूंगा मैं। सर प्लीज मेरी बात सुनो सर, बताइए ना नरेंद्र जी क्या बात है आपकी, बताइए, सुनूंगा मैं। मैंने तो कुछ कुछ क्वेश्चन बता दिए, तो होमवर्क के, होमवर्क के क्वेश्चन भी ले लो क्लास के लिए, अ, अगली क्लास से पहले क्वेश्चन करके आना, होमवर्क के क्वेश्चन ले लो आप। आरटीपी एमटीपी से क्वेश्चन नंबर टू होमवर्क ले लो, आरटीपी एमटीपी से क्वेश्चन नंबर टू होमवर्क ले लो, तो करवा दूंगा। इसके अलावा ये सब अगली क्लास में करवाऊंगा।
टेक्निक्स भी अगली क्लास में करवाऊंगा, रिवॉल्यूशन पूरा अगली क्लास में और डिस्कशन होगा। इलस्ट्रेशन ट्वेल्व बस टच कर लो आप, होगा नहीं मुझे पता है आप लोगों से, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एल डी आर मार्क कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, टच करके आना घर पे, टच करने अंगली लगा के टच मत करके आ जाना, सर आपने तो बोला था टच कर लो तो टच करके आ गए, ऐसा काम मत करना। कुछ कुछ चालाक बच्चे हैं रियल में वो गधे और वो टच करके आ जाएंगे, बोले सर टच करने बोला था, कर दिया हमने, आप ही ने कहा था टच करके आना। चलो बस इतना ही, और एक दो क्वेश्चन तो पहले होमवर्क दिया ही था, और इसके अलावा एक R T P M T P वाला क्वेश्चन होमवर्क। बताओ मज़ा आया कि नहीं आज की क्लास में? आज की क्लास में मज़ा आया? कुछ ज़्यादा स्पीड या ज़्यादा स्लो, क्या राय आप मुझे बताओ, ताकि कल की क्लास करूँगा तो अपने हिसाब से, पर फिर भी पूछना चाहता हूँ। सिद्धेश जी के जूम सेशन देखता हूँ, रखूँगा अभी तो नहीं। मज़ा आया ना आज की क्लास में? सच सच बताना, थोड़ा तेज गया हूँ, मतलब मुझे पता है थोड़ा तेज तो जाना पड़ेगा, फास्टर बैच के हिसाब से उपाय नहीं हमारे पास, हमें ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन भी करने हैं, और पर आई थिंक आप लोग को मज़ा आया। लिंक मिल जाएगी बउआ जी, लिंक मिल जाएगी। कल से टेन थर्टी फिक्स टाइम है रोज़ का, मस्त था ना। एंड जिसने भी क्लासेस नहीं लिए, बस प्रमोशन करता नहीं हूँ, कर देता हूँ, pratik jagati डॉट कॉम से ले सकते हैं। अगर आपको क्लासेस पसंद आ रही है तो आप एफ आर, ये जो टू थर्टी one thirty आवर्स वाला सॉरी जो है, आप pratik jagati डॉट कॉम से ले सकते हो। कल से सॉफ्टवेयर में देखेंगे, सॉफ्टवेयर में मिलेंगे अच्छे। मज़ा आ गया। चलो ये सीट, ये स्पीड परफेक्ट है सर। आगे के लेक्चर्स यूट्यूब में देंगे या नहीं? नहीं नहीं मोनालिसा जी, आगे के लेक्चर्स कैसे दूंगा बताओ, इतने सारे बच्चों ने पैसे दिए, मेरे घर चलाने में मेरी मदद की है, तो वो कैसे कर दूंगा मैं? आगे के लेक्चर्स यूट्यूब में दे दूंगा तो फिर आ, उनको सारे बच्चों को पैसे और रिफंड करोगे बताओ? मैं ले लूँगा यूट्यूब में, सारे बच्चों को आपको रिफंड करना पड़ेगा, फिर करोगे तो मैं ले लूँगा। एंड कोई नहीं ना, मतलब आप समझो, आप लोग अभी अगर कुछ दे भी रहो, देखो सब अपने मेहनत के खा रहे हैं, है ना, भगवान किस्मत देता है, मेहनत करते वो खाते हैं। आप भी आगे सीए बनोगे, मेहनत करोगे, मैं दुआ करूँगा आप और आगे जाओ। मेरे से भी अगर teaching लाइन में जाना तो मेरे से भी बेहतर टीचर बनो, और मेरा कोई स्टूडेंट अगर टीचर बनेगा वो मेरे से भी आगे जाएगा ना, मुझे लिटरली बहुत खुशी होगी, अच्छा लगेगा ना, मेरा स्टूडेंट था मेरे से आगे बढ़ गया, खुशी होगी मुझे तो। मुझसे भी आगे जाओ, मतलब बहुत आगे जाओ। सर एक और क्वेश्चन में एंड Telegram लिंक, सॉफ्टवेयर लिंक कैसे मिलेगी? वो मिल जाएगी, अगर नहीं मिली तो मिल जाएगी। मैं एक नंबर दे दे रहा हूँ, आप है ना, अगर किसी को भी अभी तक सॉफ्टवेयर का लिंक नहीं मिला है तो नंबर दे दे रहा हूँ मैं, उस नंबर पे कॉल कर लेना आप। ऐसे मैंने Telegram में दिया हुआ है, T dot me slash Pratik Jagati, description में भी लिंक है, उसमें भी जाओगे तो आपको नंबर दिया हुआ मैंने। Telegram ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर नोटिफिकेशन बराबर आपको मिलेगा रेगुलरली। Telegram चैनल जरूर से सभी को ज्वाइन कर लेना, सबसे पहला मेन चैनल, वो बहुत ज़रूरी है आपके लिए। Telegram मेन चैनल जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा, वो सबसे ज़रूरी है आपके लिए।
सबसे ज़रूरी है। हाँ केसर जी होमवर्क क्वेश्चन तो दिए ही आज भी, दूंगा, रोज दूंगा मैं। आगे आज तो पहली क्लास हुई है, आगे तो और होमवर्क दिया जाएगा, टेस्ट भी लिया जाएगा, आप लोग सब कुछ करेंगे। सिद्धार्थ जी नहीं, क्लास टेन थर्टी से होगी, क्लास टेन थर्टी से होगी। दस और साढ़े दस में क्या ही होना है बाबा जी, थोड़ा सा रुक जाइए, काम कर रहे, दे देंगे फिर। और कुछ क्वेरी है किसी की, कोई डाउट है? अच्छा वो नंबर नहीं दिया ना, नंबर बता देता हूँ। अच्छा बहुत सारे बच्चे Telegram में मैसेज कर रहे कि आज की क्लास में मज़ा आया, चलो बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों को, अगर आप लोगों को मज़ा आ रहा है तो। मैं नंबर प्रोवाइड कर देता हूँ, seven eight six five nine three two double eight seven. और आप लोग को जो गूगल ड्राइव की लिंक मिलेगी ना क्लास एक्सेस के साथ, उसमें सारे नोट्स सब कुछ उसमें रहेंगे, ठीक है। मेन नोट्स आप चाहो तो प्रिंट नहीं भी करा सकते हो, समरी नोट्स जो आपको मिलेगा वो समरी नोट्स आप प्रिंट करा सकते हो। मेन नोट्स से मैं पढ़ाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं, उसका प्रिंट नहीं भी कराओ तो चलेगा, है ना। जो मेन नोट्स मेरा है ये वाला, क्योंकि एग्जाम पास ही आपके पास आई थिंक बहुत सारे बच्चों के पास तो ऑलरेडी नोट्स वगैरह होगा, तो ठीक है। अगर आपको नहीं कराना, आप ये नहीं भी कराओगे तो चलेगा मेन नोट्स, है ना। समरी नोट्स जो आपको मिलेगा चैप्टर का, आप उसको रेफर करके रिवाइज कर सकते हो, फिर इसकी ज़रूरत नहीं है जो मेन नोट्स है। लेकिन क्वेश्चन बैंक जरूर से प्रिंट करवा लेना, या तो हार्ड कॉपी क्वेश्चन बैंक की ऑर्डर कर देना। ध्यान से सुन लो एफ आर की बात, F R S F M की बात, एस एफ एम के बारे में बताऊंगा क्लास में, आज शाम को पाँच बजे क्लास है एस एफ एम की, तो एस एफ एम की क्लास के बारे में वहाँ पर डिस्कस करेंगे। एस एफ एम में तो और तोड़ मचा देंगे, ठीक है। एफ आर और एस एफ एम दोनों में तोड़ मचाएंगे। तो एस एफ एम की क्लास की बात वहाँ पर मैं करके बता दूंगा आपको। एफ आर की बात सुनो, एफ आर के क्वेश्चन बैंक आप या तो हार्ड कॉपी ऑर्डर करो या फिर आप प्रिंट निकाल लो, आपका कॉल है, ठीक है। और एफ आर का मेन नोट्स आप नहीं भी कराओगे तो चलेगा, जो समरी नोट्स मैं दूंगा उसी के थ्रू रिवाइज कर लीजिएगा, जो क्लास नोट्स और समरी नोट्स रहेंगे उसके थ्रू भी रिवाइज कर लोगे तो हो जाएगा आपका। वैशाली जी आज सॉफ्टवेयर में कुछ नहीं चल रहा, चलेगा नहीं आज, आज हम सीधा यूट्यूब में ले रहे हैं। Thanks a lot sir, CA बन गया, एस एफ एम मेरा वीकनेस था, आपकी वजह से एग्जाम्पशन ला पाया मैं, थैंक्स अ लॉट सर। अच्छा अच्छी बात है, किसी का वीकनेस रहता है कोई सब्जेक्ट एंड फिर बाद में वो एग्जाम्पशन लाता है ना, बहुत खुशी होती है मुझे। हाँ हरी जी, जिस दिन रिकॉर्डेड क्लासेस सेम डे हम अपलोड कर देंगे, जैसे आज लाइव हुआ तो सेम डे अपलोड हो जाएगा। आज की क्लास तो अपलोड नहीं करूंगा, आज तो यूट्यूब में देख लीजिए, तो आज की क्लास तो यूट्यूब नहीं आज अपलोड नहीं करूंगा, यूट्यूब में पढ़िए क्या अपलोड करना है, बाद में अपलोड कर दूंगा फिर भी कल तक, लेकिन आज की क्लास यूट्यूब में देख लेना, बाकी सारी क्लासेस है ना रेगुलर अपलोड होती जाएगी।
डन। तो चीज़ें उस लिंक में, जो लिंक आपको मिली उसमें नोट्स नहीं तो वो भी डल जाएंगे, आज मैं डाल दूंगा, अभी अभी दस पंद्रह मिनट में डाल दूंगा, पंद्रह मिनट बाद वापस से देख लेना। भाव्या जी संडे को प्रोबेबली क्लास नहीं होगी, एक दिन तो छुट्टी लूँगा ना सप्ते में, नहीं तो मैं पागल हो जाऊँगा अगर सप्ते में सातों दिन पढ़ाऊँगा तो। एक दिन माइंड रिलैक्सेशन के लिए चाहिए छुट्टी। हम दो बैच लेंगे ना, fr का बैच चलेगा फास्टर बैच, एस एफ एम का फास्टर बैच चलेगा हमारा, हर दिन दो दो बैच चलने वाले हमारे। नितिन जी कह रहे you are the best teacher in India, thank you so much Nitin ji. चलो और किसी का कोई क्वेरी है कुछ है तो पूछ सकते हो फटाफट, अदरवाइज हम विदा लेते हैं। एंड, uh, ऑडियो क्लिप भी मैं आपको प्रोवाइड कर दिया करूँगा रेगुलर बेसिस में, रेगुलर बेसिस में मिलेगी भाभिया जी ऑडियो क्लिप भी रेगुलर बेसिस में प्रोवाइड करते जाऊँगा मैं। चैप्टर खत्म होगा, चैप्टर के साथ साथ ऑडियो क्लिप भी मिल जाएगा। बहुत मेहनत करनी पड़ेगी इस बार आप लोगों के लिए, अच्छे से मेहनत करवाओगे आप लोग, करेंगे मेहनत, बस पास हो जाना अच्छे से और अच्छे नंबर ला के पास होना, ठीक है। संडे नहीं चैप्टर खत्म होगा टेस्ट लिया जाएगा, आप लोगों को टेस्ट देना पड़ेगा रेगुलर, रेगुलर बेसिस में टेस्ट नहीं दोगे तो दिक्कत है, टेस्ट देना पड़ेगा आप लोग, ठीक है। चलो जी bye bye everyone. Michael ji Google Drive में एक्सेस नहीं समझा नहीं मैं, अच्छा मैं देख लूँगा, एक्सेस टू ऑल कर दूंगा उसको, ठीक है। बउआ जी ऑडियो क्लिप भी ड्राइवर ड्राइव पर दे दूंगा, ले लो बिमल जी, Telegram में दे दिया है, ले लेना वहाँ से बिना क्लासेस के मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ नितिन जी हेल्थ का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, बस आप लोग भी दुआ करना भगवान से कि हेल्थ वगैरह सब कुछ परफेक्ट रहे और रेगुलर बेसिस में पढ़ा पाऊँ अच्छे से। चलिए thank you so much Bhavya ji. हम बीच में जूम मीट भी रखेंगे ज़रूर से, जहाँ पर आपके साथ डिस्कस करूँगा। आज तो नहीं, कल रखने की कोशिश करूँगा जूम मीट, आज पॉसिबल हुआ तो अलग बात है, नहीं तो कल रखेंगे, ठीक है। चलो bye bye everyone, bye bye.